हमारी संस्कृती, हमारे संस्कार, सदा रहे हमारे संस्कृत, भारत के महान ग्रंथों और काव्यों का संपोन संकलन, सब्सक्राइब करें, तिलक स्टाराम चरीत पतिपावन, मधुर सरस अरुपत पत्त है, ग्रुपत तक तक फ्तिपावन, बदुर सरस, अरुपत पत्त पित। पुने पुने कितने हो सुने सुनाए यकी प्यास बुझत न बुचाए नहीं उर्मी नहीं भाईया को इस बात का अभास भी नहीं होना चाहिए कि तुम हमारे साथ जाना चाहती हो तो फिर वो मुझे भी नहीं ले जाएंगे देखो मुझे वहां सेवा का धर्म निभाना है मैं तुम्हारी देखभल नहीं कर सकूँगा आप मेरी सेवा करें उसकी आवर्श्यक्ता नहीं मैं तो इसले जाना चाहती हूं कि मैं आपकी सेवा कर सकूँगा जब थक कर कुटिया में आएंगे तो चरन सेवा करोंगे लाक्ष्मन जब थक कर कुटिया में आएका तब ना अ सुनन नहीं मा का अदेश दिन भार सेवा करना रात में जब प्रभू सोजा अ पहरा देना चबधत कुटिया में आने के समय कहाम majh इस समय हम दोनों का कर्तव सबसे कठे में मुझे प्रभू की सेवा करनी है और तुम्हें माता कोशल्या की हाँ और मिला जिनका पुत्र और बहु दोनों बन को चले जाएंगे उनकी मन की दशा क्या होगी उल्मी केवल तुम ही उन्हें अपनी सेवा और उसने से जीवित रख सकती हो नहीं तो वह चौदा वर्ष नहीं जिएंगी मैं माता कोशल्या को जीवित रखने का उत्तरदायत तुम्हें सौपता हूँ यह गोर प्रात्ना है जब हम बन को जाएं तो तुम्हारी आखों में आसू ना हूँ हाँ मैं जाते हुए उस जभी को अपने हर्दे में अंकित करके ले जाना चाहता हूँ जो चवदा वर्ष तक मुझे पेरणा देती रहे मैं देखना चाहता हूँ एक वीर करतवे परायन उर्मीना का मुस्कुराता हुए चेहरा बड़ा कठीन काम बता रहे मैं जानता हूँ उर्मीना ने कितना बड़ा बलिदान दिया इस पात को कोई नहीं जानेगा परन्तु तुम्हारा लक्षमन जानेगा जो आसू संसार नहीं देख पाएगा लग्षमन उन आसूं का सदेवरेनी रहेगा उर्मी क्यों बहिया क्या ये सच्छे कि राम का राज्तलक नहीं बहें नहीं होगा राम के बिना ग्रास नहीं तोड़ते थे और अब जोरू के कहने से बुढोंने वनवास दे डाला अरे भाईया ये तिरिया चरित्र जो न करा डाले सो थोड़ा है एक ही रात में सारा उलट पुलट कर डाला राम को देश रिकाला और भरत को राज हो नहो इसमें भरत की भी मिली भगत है इसको टील चालिन मा के कारण ही उन्हें कलंग लगेगा वरना राम जी तो उन्हें प्राणों से भी प्यारे थे अरे भाईया राम तो सभी के प्राणों के प्यारे हैं आयो उध्या के दुलारे राम जब यहां नहीं रहेंगे तो फिर कौन रहेगा आयो उध्या में चलो चलते हम लोग राज महें में मैंने सब पधा कर लिया है राम वन वाँ चानु को बिलकुल तैयार है साथ में सीता और लक्षमन भी जा रहे है सच यह रास्ते का पथर अपने आप ही दूर हो गया यह लक्षमन ही बड़ा उपद्रवीत यह जिदिक मैंने सब तैयार कर लिए यह क्या है यह मुनियों के वस्तर बचारे कान रोंते फिरेंगे मैंने समय टठी कर लिये यह तो तुने अति उत्तम किया मन्थरा आ गई गुरु माता पधारी है धन्य भाग हमारे शाली के कही यह क्या नर्ष कर वही हो कौने कोने से एक ही स्वर गूंज रहा कि राम के बिना आयोध्य आयोध्य नहीं रहेगी फिद्धा आभागिन के समान हो जाएगी फिर फिर किस आयोध्य है नगरी पर राज कराओ की फरस से और क्या फरस इस कुठिल अलीथी से प्रसन होगा क्यों नहीं होगा वही तो राजी करने की योग्य है गुरू माता चिस टाल पर बैठी हो उसी पर कुठारा घात करके जीवन भर पच्तानी के सिवाय और कुछ हाथ नहीं आएगा मेरे हाथ में क्या आएगा और मेरे हाथ से क्या जाएगा इसका विचार यदि आप ना करें तो उत्तम होगा अन्य था मुझे सिश्टाचार की सीमा लांगने पर विवश होना पड़ेगा अध्याचार की सीमा को पार करने वाली नारी तुह क्या शिश्टाचार करीगी शाद रख रानी कह कई संसार में लोग चपचप सौतेरी माह की क्रूरता का उधार रंते की तब तेरा ही नाम लेंगी कभी कोई माता पिता अपनी कन्या का नाम कह कई नहीं रखेगा आपने पिल्कुल खीक कहा गुरु माता और कोई इस नाम को रख भी नहीं सकता कैके एक ही हुई है कैके एक ही रहेगी महाराज की जय को राजकुमार शरी राम और लक्षमन अपनी सारी संपत्ति दान करके महलों को त्याग कर वन गमन के लिए तैयार होकर आए हैं दोनों भाई कुलवदु सीता के साथ द्वार पर खड़े हैं आपके दर्शन की आज्या चाहते हैं सुमंत्र उन्हें तुरंत लेकर आओ जो आज्या महाराज पिता श्री मैं दंड कारणे में जाने से पहले आपका आशिरवात लेने आया हूं मेरे साथ लक्षमन और सीता को भी वन जाने के आज्या दीजिए क्या लक्षमन सीता नहीं नहीं मैंने इन दोनों को रोकने का बहुत प्रयत्न किया परन्तों इनों ने अपना हट नहीं छोड़ा आप शोग का त्याग कर दीजे पिता श्री और हमें जाने की अनुमत ही दीजे मैं चौदा वर्ष तक बन में रहकर आपकी प्रतिज्या पूरी कर लेने पर फिर आपके चरणों में शीष नवाओंगा नहीं नहीं राम तुम बन में मत जाओ कहकई को दिये हूँ वचनों से मैं बना हूँ तुम नहीं तुम वीर हो इसलिए धर्म पुर्वक दिये गए इस राज्य को मेरा विरोध करके चीन क्यों नहीं लेते पिता श्री मैं जानता था आप यहीं कहेंगे मैं आपकी महन्ता को जानता हूँ आप अपने यश अपनी कीर्थी सारे जीवन की तपस्या और सक्कर्मों का इसलिए बलिदान कर देना चाहते हैं जिससे आपके पुत्र के साथ अन्याय नहों जिसका ऐसा महान पिता हो उस पुत्र का भी तो यहीं करतव्य है कि वो अपने पिता की महानता पर आच ना आने दे यदि मुझे पित्राग्या उलंगन करने का पाप भी लगे तो भी मैं वो कारे कदापी नहीं करूँगा जिससे आपकी विमल कीर्थी को ठपा लगे तुम अपने पिता को सत्यवादी बनाना चाहते हो उसके लिए तुम सब कुछ सेहन कर सकते हो परन्तु मैं राजमहल में रहूं और तुम वन के दुख भोगो नहीं वाद्स नहीं मैं भी तुम्हारे साथ वन में चलूँगा पिता श्री आप ही ने तो कहा था कि राजा प्रजा की धरोहर होता है इसलिए पुत्र मुह में अपनी प्रजा को निसाहाई छोड़कर आप कैसे जा सकते हैं आप मेरे दुख की चिंता न कीजिए सुख और दुख तो केवल मन के स्थिती का नाम है मैंने तो अपने मन को वन के सुखों की और आक्रशित कर भी लिया है शास्त्र ने पिता को देवदाओं का भी देवता माना है आपको देवता मान कर मैं अपने वंगमन को आपकी पूजा समझता हूँ मुझे वंगमन की आग्या दीजे जिससे मैं समझू कि आपने मेरी पूजा सुईकार की ओ ये विदी की कैसी घोर विडम बना है कैसे धर्म संकट में फस गये दश्रत के प्राण मैं जी भी नहीं सकता और मर भी नहीं सकता ठीक है कैसी विदागता की इच्छा सुमंत्र हमारी आज्या है चतुरांगणी से ना अंग्रक्षक की भांती राम के पीछे पीछे वन में जाएगी अयोधा का पुरा राजगोश अन्नभंडार इनके साथ जाने चाहिए जिससे ये वन के पावन प्रदेश में रिश्यो मुनियों के साथ यज्या नुष्ठान करेंगे पर्यापदान दक्षिना देकर सुख पूर्वक रहेंगे हमारी आज्या का पालन किया जाए महाराज ये विस सारी सेना राज का सारा कोश राम के साथ चला जाएगा तो इस शुरीहीन धन हीन और उज्य हुए आयध्या का राज मेरा पुत्र भरत कभी स्विकार नहीं करेगा आप कान खोल कर सुन लीजिए आप वचन हार चुके हैं भरत को राजा स्विकार कर चुके हैं और फिर बिना राजा के अनुमति के आप राजी की कोई भेवस्तू राजी के बाहर भेजने का क्या आधिकार रखते हैं मेरे वर के अनुसार राम को तापस वेश में 14 वर्ष तक मुनियों की तरह बन में रहना है इन्हें तो ये राजसी अलंकार वस्त्र आभूशन साड़ा कुछ यहीं त्याग कर जाना चाहिए इसलिए मैंने इनके लिए मुनियों के वस्त्र भी मंगवा कर रखे हैं मंधरा ये राम के लिए देवी कही कही कुरूरता की भी एक सीमा होती है तुमारा ये आचरन देखकर मेरा भी मन करता है कि मैं ये अयोद्या और राज को त्याक कर स्री राम के साथ बन में चला जाओ तुमने जो अपने पती की दुरगती कर रखी है उसके पल सरूप न जाने तुमें क्या क्या नर्क भोगने पड़ेंगे परन्तु शायद इसमें तुमारा दोश न हो क्योंकि नीम के पत्य निचोड़ने से शहद नहीं निकलता तुमारी माता ने भी अपने पती के साथ तिर्याहट करके अपनी ही दुरदशा कराई थी आरे सुमंत्र अपनी मर्यादा में रहें तो अतियुत्तम होगा आरे सुमंत्र माता कह कई ठीक कह रही है हमें यहीं से मुनिवेश में जाना चाहिए राज्य के साथ मैं सर्वस सुराजसी भोगों का भी त्याग कर चुका हूँ लाइए माता अपने आशिरवात के साथ हमें यह मुनिवस्ति प्रदान कीजिए यह यह लक्ष्मन के लिए यह तुम्हारी बहु सीता के लिए थैरो देवी कह कही तुम्हारे त्रियाहट ने पती के मर्यादा तो नश्ट कर दी परन्तु रगवंच की मर्यादा तो भंग न करो सीता तुम्हारी पुत्रवद हुआ है रगवंच की शोभा सुर्यवंच की लाज उसके उत्तम वस्त्र और आभुशन उतार कर उसे बुनी वस्त्र देते हुए तुम्हारे हाथ नहीं कापते तुमने केवल राम के लिए वनवास का वर मांगा था इसलिए सीता राज कुमारियों के तरह पूरे राज सी ठाट से बन में रहेगी यह हमारी आग्या है गुरु देव ठीक कहते हैं सीता जहां रहेगी राज रानी की तरह रहेगी मैंने महाराज जनक को वचन दिया था कि सीता का योध्या की महाराणी की तरह अधर सतकार किया जाएगा सीता पुत्री तुम वन में भी एक महाराणी की भाद ही रहोगी शमा पित्रु देव शमा गुरु देव आप गुरु जनों से मेरा केवल इतना ही निवेदन है जिसका पती तपस्वी वेश में रहेगा उसकी पत्नी राच्ची ठाट से जीवन बिताए क्या उसको शोभा देगा क्या यह स्थी धर्म के अनुकूल है क्या इसे मेरे पिता की शोभा बढ़ेगी या मेरे ससुराल के कुल का यश बढ़ेगा माता जी मुझे यह वस्तर प्रदान कीजिए और सिखाए इन्हें कैसे पहना जाता है आओ बहुरानी मैं सिखाती हूँ मैं पहनाती हूँ आप आजा आप रखो आप चलिए यह वस्तर तुझे बहुत पसंद है ना हाँ मैं पहनाती हूँ उतार देए वस्तर उतार देए अभूशन चल निकाल चलिए नहीं सीते, तुम भले ही उनिवस धारन करो, परन्तु आभूशन नहीं उतारोगी, एक सुहावी निस्री के लिए आभूशन रहित होना, अब चखुन की बाद ही, जो आगया कुरू माता. लिन का जायिga तील, जो अब ज कर we actually have a story without respect. जो लिना योध्या सुनी हो जाएगी, शम्शान हो जाएगी, फिर उजलियोयायिया का राच देरे हमने भरत कोू, अम यह नहीं होने देंगे。 नहीं होने देंगे, नहीं होने देंगे estado को. सेहन कोई कैसे करे ऐसी घातक ठेज उत्रपिता के सामने धरे जोगिया भेश नहीं नहीं विधादा यह द्रश देखकर भी मेरे प्राण क्यों नहीं निकले जानकी, पुत्री, मैं तेरे हाथ जोड़ता हूँ, तु वन में ना जा, मैं महाराज जनक को क्या मूँ दिखाऊंगा, मैं समझता हूँ, जह कह कहीं जैसी क्रूर सास हो, तु वह नहीं रहना चाहती, तो मेरी लक्ष्मी, तु अपने पिता के घर चली जाूँ, तु अपने वन के आसाहन ये कश तु तु नहीं सहे जाएंगे मेरी बच्ची, तु वन में ना जा, मेरी बच्ची, तु वन में ना जा, प्रभू, मेरे प्रान तो इनके साथ ही चले जाएंगे, फिर मेरे मृत शरीच को रखकर आप क्या करेंगे, पिता श्री, मुझ पर अनुगरह की मुझे पती चर्णों की सेवा से मुझे बंचितना कीजे राम तुम जितना विलंब करोगे तुम्हारे पिता श्री उतने ही विचलित होते चले जाएंगे इसलिए अधिक विलंब करना उचित नहीं अब तुम शिग्रही वन के लिए प्रस्थान करो हाँ माता आप ठीक कहती है मुझे आशिर्वात दीजी जिससे में आपके वचन का पालन करके आपको सुख दे सको जीते रहो कुरुदेव आग्या दीजे राम तुम्हारी कीर्थी का सुर्यानंत काल तक दीप्ति मान रहें पित्र परमेश्वार हमें आशिर्वात देकर विदा कीजी आशिर्वात देने का वियाधिकारी नहीं रहा दश्रत ऐसा पिता ना किसी काल में हुआ और नहोगा आप शोक न करें पिता श्री आप जैसे आदर्श राजा और धर्म पालक पिता पर हमें सदा कर्व रहेगा जाने से पहले एक निवेदन है आपके श्री चरणों में मेरी माता देवी कौशल्या मेरे जाने से बहुत व्यथित हो रही है उन्हें धीरज बंधाईएगा उनका ध्यान रखिएगा और उन पर अपनी कृपा बनाए रखिएगा कुए जान जाना previous बंधाना को रहां बंधाईगा लोल्या आतिक無धा जाना बंधा मेरे जाना मेरे जाना जाना गोचूआ इसाना श्रीला ऋूही अळाटा प्याना कौपा जाना जाना आतिक कौशल्या दंवाल्याल्स जीती रहू सवभाज्यवति भावा आओ चले सुमंत्र तुम ही उन्हें रोको महराज यदि ऐसा संभव हो तो मैं आज इवन इनके बदले वन भोगने के लिए दया हूँ सुमंत्र तुम उनके साथ जाओ उन्हें पैदर मत जाने दो तुम स्वाइम रत पर रेकर जाओ थोड़े दिन साथ रहकर जंगल दिखा कर समझा बुजा कर लोटा कर ले आना आप यह जोड़े दोड़े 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 प्राओ जाब। सुमंत्र जाओ, सुमंत्र जाओ, सीता के कॉमल सरन पैदल चलने योगी नहीं, रत पर बिठा कर ले जाओ, अशरत की आँखे, कि मल तुम्हारे लाट कराने की राह देखती रहेंगी, वो आगे, नहीं राम, तुम हम लोगों को छोड़कर मत जाओ, तुम्हारे बिना योध्याद सूनी हो जाएगी, तुम हमारे राजा हो राम, हाँ राम, हम सभी तुम्हारे साथ हैं, हम वित्रोल करेंगे, हाँ हाँ हम वित्रोल करेंगे, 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 हम वित्रोल करेंगे आप, एक अन्याई राजा के वित्रोल की बात सोच कर भी, आप सब को लज्जा आनी चाड़िए, जो राजा अपने सत्य के बचंद के पालन के लिए अपने पुत्र का बलिदान कर सकता है। ऐसे सत्यवृति आदर्श राजा पर उसकी प्रजाए को गर्ग होना चाहिए। आपके राजा ने आपको आज तक पुत्र की तरह बाला है। कि आज आपका ये धर्ण नहीं कि पिता की तरह उनका अधर करें आज वो बंच से दुखी हैं तब आप सब को चाहिए कि पुत्र बनकर उन्हें सांतों ना दें ना कि उनके विरुद विद्रो की बात करें जो मेरे हित्मे हैं उन्हें ये बात अच्छी तरह समझने नी चाहिए कि मेरे हित्यशी वही हैं जो इस वक्त वही काम करें जिससे मेरे पिता को सुख मिले अब आप प्रसंद मन्ज से मुझे विदा कीजिए और मेरे जाने के पश्चात राजा भरत को राजजबार समालने में सहयोग दीजिए यही मेरी आप सबसे विनिती है आप रहेंगे वही हम रहेंगे जहां आप रहेंगे वही हम रहेंगे जहां आप रहेंगे वही हमारी राजधानी होगी और श्री राम चंद्र जी हमारे राजा होंगे अश्री राम चंद्र की है, बोलो श्री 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 राम चंद्र की है, मिला राम चंद्र की ह मनाश 느जी रओ, प्सकिते तालाप कह c штow तेन, मनाश राटका, चीश तिसी m रहाँ, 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 रहाँ मतंततй कर histó किस्पनी से आफ, रहाँ, रहाँ र livesाذー, रहाँ! रहाँ मतंतर राटका, रहाँ, रहाँ मतंतु क्रिय सकैई! मेरे राम, मेरे राम, मेरे राम, मेरे सामने से, चान डाली नी, आज इसी समय हम तुम्हारा परिक्ट्याग करते हैं, हम सब के सामने ये घोचना करते हैं, कि विवा के समय, हमने पवित्र अगनी के सामने जो बचन दिये थे, सब समाप्त हो गए, इसके पश्चाद, इस लोग और परलोग में भी तुम्हारा मेरा कोई समभन नहीं रहेगा, आज से अपने आपको विद्वा समझतू, विद्वा, हम सब के सामने ये भी घोचना करते हैं, कि यदि भर तेरी कुमति का अनुसरन करके, अपना राज्य भिश्च करा ले, तो मेरी मृत्यू के पश्चाद, उसके हाथ से अरपन किया हूँ अवजल भी, मुझे प्राप नहोँ, मुझे प्राप नहोँ, कोशले, रो मत कोशले, मुझे अपने भावन में लेचलो, जहां मेरे राम क इस में तियां चारों और बिखरी हुई है, मुझे वही लिए चलो, वही लिए चलो, राम की माता, वही लिए चलो सूरज जैसे जोती विन तरवर जू फड़ ही, राम बिना दशरत विकर, जैसे जल बिन मी मत जाओ, मत जाओ, मत जाओ फेडा है उख्लया, छोड़ के बन मत जाओ, रुप जाओ, रुप जाओ, रुप जाओ, रुप जाओ बिन पीमत ठुख राओ चलत राम लग की अवद अना था निकल लोग सब्र लागे साथा पास इन्धु बहु बिख समझाई फिर ही पेम बस उनिपिर आवरी बन को जाने वालो पर मत लोह डालो भलाओ मत जाओ, मत जाओ, मत जाओ तेरा वायोग्या छोड़ के पर मत जाओ राम लिना मेरी सूनी अजोच्या लच्मन बिन छतुराई सीता इन गई महला के सभा कौन करे छतुराई नगर भाहन गईया सब रोवे रोवे सब्मर नारी वजन विवश रोपी नहीं पाती मैं है एक विचारी तुम ही जीवन प्राण हमारे राम तुम्ही भगवान हमारे दया रुभू अपन दीद जनों पर तुछ को दया दिखाओ रुभू जाओ रुभू जाओ आरे जुन रत होके सूर्या स्थोने को आया आप लोग कब तक हमारे पीछे इस तरह आएंगे केवल 14 वरस तक नहीं भाई यह उचित नहीं है मेरी प्रार्थना है आप लोग वापस लोट जाएए हे राम उचित और अनुचित सोचने का समय बीच चुका है हम ये द्रण निश्चय कर चुके हैं कि आप ही हमारे राजा हैं आप जहां रहेंगे उस इस्थान को हम अपनी राजधानी बनाकर आपके सिवा में रहेंगे बस हम आपको कोई दुख नहीं देंगे जितना हो सकेगा हम अपने राजा राम और अनिसीदा को सुख पहुचाने का प्रयत्न करेंगे क्या ये भी अनुचित है हाँ है क्योंकि इससे माता कहका ही कि भावनाओं को ठेस पहुंच जगी वो मुझे आयुध्या वासियों को भरकाने का अपराधी भी मान सकती है यदि आप लोगों की देखा देखी और लोग भी आयुध्या छोड़कर आ गए तो भारत क्या सोचेगा सोचने दीजिए उसकी हमें कोई चिंता नहीं राम भागवान भी अपने सचे भक्तों को नहीं दुदकारता उनकी सेवा के आगे वो भी जुग जाता है और उसी प्रकार आपको हमारी बात मानी पड़ेगी राम और ये भी सुन लीजे हमारा निश्चे अटल है अच्छी बात है अभी तो सूर्यास्थ होने को आया सबके संध्यावंदन का समय हो गया आज रात यहीं तमसानदी के किनारे विश्राम करते हैं प्राता उठकर कोई निर्णे लेंगे आरे सुमंत गोड़े खोल दीजे जो आग्या महराज मंगल भावन अमंगल हारी रग हो सुदश रच अजिर बिहारी सीता राम चरित थति बावन मधुर सरस अरुपती मन भावन पुनी पुनी कितने हो सुने सुनाए यगी प्यास बुझत न बुझाए यगी सीता राम चरित पति पावन मधुर सरस अलुकती मनभावन पुने पुने कितने हो सुने सुनाए यकी प्यास बुझत न बुचाए कितने सकते पति अापन विल्न कहने बुझत पुने कितना हो जिल्न कितने लिए यूत कितने शापन आपन वर तापन कि इस समय हम दोनों का कर्तव सबसे कठे में मुझे प्रभु की सेवा करनी है और तुम्हें माता कोशल्या की हां और मिला चिंका पुत्र बहु दोनों बन को चले जाएंगे उनकी मन की दशा क्या होगी उल्मी केवल तुम ही उन्हें अपनी सेवा उसने से जीवित रख सकती हो नहीं तो वह चौदा वर्ष नहीं जीएंगी में माता कोशल्या को जीवित रखने का उत्तरदाइद तुम्हें सौंपता हूं एक और प्रात्ना है जब हम मन को जाएं तो तुम्हारी आंकों में अभी तक सुई नहीं आप भी तो नहीं सुई मा कॉन सौया है राज महल में महराज पेशुद पड़े हैं होश आता है तो राम राम पुकारते हैं तो फिर बिसुद हो जाते हैं कि सब की इन तो राम के साथ चली गए है माम एक रात बिताना कितना कठी हो गया है जोदा वर्ष कैसे कठींगे बीटी इसा क्यों नहीं सोचती कि चादा वर्ष में एक रात कम हो गई है हाँ बीटी दुक का समय आशा के सहारे बिताना चाहिए कर दो बीटी आशा को कि बीटी आशा का वर्ष में एक रात कि बीटी आशाँ में एक राती त्सक्त। कि आरे सुमंत्र, इसी समय जाना होगा बिना कोई आहट के चलने के तैयारे कीजिए इन्हें इस तरह चोड़कर कोई उपाय नहीं ये इन बेचारों के साथ छेलोगा कुमार मैं मानता हूं परन्तों इसके सिवा कोई उपाय नहीं है इधर ये मेरे साथ दुखी होंगे उधर इनके परिवार अयुध्या में दुख किसे पर नाम कर रहे हैं भाईया लक्षमन इन सोने वालों के हरदय में निश्चल प्रेम का ऐसा अगाद साघर लहरे मार रहा है दाईवी ये प्रेम का ऐसा जीवन्त प्रकाश बड़ा दुरलव है इन्हें प्रेम का देवता मानकर प्रणाम करो आरे रत को पहले उत्तर दिशा में धूल भरे मार पर ले चलिए और फिर दक्षन दिशा में रत को इस प्रकार चलाईए जिससे पुर्वासियों को यह पता ना लगे कि रत किस और गया है और जागने पर थोड़ी दिर भ्रमित रहकर सब लोग आयुद्या वापस लोट जाए जो आग गया उठो भाई उठो हमेरा हो गया अरे राम जी कहां चले गए शीता महीया कहां चले गए लक्षन महीया कहां चले गए लगता उचले गए रत भी नहीं है अरे सुकमंत्र यह रत रोक क्यों दिया कुमार यहां से हमारे कोशल राज्य की सीमा समाप्त होती है अब यहां से तुम अपनी मात्रुभूमी छोड़ कर जा रहे हो तातलक्षमन देवी सीते अपने देश की सीमा पार करने से पहले आओ हम जननी जन भूमी इसे विदा मांग ले है कि मात्र भूमी की माटी तुझे शत्षत नमन है एक शिवाकू वंशियों की जन भूमी प्रत्वी की सबसे पावन धर्ती रामाज तेरे आचल की छाया से दूर जा रहा है परन्तु मैं जहार रहूंगा मेरा हर्दय तेरी पावन मिट्टी से लिप्ता रहेगा माँ मैं तेरी थोड़ी सी मिट्टी ले जा रहा हूँ इसे प्रतितिन इससे देला कर सको और इसके रूप में मात्र भूमी की प्रतितिन बंदना कर सको कि यहां से निशाद राज गोह की सेमा सिंगवीरपुर आरंब होती है निशाद राज को हमारे मित्र अजया नरेश की सूर्य पताखा फैराए रही है रत पर और उन रत में पैठे है दो धनुस्धारी जवान साथ में एक इस्त्री एक रत्वान रत पैं सूर्य पताखा है और सेना ना ही है साथ में नहीं है राजन हम अच्छी तरह देखा हमों का फीचा भी किया रत प्रेरपूर तक आए गवा है और गंगा के किनारे वटविक्ष के नीचे ठेरा है दुई धनुर्धारी जवान और राध्मा कौन होई सकत है राजा जी सार्थी कभी उन्हें कुमार कहात है और कभी शीराम कहिके पुलावत है का कहो शीराम के राज कुमार अरे सुरव इक आये नहीं कहत हो कि सीरी राम आए हुए है हमरे मित्र हमरे गुरु आसरम के सखा हमरे सरकार हमरे गाव में आये हैं हमरे धन्दभाग तुम तो सदा इहे कहत रहे कि वो हमका बचन दिये है कि एक दिन हमरे गाव अवश्य आएंगे अरे बचन तो दिये रहे पर राजा सचमुच एक गमार मित्र के गाउं में आई हैं ओकर विजवास तो तभी होई जब आपन अखियन से उनके दर्सन होगे अरे खड़ा खड़ा देख क्या रहा है जा जा के सगरी बस्ती को खबर कर कि हम सबको राजा राम की अगवानी करने के लिए जाएगा है आज रात यहीं गंगा किनारे इस व्रक्ष के नीचे विश्राम कर लेते हैं कल पातह गंगा पार करने की विवस्था करेंगे जो आग गया आये भीया बैठिए आपके हैं तो आपके मित्र निशाद राजगो को आपके आगमन की सूचना कर दूँ नहीं आरे उन्हें विर्थ में क्यूं कश्ट देते हैं रात आह सुर्योदय होते ही तो प्रस्थान करना है अज बड़े भाद का दिन है आज हमार स्वामी आए है हमार प्रभू अज उध्या का राजकुमार सिरी राम आवा है अब लोग उनके का उमार अपन अपन उपहार लेके चलो हमने साथ वैसे उनके स्वागत के लिए उपहार की कौनों अवस्टता नहीं है हमरे स्वामी तो केवल प्रेम के भूके है चलो सब हमरे साथ चलो राजा राजा राज राजा राज मेरे सरकार मेरे सरकार सरकार मैं सकें सक्छा प्रभू आखिर आप आहीं गए न हम रे गाव में हमरे गाववाजी आपके दर्शनों के लिया आए आप बिरा जी पढ़ारिय प्रफू भी विरा जी राजा राम चंद्रकी जह राजा राम चंद्रकी जह राजय औरांकंद्र की जैए राजय औरांकंद्र की जैए मित्र, तुम से मिलकर बहुत प्रसन्नता हो रही है ये स्वभाग्य की बात है कि आज मैं तुम्हें अपने बंदू-बंद्वों के साथ स्वस्थ और आनंद में देख रहा हूं कहो मित्र, तुम्हारे राजय में, तुम्हारे परिवार में तथा तुम्हारे वनों में सर्वत्र कुशलतो है सब आपकी किरपा है सरकार तुम्हें प्रेमवश ये जो कुछ सामगरी प्रस्तुत की है उसे मैं स्विकार करता हूं परंतों दूसरों की दी हुई कोई भी वस्तू मैं ग्रहन नहीं कर सकता अपने उपयोग में नहीं ला सकता अब मुझे तपस्वी की भाती धर्म में इस्थित होकर वन में निवास करना है वन मा निवास कर यो का लेकिन क्यों इगुत्ती हमरी समझ माना ही आवद है सरकार अभी तक तो आप एहो नहीं बताये हो कि कि मुनी व्रत किस कारण धारन किया है आपने सरकार इक कैसंच अभी बनाये हो इक कैसा अनोखा रूप धारन करके आये हो प्रभू राज कुमार से मुनी कुमार बने और इह लच्वन भईया भी और इह जनक नंदिनी देवी सीता तुम्हारी भावजी भावजी नाहीं भावजी कहे कि आवकाहत इस दास की नाहीं इदेवी अजोध्य की राजरानी यह तो हमार माई सीता मईया है बस यह मान के हम अगन रहेंगे हम माई आपन चरंच वे देओ हमका है नहीं नहीं हमारे लिए जैसे लक्ष्मिन भाईया वैसे ही आप धन्य हो जीयो राजरानी सीता चुक चुक जीयो तुहार सुहाग बना रहे अभी तलक यह नहीं बताए हो सरकार की कैसा बाना धारन कही किया जो उद्ध्यसी आये हो निशात राज तुमारे सरकार अपने मुख से सवतेल इमा कई कई की कर्टूत का किस्सा नहीं सुनाएंगे आरे सुमंत्र जिस बात को सारा जग जान चुका है उस बात को अपने मित्र से चुपाएंगे भाईया हाँ बहुत दुनिया देखें हैं सरकार आपन मिट्वा का राजा बनावे की खाते सवतेले का बनवास्ते दिया यह बात है नहीं सरकार निशाद राज तुम तो हमारे मित्र हो हमारी माता का अपमान मत करो दूठिया नहीं सरकार हमरी अतनी वजाल कहां बस आज हमार महमान दारी कबूल कर लए यह मैं हमार मान बढ़ जाईगा पधारिये लक्ष्मन भाईया और सीता मैया का संग शिंगेर पूर नगरिया का पवित्र कर दीज महराज हम बनवास का व्रत ले चुके हैं इसलिए नगर में प्रवेश करना हमारे लिए वर्जित है अब हमें तपस्रियों और मुनियों की तरह जीवन वितीत करना होगा है हम घास और पत्तों के विज्वानों पर सोएंगे जैसी सरकार की इच्छा गंगा तट पर ही आपकी सेवा करके हम जीवन धन्य कर लेगे राम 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 मुझे मुझे चारों और अंधकार क्यों दिखाई दे रहा है सूर्य अस्त हो रहा है पिता जी मैं दीपक जलवा दूं दीपक जलाने से मेरे मन का अंधेरा तो दूर नहीं होगा यह अंधेरा नहीं जाएगा, यह अंधेरा नहीं जाएगा, अब तो, अब तो सूर्य वंश का ही सूर्य अस्त हो गया, ऐसे ना कहिए पिताजी, कैसे ना कहूं, बेटी, अयोध्या के इतिहास में, ना ऐसी सुभा हुई, ना ऐसी शाम, अयोध्या के इतिहास का, कितना उज्वल दिन है यह, पाता कुमाता हो गई, और पिता कसा ही हो गया, पिठी, पिठी, मुझे थोड़ा विश्ला दे, पिता जी, लज्जा के मारे तो, मैं नहीं मरूगा, मैं नहीं मरूगा, कुषल्या, मुझे मरने का कोई उपाय बता दो, तीविश रखे सौनी, तीविश रखे, यह, हम क्या कर रहे हैं, अब क्या करना रह गया, कुषल्या, पुत्र को बनवास दे दिया, राज महल को अंधकार में कर दिया, अयोध्या को सूना कर दिया, बताओ, अब और क्या करने को रह गया है, बताओ, वो भी कर दूँ, कुषल्या, तुम तो उसके साथ चली जाती, तुम क्यों नहीं गई, कुषल्या, तुम क्यों नहीं गई, पुत्र के साथ चाती, तो प्राणिन चर्णों में भसे रहती, अब यहां हो, तो आत्मावन में भटकती रहती, कोशले कोशले पुत्र कहके गया कि स्वामी किसी वो करो पती कह रहे हैं कि आपने पुत्र का साथ क्यों नहीं दिया स्री का धर्म माता का धर्म मैं क्या करूं महाराज स्री कितने हिस्सों में बटी रहती है कितने हिस्सों में कि मैंने भगवान का चर्णा मृत लाया है थोड़ा लेजे सुबह से आपके कंड में एक बून भी पानी नहीं गया कि मुझे पानी देने वाला तो चला गया है मेरा राम कि इस समय कहा गया होगा कि कुछ खाने को मिला होगा कि नहीं कि पिता का अज्याकारी है वो कि किसी नगर में भी नहीं जाएगा कि चक्रवर्ती राजा का पुत्र कि विकारी की तरह किसी प्रक्स के नीचे बैठा होगा सरकार आपकी आज्या के अनुसार विछावना तयार है पधारिये कि कि आउ सीते हैं कि एक बिंती है हमार जद्य आप माने तो इतना संकोच क्यों के डालो जो कहना है स्विकार कर लेना उसको ठुकरा न देना अजोध्या जैसा चक्रवर्ती राज तो नहीं है पर निशात का इचोटा सा श्रंगेर पुर राज आपके चरणों मा समर्पित है गंगा मैया की सौगंद उठा के कहतों सारा राज आपका है आज से आप हमरे राजा और हम आपकी प्रजा मित्र कहता हो तो अरज को ठुकरा मत देना सरकार मित्र तुम्हारे इसने तुम्हारे सतकार और तुम्हारे समर्पन ने हमें भाव विभोर कर दिया है हमें सदागर्व रहेगा तुम्हारी मित्रतापर सरकार ने हमरी बात मान ली नहीं मित्र हम तुम्हारे सतकार को सुईकार करते हैं परंतु उसे ग्रहन नहीं कर सकते राज्य तो हमें अयोध्य कभी दे रहे थे पिताश्री। का कहतो सरकार, उठो आपको राज्य से निकार दिये हैं। उन्होंने नहीं निकाला। हम स्वायम निकलाएं। उनके वचन की आन रखने के लिए। यही हमारा धर्म है। निशाद्राज, उसे पालन करने में हमारी साहता करो। अप्रभू, आपके संकल्ब के आगे तो ब्रह्माव हार जाए। हम तो हैं ही तुछ। हमरे भाग में आपकी सेवा नहीं होगी। जाओ, अब सो जाओ। लक्षमन, जाओ भया, तुम भी विश्राम करो। आप जिन्दा न करें, सप्रबंध होई गवा है, आप आराम करें। आओ, लक्षमन भया, आओ। सीते, तुम भी सोजाओ। वन में तो ऐसे ही बिच्छोने मिलेगे। आओ, लक्षमन भया, आपके लिए भी बिच्छोना तयार है। और आरिय सुमंत्र के लिए भी विवस्ता कर दी गई है। नहीं निशाद राज, हम नहीं सोएंगे। हम भया के पहरेदार हैं। तो काँ आप सोग गई नहीं। नहीं। माता ने कहा था, भाईया सो जाएं, तो पहरा देना। धन्य है, धन्य है लक्ष्मन जी। भाई से भाई के प्रेम की ऐसी उप्मा संसार में दूसरी कौनों नहीं होई सकत है। धन्य हो तो में। और धन्य है तोहार माता की जिसने तोहरे जैसे कर्मवीर पुत्र को जन्म दिया। हमरी तो दुख के मारे आज छाती भटी जात है। कि चक्रवर्ती राजा के पुत्र आज सूखे घास के बिछोने पर पड़े। महरात जनक की पुत्री और राजा दश्रत की पुत्र वधू जिसका राम जैसा पती हो और आप जैसा देवर हो उसको भी बेचारी को पत्ते पे सोना पड़े। हाई रे विधाता भागी इनके भी विप्रीत होई सकत है तो हम जैसे मनुष्यों का काहाल होई। हाई रे के कही तूने ये क्या कर डाला है। मित्र किसी को दोश देने से भाग की रेखा नहीं बदल जाती। मनुष्य अपने ही कर्मों का फल पाता है। इस संसार में वही सुखी है जो जीवन को सपन की भादी समझे। अहिसन बाते हमरी समझ माना ही आवत है सरकार। हम तो केवल अतना ही जानत है कि जो हमरे मित्र का कस्ट दिये हैं हम वो का क्समा नहीं कह सकत है। कब हम क्समा नहीं कह सकत है। क्ञ हम नहीं का भातको लो आपने हैं मृष्यं कह Summen अरे सुराव सीगरे चला हो सरकार सरकार प्रणाम प्रभू आओ निशाद राच तुम ठीक समय पर आदे हैं प्रभू इका होई गवाँ इबालों को कैसे मना लिया प्रभू वित्र जब बन में ही बास करना है तो पूरी तरह मुनिवेश धारन कर लेना चाहिए अब हम यहां से गंगा पार करके आगे वन में पैदल ही जाएंगे आगे जाना आवस्क है का प्रभू यहों तो बन प्रदेश है प्रभू एक वारिस दास की बिंति पर विचार तो करें यह राज आपका है यह दास आपका है चौदा साली प्रदेश माराज कीजिए और हमका सेवा करें का अफसर दीजिए हमार जीवन धन्य हो जाई प्रभू निशाद राज तुम हमारे मित्र हो ना एक मित्र का धर्म है कि वो अपने मित्र के इस प्रकार साहयता करें कि उसे अपने करतब्वेपत पर चलने में सहारा मिलें तुम अपने प्रेम को हमारे करतब्वे पत्की बाधा बनाना चाहते हो यह उचित नहीं मित्र अपने भावना के वेक को रोको और हमें आगे जाने की अनुमति दो करतव्य भावना से महान होता है यह बड़ी बड़ी बातें आप है जानों सरकार हम तो केवल अतनाई जानत है कि प्रेम से बड़ा कछो नहीं होता है और प्रेम से बढ़कर कछो नहीं होता है हमार तो केवल प्रेम है यदि स्विकार करो तो हम तुम्हें उसी प्रेम की शपत देते हैं मित्रू हमें अपने पत पर आगे जाने तो आप प्रेम का नहोरा देतो तो आगे का बोली सरकार यही सन आपकी आग्या तो किसी खेवाई यह से कहकर एक नईया का प्रबंध करादो हमें गंगा पार उतरवादो तुम्हारी बहुत किर्पा होगी मित्रू नहीं नह अगत है हम आपकी हर आग्या का पालन करेंगे आप निश्चिंत रहें नावका का प्रबंध हो जाए मैं अभी जाता हूं नाव कि क्या और शक्ता है कुमार किसलिए है जहां भी जाना है रच में चलेंगे नहीं आरे सुमंत्र हम यहां से पैदल ही चलेंगे आप कृपा करके श्री महराज के पास आयोध्या वापस लौट जाई है नहीं रगणंदन ऐसा आदेश न दे आपके बिना आयोध्या जाकर करूंगा क्या नाव में बैठकर गंगा पार करके जहां आप रहेंगे मैं आपके साथ रहूंगा वहीं मैं आपकी सेवा करूंग मैं तो जंगल में लकडी भी काट कर ला सकता हूँ आरे आप पिताश्री के मंत्रे ही नहीं मित्र भी हैं उन्हें सांत्वना देने के लिए आपका उनके पास पहुचना आवश्यक है मेरे महा मनसुईत पिता को मेरी और से निवेदन कीजिएगा कि भरत को शेक्र बुलवा सुमित्रा और मेरी मां कौशल्या को दे समस्ता योध्या बासियों और गुरुजनों से मेरी सीता और लक्षमन की और से चरण बंदना कहिएगा अच्छा आरे पनवास समाप्त होने पर फिर मिलन होगा नहीं नहीं रखुबर इतने दिर्मों ये न बनो जिस सहज और सरल भाव से तुमने सब कुछ कह दिया उसका निबाना कितना दुशकर्ष था खाली रत ली जाओं इससे तो अच्छा है कि गंगा किनारे रत सहज अयुध्या के राज परिवार में आई एक साधारन सी उथल पुथल से इतना अधीर इतना आतुर हो जाएगा ये अविवेक कहां तक उचित है आरे है आप क्रपा करके अयुध्या वापस चले जाईए और एक चतुर और बुद्धिमान मंत्री की तरह वही व्याभार कीज सबने जिससे पिताश्री को शान्ती मिले और माटा कहकरी को सुक और संतोश माता कहकरी के शूक ऐसोफ करने किसी को अवयशक्त नहीं भहिया अपने सुका सौर्थ को चपट चशी Season Qe अर्यसुमन उनसे कहिएगा अपने चेहति भरत को राज गदी दने के बाद राज माता लक्षमन की बचकानी बातों को वहां किसी से न कहिएगा आपको मेरी सावगंद महाराज ने विशेश रूप से आग्रे किया था यदि राम और लक्षमन ना आए देवी सीता को तो अवश्च साथ लियाना उन्होंने ये भी कहा था सीता दो-चार दिन वन के कश्ट देखने के बाद भयोदिया वापिस आजाए हमारे लिए आए महराज ने ये भी कहा था राम के जाने के बाद मेरा और कोशल्या का कोही साहरा नहीं राम ये दिये मुझे आप जाने के लिए कहते हैं जानकी को तो साथ भेज दो अवश्य जा चानकी जायें हमें भी प्रसन्ता होगी अर्या चर्ण सीते यहां तक आगर तुमने वनके चटा तो देखी ली अब तुम खर लौट जाओ तो साह सुसर समस्त प्रियाजन की चिंता मिठ जाएं, उनकी सेवा कर सको तो हमें प्रसन्नता होगी अर्य सुमंत्र के साथ खर रहूं मेरा अपना कुछ अस्तित्वा नहीं है यदि आप अपने से अपनी छाया अलग कर सकते हैं तो मुझे भी अलग करके भेज दीजिए वही देहीं स्त्री तो माता पत्नी बहु बेटी कई नातों में बटी हुई है उसे तो सारे नाते निबाना चाहिए आर्य आप अब ही मेरे पिता समान पूजय है आपको उत्तर दे रही हूं इसके लिए शमा करें त्री के सारे नाते सारे संबंधों का एक ही आधार स्कम है इसका स्वामी है यही सीख मुझे मा से मिली है यही सिक्षा पूजय सासुजी ने देकर मुझे पती के साथ भेजा है कि दुख में भी उसी प्रकार पती का साथ देना जैसे सुख में दिया है आरे सुमंत्र आपको सीता को साथ लवटा ले जाने का विचार भी त्याग नहीं पड़ेगा अब आप रत लेकर प्रस्थान कीजिए जी हां आरे सुमंत्र जब तक आप रत लेकर नहीं लोटेंगे देवी क कई इसी शंका में बेचेंड रहेंगी कि कहीं हम सेर करके आयुद्ध वापस ने लोटा है आरे सुमंत्र आपको देखकर माता कह कई को विश्वास हो जाएगा कि राम वन को गया हूँ अधा पिताश्री के प्रती मिध्यवादी होने का संदेह करती रहेंगी अब और विलं अब न कीजिए शीग रयोध्य लाओ जाईए जैसे प्रभु की इच्छा होनी पलवान है सरकार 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 गंगा पार करे की खातिर नौका का परबंध होई गवाए चलिए आईए सरकार ठीक है अच्छा ताथ नहीं लक्ष्मन अब इस विलासिता के भी आवर्शक्ता नहीं यहां से हम नंगे पाउं ही जाएंगे कि अच्छा है कि अच्छा है कि एक असरकार बन के पत्थ से आप भली भांती परिचित नहीं हैं प्रभू पगपग पर कंकर पत्थर डगर डगर जार जनकार काटे इक ओमल चरंड कैसे सहन करी हैं उसकी चिंता ना करो मित्र बाल्य काल में ही हमें गुरुदेव ने इसके लिए तयार कर दिया था क्या देना लक्ष्मन उन्होंने कहा था आज तुम राजकुमार हो कल को अनवास में जाना पड़ जाए और उस समय जो मजबूत नहीं होगा वो तूट जाएगा इसलिए ये कठोर तपस्या की आवश्यक्ता है गुरुदेव तरकाल दर्शी है वो जानते थे कि क्या होने वाला है जानत रहे तो फिर रोक नहीं सकत रहे का कोई नहीं रोक सकता मित्र कर्म की गती बड़ी न्यारी है कि स्वयम भगवान भी उसमें बंधिये है आओ चलिए प्रणाम आ रहे हैं जो प्रभू की इच्छा होनार बल्वान है विधा रगुराई वन के कांटे तुमारे लिए फूल बन जाए तुमारे कीरती का सूर्य कभी अस्तन हो चलूँ मंगल भवन अमंगल हारी रहो सुधशरत अजिर विहारी सीता राम चरित अति बावन मधुर सरस अरुपती मन भावन पुनी पुनी कितने हो सुने सुनाए कि अगी प्यास बुझत न बुझाए कि अगी अगी कि अगी न बुझा। कि अगी पुनीचल कि सीता राम चानके हो जुकतम अगी कि कि अगॉ optित yum सीरिता राम चरित पति पावन मर्धुर सरस अरुपति मन भावन पुने पुने कितने हो सुने सुनाए यकी प्यास बुझत न बुचाए के वटिया शीकर आवा हो अरे या देखो किया आवा है और रही जो शीकरा देखो यह किया आवा है अरे देखत का आवा आव वथाए आव थाए न जाने काउन आईगा बाब हैंगा कर देखत कर देखत कर दो आव थाए कर दो आवा आवा है यह कर दो आवा है यह थाए विश्नुपाद प्रसूतासी, वैश्नभी नामधारणी, पाहिमाम सर्वतोरक्षेत, गंगात्रपत गामिनी, ओम रिंग श्रिंग गंगाय स्वाहा। अब और कब तक हमारे लिए भाग दोड़ करते रहोगे मित्र, हमें विदा दे दो, और कष्ट ना करो। कष्ट, कष्ट तो हमें आपकी कष्ट वाली बाते सुनके होई रहा है। किरपा निधान, थोड़े दिन अपने साथ रहे देओ, हम रव मान बढ़ जाईगा। और महाराज, घने जंगल मा डगरे उबड खाबड हो थे, आप तो पहली ये बार बन मा आए हो, डगरव नहीं जानत हो, और हम डगर के जानकार है। का सोचत हो महाराज, हमका साथमा रहे देओ, आप जब भी हमका आग्या देंगे, हम हुए से वापस लोड जाएंगे, तोहार सोगंद। आए गए सरकार, आग्या करो सरकार। आए केवट वा, देखतोरी नाव मा बैठे के बदे के के आवा है, आजोध्या के राजा राम, भाईया लचमन, मया सीता देवी, गंगा बार उतार देओ हमका। तो यह है राजा रामचंद, तोहार जय जय कार बनल रहे भाईया, जय हो लच्मन भाईया, जय हो सीता भाईया, जय हो भाईया केवट, अपनी नाव को थोड़ा किनारे पर ले लो, जिससे देवी सीता उसमें सुगमता से चड़ सके अरे यह कईसे हो सकत है, क्यों? अरे आप क्या पार कराई दे और स्वयम बीज मजदार में डूप जाएं? क्या, तुम्हारी नाव हमारा भार नहीं सहन कर सकेगी? अरे भार तो तब सहन करेगी, जब इस नाव नाव रही जाए अर्थात, हम समझे नहीं अईसन नादान न बनो किरपानिधान यह चर्णन का बखान हमाऊ सुने आए इनी चर्णन की रज से पत्थर की सिला सुन्दर नारी बन गई इनी चर्णों के जादू टोना से हमरी काठ की नईया न जाने का से का बन जाए और एक बार नईया गई तो केवट की हो गई जै गंगा मैया की ना भगवन्ना हम आपके नाव पे नाहीं चड़ावाएंगे तो फिर हम गंगापार कैसे करेंगे एकर एक है मार्ग है क्या यदि इन चर्णों की रज मा जादू है तो पहले हम आपके चरन पकारेंगे खूब मलमल कर चरन रज धोएंगे फिर हूँ चरन रज वाला पानी पी कर देखेंगे यदि हमें ओकर जादू टोना से कुछ ना हुआ तो ना उपर पाउं रखने देंगे बस सोच लेव स्विकार होए तो मंगाओं गंगा जल अरे ओ परवतिया इस सोचत है तब तक कठा होता मा गंगा जल भरी लिया लावत है अभी लावत है भाई हम पर शंका मत करो हमारे पास कोई जादू टोना नहीं है हम तो तुम्हारी तरह एक साधारन मानव है रघुराई है रघुराई रघुराई है रघुराई पग तो करना ओ चड़ई हों बिन पग धोए सुन मुर राजा बिन पग धोए सुन दाता नहीं गंगा पार करई हों पग धो करना ओ चड़ई हों पग धो करना ओ चड़ई हों तब चर्नल की वह मान्यारी परस पाए पाथर भयो नारी मोरी नईया काथ की नईया ये पेचाई काथ की नईया सगरे कुटम की पारनहारी येही सगरे कुटम की पारनहारी नौका से ये नार भई तो कित जई हों काथ खई हों नहीं यो नहीं ना ओ चड़ई हों क्रिपा सिंधु बोले मुसकाई सोई कर जेही तब नाव न जाई वेगियान जल पाएं पकारू होत विलंब पुता रही पारू अतियानंद उमगी अनुरागा चरन सरोज पकारन लागा कर अया हो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ। बरशि सुमन सुर सकल सिहाई एही सम पुण्य पुण्ज को नाई चर्णा मृत के पान किये ते कच्छुक भरो सौपई हो अब निर्भय नाओ चड़ई हो अब निर्भय नाओ चड़ई हो के लाओ चड़ चान के लाओ लाओ चान किया चॉत्थ भरो सौपव का लाओ च्ड़ई हो 25 डेंग को अब जय थाया च्ड़ई हो अब ड्राओ ठाव चान किया नाओ प्रॉई थैँ नाओ यड़ई इंड शया ओड़़ई रिर्स्ड़ई रिर्स्फ यजिस प्रेवट रे बड़ भागी करिनेया बड़ भागी करिनेया आज तोरी नेया में विराजे भव सागर के कि मैया बड़ भागी करिनेया इस थाल क्याई आए झाल झाल चॉजन कर दो कर दो कर दो नाई से कचु लेत ननाई तुम भी के वट मेरी के वट कैसे तुम से लूम उत्राई कर दी जो भवपार प्रभू मुहे कर दी जो भवपार प्रभू जब घात के हारे कई हो अभी उत्राई नहीं गई हो मैं तो उत्राई तभी लई हो मैं अभी ऌडर NEW नहीं जो वटिटी उत्राई है भगवती गंगे तेरे दैशन करकी मैं सुफल मनुरत हो गई हूँ अब मुझे आशिरवाद दो कि अपने पती और देवर के साथ बनवास से लोटने के पश्चात फिर तेरे दर्शन पाऊं और तेरी पूजा करूं मेरी ये मनों कामना पूरी करना है गंगा मया लोक अप हो ही बिलोकत तोरे तो ही सेवा ही सबासिधी कर जोरे तुम जो हमई बड़ी बिनय सुनाई क्रुपाते नी मोई देनी बड़ाई प्रौण नाथ देवर सहित कुसल कोसना आई पूजी सबाद कामना सुज सुरही ही जग च्वाई अच्छा भाई अब हमें आग्या दो आयो ध्यानाथ की जैजेकार बनी रहें हमका भूल मत जाना महाराज और लोटी बेरा अवस्य धर्शन देना कैसे भूल सकते हैं तुम्हें आओ चले भगती में डूबो बावरो के वट रभू पगधूलि लगावत माथा दीन दयान दयान इधी चल दिये तोड के बंधन जोड के नाता के बंधन दयान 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 करताeled मैंधन दयान कैसे बंधन कर दो प्रेन कटी आकास के नीजे सिया अनुजु अरु नीत्र के साथा प्रात समय उठ तीरत राज त्रयाग की ओर चले रघुनात प्रयाग की ओर चले रघुनाता को कह सकह प्रयाग प्रभाओ कलुष कुंज कुंजर म्रगराओ अस्तीरत पत देख सुहावा सुख सागर लगवर सुख पावा सुख सागर लगवर सुख पावा गंगा जमुना सरस्वती तत राम लकन संग सिय सुख देनी आज त्रिवेनी से मिलने ज्यों आई हो एक और त्रिवेनी आई हो एक और त्रिवेनी ओम नमो विवास्वते ब्रह्मान वास्वते विष्टुति जसे जगस्वित्रे शुचे नमस्ते कर्मदाईने ओम देवागा गुविदूगा तुम वित्वागा गुमिदा मना अस्राइमुने विवाये हम मार्शी भारद्वाज के दर्शनों क्या भिलाशी हैं मैं गुरुदेव को सुचित करता हूँ लक्षमन लगता है मनिवर भारद्वाज अगनिहोत्र कर रहे हैं देखो उसी का पवित्र धुवाँ उठ रहा है मना स्वस्ताइमुन्देव यज्यवं स्वाः प्रमादाद कुल्वधं कर्वप्रच्च वेता त्यरेशुयत थेश्मना देवत दिष्टो संकून स्यादिधिश्रुति नमस्वाः व्लाब तूर्देव क्या बात है चाता ना दूनी भर तीन बटू आपके दर्शन के अभिलाशा से आये हैं आश्रम में प्रवेश की आठ्या चाहते हैं उन सज्जनों को आदर सहीत आश्रम में लेया कि अधारी एक पुरुद्यों आपकी प्रतिक्षा कर रहा है धन्यवाद मित्र गुह अस्त्र शेस्त्र धारन करके मुनि आश्रम में प्रवेश करना मर्याधा के विरुद्ध है अता उचित होगा इन्हें यहीं आश्रम के द्वार पर रख दें लाइए इन्हें में समाल कर रख दें मुनि श्रहिष्ट मैं महाराज दश्रत का पुत्र राम आपके श्रिचरणों में प्रणाम करता हूँ कि रिन जीवी हो यह सस्वी हो यह मेरा छोटा भाई लक्षमन है कल्यान वस्त्र विदेश राज जनक के पुत्री और मेरी कल्यान नई भार्या सीता है अखंड सवभाग्यवती भाव यह गंगा पार के प्रदेशों में निशादों के राजा गुभ मेरे मित्र है वन में हमारी सहायता के लिए थोड़ी दूर तक आये हैं हम तो आपके सेवक है मुनिराज है आयुश्मान भवाग्यवती है रगुनंदन आप सबका हमारे आश्रम में स्वागत है और खिक्रहन करों सदलन पधारो हे राम आसन ग्रहन करो बैठो भी देशन ग्रहन करो यह क्या निशाद राज श्री राम के मित्र हो तो उनके बराबर का आसन ग्रहन करो नहीं नहीं मुनिव है हम तो नीच आतके हैं बहुत छोटे आदमी है अपने आपको छोटा समझना ही तुम्हारा बड़ापन है रही नीच होने की बात तो श्री राम ने नीच तो किसी को रहने ही नहीं दिया कि राम के मित्र होकर अपने आपको नीच कैसे कहते हो तुम जो प्रभु का प्रिय हो जो हरी का जन कहलाए उसकी जाद सबसे उची है कि आशन के हैं करो निशाद धन्यवाद है रखुनंदन ब्रह्मरिशी विश्वामित्र के आश्रम में तुमने जो साहस जो दिव्य पराक्रम दिखाया था उसकी कीर्थी सुनने के पच्चात से ही हम तुम्हारे दर्शनों के लिए लालायत थी हे महामानस्वी अपने इस तपवन में तुम्हारा आतिथ्य करके हमें ऐसे अलावकिक आनंद का अनुभव हो रहा है जैसे हमें अपने समस्त जीवन की तपस्या और साधना का सुफल में लगया हूं जैसे हमारे संपूर्ण जीवन के पुन्य फलीभूत हो गए हो हे मुनीश्वर आप जिसका आदर करें वो बिना प्रयासी बड़ा हो जाता है आपके केवल दर्शन मात्र से ही मनुष्य सब दुखों से निव्रत हो जाता है थन्य हो राम, थन्य हो, बस एक ही बात हमारे मन को खिन्न कर रही है, हमारे परम मित्र, महराज दश्रत ने बिना अपराज ही तुम्हें बनवास कैसे दे दिया? आप तो त्रिकाल दर्शी हैं, सरवग्य हैं, आप तो जानते ही हैं, कि पिताशी ने मुझे बनवास देकर मुझ पर इतना उपकार किया है, कि मैं आप जैसे पुन्यतीर्त महत्मा की दर्शन कर सका। हे पुर्शोत्म, अपनी मर्यादा के अनुकूल ही निर्विकार भाव हैं तुम्हें, बिना किसी अपराज के निर्वासित होकर तुम वनवास के दुख भोगोगी, यह बात सोचकर हमारा है अत्यंत व्याथित हो रहा है, विश्वास की जी पुज्यवर, मैं सावगंत से क लेश मात्र भी दुख नहीं है वनवास में, अत्यंत आलादकारी अनुभव हो रहे हैं वनवास के नवजीवन में, आप जैसे महामनीशों, मुनियों, और तपस्रियों के दर्शन होंगे, भाती-भाती के साहस, सतकर्म, और असाहय जनों के सेवा के सुवसर प्राप्त हों तुम्हारा आत्म विश्वास हम तपस्यों से बढ़कर है, पित्र आग्या पालन करने का तुम्हारा आदर्श, आर्य संतान के लिए अनंत काल तक एक जुलंत दीपस्तंभ बना रहेगा, वत्स, गंगा और यमुना के संगम पर बसा ये स्थान, बड़ा ही पुनीत और ग्रह हैं कि अब तुम देवी सीता और अपने अनुच लक्ष्मन के साथ इसी आश्रम में शांती पूर्वक निवास करो, शमा मुनिबर, यहां निवास करना अनुकूल नहीं होगा, क्यों वत्स, तीर्थ राज प्रियाक की पावन भूमी पर वास करने में, क्या वाथा है हमारे राज्य की सीमा यहां से समी भी है, पता लगते ही अयोध्य वासियों का तांता लग जाएगा, आपके आश्रम की शांती भी भंग होगी, और हमारा उद्देश्य भी पूरा नहीं होगा, अताहर एकांत इस्थल में कोई स्थान बताने के कृपा करें यहां से दसको उसकी दूरी पर चित्रकूट नाम का एक परम पवित्र और बहुती रमनीक परवत है, वहां भी अनेक सादक तपस्वी अपनी अपनी तपस्या में लीन रहते हैं, वो स्थान तुम्हारे लिए उपयुक्त रहेगा चित्रकूट किस मार्ग से होकर जाना होगा मुनिवर? राम, तुम जिस मार्ग से विजाओगे वही मार्ग सुगम हो जाएगा, उसके लिए तुम्हें यमुना को पार करना होगा, वहां कोई नाव नहीं मिलेगी, निशाद राज तुम्हारे साथ हैं, इनकी सहायता से बांसों का एक बेड़ा बना लेना, उस पार कुछ दूर चलकर श्यामवट नाम का एक पवित्र वटवरिक्ष मिलेगा, जिसकी छाया में कई सिथ पुरुष अपनी अपनी तपस्या में लीन है, वो दिखाई नहीं देंगे, उन्हें प्रणाम करके उनका आशीरवाद ले लेना, वही से तुम्हें चित्रकूट का पत मिलेगा, र वहारी कल्यान कामना में लेन रहेंगे, जो आज्या मुनिवर, प्रणाम करता हूं, जैसे नाग्या, थैनुष मुझे दो मैं से रखता हूं, हटिये निशाद भाया, यह से मैं करता हूं, जैसे नाग्या, सरका, एक-एक बास चुन के बेड़ा बांदिया है, अब एका सम्हाल के चलाएका है बस, बेड़ा तयार है, अच्छा मित्र, तुमने हमारा बहुत साथ दिया, हम सदा तुम्हारे कृतग्य रहेंगे, अब जमना पार करके हम चले जाएंगे, और तुम वापस लोट जाओ, का कहे हो सरका, का कहे हो, निशाद राज, तुमने वचन दिया था न, जब हम कहेंगे तुम लोट जाओगे, ऐसे न कठोर वचन दिये रहे हमका, सरका, आब इन तो जमना नधी पार करेगा है आपका, आगे बहुत खत्रा है, खत्रे तो पक-पक पर होंगे निशाद राज हमारा ठिकाना निश्चित हो चुका, तुम्हें भी अनिश्चित काल तक अपने राज्य से दूर नहीं रहना चाहिए, जाते जाते हम तुम पर एक उत्तरदायत तो डाल रहे है, भरत में अभी-अभी राज्य भार संभाला है, उसे अपने चासन व्यवस्ता द्रढ़ करन आप कोई भय मत करें सरकार, मैं आपको वचन देता हूँ, हम निश्चादों की लाज के उपर से जाकर ही, शत्रु को सीमा पार करें का पड़ी, यह हमार वचन गा, अच्छा मित्रु जो बिछडे बिलखत फिरे के बट हो के निश्चाद धीर वीर रघू वीर उरूरू ना कच्छु हरश विशाद गहरी नदिया बास का पेड़ा लखन के हाथों में पतवार आगे बन है पत निरजन है ना कोई संगी ना आधार बिधना तेरे लेख किसी की समझ ना आते हैं जन जन जे पियर राम लखन सी यक बन को जाते हैं जन जन तेरे राम लखन सी यक बन को जाते हैं मंगल भावन अ मंगल हारी रव हो सुदश रथ अजिर विहारी सीता राम चरित पति पावन मधुर सरस अरुकती मन भावन पुनी पुनी कितने हो सुने सुनाए यकी प्यास बुझत न बुझाए बुझत वावन बुझत राम जाते हैं यकी प्यास बुझत राम यकी प्यास बुझत यकी प्यास बुझत सीटारामचरित पतिपावन मधुर सरसर अरुखती मनभावन पुने पुने कितने हो सुने सुनाए ये की प्यास बुझत न पुचाए रानी, हाथ पे हाथ धरे बैठे रहने का समय नहीं है, तुम क्या समझती हो? राजा ननियाल सा भरत को बुलवा लेंगे ये तुम्हारा भर्म है, अभी वह तुम्हारे सवक के माबट है अपने किसी गुप्त दूद को भेज कर भरत को बुलवा लेते हैं ठीक है, बुलवा लेते हैं, तो मन्थरा, अभी इसका समय नहीं आया है, क्योंकि सुमंत्र उन तीनों को वन में छोड़ कर अभी तक वापस नहीं लोटा है, ना जाने क्या शड्यंत्र है, उसे लोटानी दे, मन को थोड़ा संतोश हो जाएगा, कि राम सचमुच चौदा वर्ष के लिए बनवासी हो गया, फिर हमें किसी बात की आशंका नहीं रहेगी, समझी? तुम ठीक ले रही हो नमस्कार प्रणा महाराज, कुशल मंगल तो है, कैसी कुशल रहे, जमना तक जाए के राम जी हमका वापस लोटाए दियां, बसी समझो किता नाय गवाह है, मन तो उनके साथ है चला गवाह है, मंत्री जी आपे की बात जो हो रहे हैं, का कहे हो, सु मंत्री जी अभी गए नहीं, नही सामने रत खड़ा है, उन्हें है, चला, आईए नाथ वीदा करी आयो, निशाद तो, मंत्री को राहा निहारत पायो रोवत सो, सुध खोवत सो, अस मंजस बीच पड़ बोरायो राम लखन अरूसिय बिनारत, अवध की ओर नजात चलायो नजात चलायो प्रणाम मंत्री जी, प्रणाम प्रणाम मंत्री जी, अभी तक आप जोद्धा नहीं गहें निशाद राज, मैं रोज प्रहतन करता हूँ रोज रत में घोड़े बानता हूँ ना मेरे पाऊं ये अयोद्या की वोर बढ़ते हैं ना घोड़े ही बढ़ते हैं खाली रत ले जाकर अयोद्या निवासी को मुझ गाऊं मुझ में इतना साहस नहीं मुझ में इतना साहस नहीं निशाद राज इतना बताओ कि तुम श्री राम को कहां छोड़ा है सरकार हम उनका छोड़के कहां आवेंगे वह हमका छोड़के चित्रकूड की ओर चले गए बस मैं भी चित्रकूड जाओंगा नहीं सुमंत्र जी नहीं आपको राम जी की आगया याद नहीं का इस अवग्या का मुझे जितना भी दंड मिले पर मैं चोड़ा वर्ष भाद इसी रत में उन्हें बिठाकर एक ही साथ अयोद्या लोटूंगा नहीं सुमंत्र जी यह उचितना होई यह बखत राम जी की आगया पाल नहीं आपका धर्म है अन्यथा राजा पर्जा और राम जी के आप दो सी ठहरेंगे कि मोर मिन्ति मानों आप अज ओढ़्धय लाट जाओ नहीं है हां महराज हम पे किरपा करो और अज दोट जले जाओ आप नहीं है हाँ चलिए महराज है कि आपको आपको राम जी की सौगंध हैं कर आज बपर चलो महराज नहीं तो राम जी बहुत डुक्षी हो होंगे और महाराज दसरत का तो ध्यान कीजिए उनको आपकी सबसे अधिका वस्षिकता है अभी हाँ जोटे मुझे बड़ी बात बोलता हूं मुझे एक समा करना गिन्तु आपको जो दिया जाना होगा महाराज हमार सौगत चलिए महाराज चलिए हुआ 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 है बस बस आप इतना बता दीजी के वह मा की लोरी सुने को मिलेगी की नहीं मुझे तो लोरी सुने बिना नीम दी नहीं आती वह मैं तुझे लोरी सुनाओंगा हुआ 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 ह कोशल ले राम सुमंत्र के साथ आ गया क्या रो मत कोशल ले वो वो आ रहा है आ रहा है मेरा राम वो वो आ रहा है मेरा राम मेरा राम रत में बैठकर आ रहा है ब्या कुल दस रत के लगे रत के पत परनेन रत विहीन बन बन फिरें राम सिया दिन रहें बिधना तेरे लिख किसी की समझना आते है जन जन के प्रिया राम लखन सिया बन को जाते हैं बिधना तेरे लिख किसी की समझना आते हैं एक राजा के राज तुलारे बन बन फिरते मारे मारे एक राजा के राज दुलारे बन बन फिरते मारे मारे होनी होकर रहे करम गति तरे नहीं काभू के टारे सब के कश्ट मिताने वाले कश्ट उठाते हैं जन जन के प्रियराम लखन सिय बन को जाते हैं बिधना तेरे लिख किसी की समझना आते हैं के तो खाए बिच सिया सोहति कैसे ब्रभभजीव बिच माया जैसे पूलों से चरनों में काटे बिधनों क्या दुख दीने से पग से बहे लहू की धारा हर चरनों से गंगा जैसे संकट से है जभाव से सहते और मुस्काते है जन जन के प्रियराम लकन सिय बन को चाते है जन जन के प्रियराम लकन सिय बन को जाते है जन जन के प्रियराम लकन सिय बन को जाते है अब और यहां मन नहीं लगता आयोध्या वापस जाने को मन करता है भाया राम की भी बहुत याद आती है नाना जी आ गए प्रणान नाना जी आये शमान कम्यां सदार सुखी रहा चिरन जी तुम्हारे मामा युदाजीत कह रहे हैं तुम उदास रहते हो इतनी जल्दीची तुचाट हो गया नहीं हाल से माता की याद आ रही है वैसे तो अपने सभी आद आते हैं क्यों हम तुम्हारे अपने नहीं है क्या नहीं मामा जी आपके प्यार में तो हम अयोध्या को भूल जाते हैं परंदू मैं बताओ नाना जी भरत भाया को इन दिनों सबसे अधिक याद आ रही है बड़े भाया राम की अवश्य ही राम ने भी तुम्हे याद किया होगा आत्म तरंग दोनों और से हिर्दय के तारों को जंकृत करती है वैसे तो भाया राम ने कहा था जल्दी संदेशा भेज कर बुलवा लेंके तो जाने क्यों आजकन उनकी छबी मन से हड़ती नहीं रात को विचितर विचितर अप्शकुन होते हैं भायानक सपने आते हैं कभी देखता हूं एक कुनुपास इस्त्री उनके राजसी वस्त्र खीच-खीच कर उतार रही है तो कभी देखता हूं वो दीन अवस्था में खड़े मुझे पुकार रहे हैं पूरा महल खंडर लजर आता है सारा नगर उजार दिखाई देता है चार और एक भीशन हाकार चीतकार सुनाई देती है नहीं नहीं अवश्य आयोध्या में कोई अन्होनी हो रही है अन्यथा अन्यथा मेरा मन ऐसा आशांत कभी नहीं होता हम आशला आता है उत इंडरी है अन्यथा खना होतान में कन अन्यथा और एक ईटारा आत जीते ठक गई क्या नहीं प्यास लगी है भाईया उधर बस्ती दिखाई दे रही है कुँआ या बावड़ी अवश होगे है अधर चलते हैं ठीक है पानी नब बनाये होते भगवान तो जाने क्या से क्या हो जाता चान पड़त है बहुत दूर से आए ही लिगों यहां पहली बार दिखाई दिए कौनों परदेशी मालूम पड़त है सन्यासी का बाना तो आवश्य पहने है मुझा दिखते हैं कहीं के राजकुमार है आठकल पच्चों बोलत रहतो इब भीहर रस्ता में नंगे पाउं साथ में किसी सुकुमार त्री को लईके काउनों राजकुमार काहे को आई हां अरे तू नहीं जानती है बीधी का बिधान है विपताप्रतियत बड़े-बड़े राजकुमार भी कंगाल हो जाते हैं अब अरे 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 अरी तो इसे एक मिल्क में जान पानी निकाल यह बिचारी पटोई पियासी है हाँ हाँ काहे नहीं आओ बैं रास्ता चलके आई हो बैठो तनी काराम करो आओ भाई हो दो अपान करेंगे इसमील कराम में फिर्भी आओ ही अवधिया आओ आओ राओ अई कंवा अंगे आओ अफ़िया भूक में ट्रॉद्टेश्च करें या हाओ आओ звуч पानी देदे अरे देहना तुम कौन हो कह से आई हो यह बंबे क्यों आई है बस बंबे रमते बलवासी है यह तो हम नहीं मानत बंबे कोई अपने खुसी से थोड़े ही आवे है हम तो अपने इच्छा से ही आए है चूट कहे बोलो हो अरे दोन कूल है जिनकी हाथ में धनुष है वो मेरे देवर हैं जिनके काांधे पर धनुष है हां तुम्हारे भड़तार है नकारे अहां आउंका मुझाओ अरे नाम मतले यह अपने बड़तार का अच्छ आपना और देवर जी का लक्षमन लक्षमन सीता तो तुम राम हो राम लक्षमन सीता हमार गाव में हैं तो तुम ही राम लखन और सीता हो जिन्हें राजा ने बन में दिया सीता, राम, हायरी देया, कैसे कठोर है इनके माता पिता, जो फूल जैसे बहु और बेटे को वन में भेट दिया नहीं बहन, हम स्वयम अपनी इच्छा से ही वन में आये हैं कउनु स्वयम वन में नहीं आता, इस सम्होनी के खेल है कुमार जी, आप जैसे वन में कश्ट भोगेंगे तो फिर ब्रह्मा ने राशपाठ किसके लिए बनाये हैं आपके नंगे पाउं देखके तो रुलाई आती है, आप तो हमारे राजा हैं बीटिया, हमसे कोई भूल हो तो समा कर देना, तुम तो हमार राणी हो आज्या हो तो पथ में, आपके चर्णों के नीचे अपने हाथ रखते हुए साथ साथ चले नहीं भाई, हमारे लिए शोक न करो, हमें कोई कश्ट नहीं है, अब हमें आज्या दो आगे अप वन में कहा जाएंगे प्रभू, इस ही गाव में रह जाएंगे नहीं भाई, हमें चित्रकूट पहुचना है, भरद्वाज मुनी ने कहा था, वह स्थान ही उत्तम होगा आप हमें बहां का रास्ता बताने की कृपा करेंगे इमा किर्पा की का बात है प्रभू, हम तो आपके साथ ही आपकी सेवा के लिए चलेंगे हुआ बालमीक मुनी का आश्यरम है, उनसे आज्या लेके हम आपके लिए हुए ही कुटिया बनाए देंगे हमार तो प्रभू आई गए, हमार तो धन्यवाग हुई गए आज तुम्हारे आने से वालमेकी की कुटिया पवित्र हो गई, तुम्हारे दिव्यते से सारा आश्यरम प्रकाशमान हो रहा है प्रभू अपने सेवक को बढ़ाई दे रहे हैं या आपको विशेश अनुग्रह है अन्यता इंश्री चरुन तक पहुचना ही मेरा सभाग्य है जिनकी शरन में आने से ही मनुष्य अपनी आत्ना में नहित भगवान का सपर्ष अनुभव करने लगता है और जानते हो रहा हूं मैं इससे में क्यान भव कर रहा हूं जैसे भग्त और भगवान का मिलन हो रहा हूं जैसे भगवान स्वयम चलकर भग्त के पास आ गए हूं महात्मन आप तो कवी हैं और कवी अपनी कल्पना में स्वयम ही अपनी भावनात्मक्ष रस्टी की रचना कर सकता है कवी में इतनी शक्ति होती है कि वो भावना के बल से एक पत्थर को सजीव बना दे फिर एक साधारन मनुष्य की भगवान के रूप में कल्पना कर लेना उसके लिए कौन सा कठिंकार रहे हैं ये कलपना नहीं राम, जिस मनुष्य की ये इस्थिती हो जाती है, कि वो अपने अंदर इस्थित भगवत सरुक के दर्शन कर सके, वो स्वयम भगवान ही हो जाता है, इस गूर रहसे को वही जान सकता है, जिसे तुम जनवा दो. और जो तुम्हें जान ले, वो तुम्हें में समाज आता है, हे महमुनी, आप प्रेम और भक्ती की परा सीमा है, जिन्हें कणकण में केवल अपने भगवान ही दिखाई दे रहे हैं, इसलिए आप मुझ जैसे एक साधरन मानव को भी भगवान की संगया दे रहे हैं, राम, आज तक जो चरित, जो अद्भुत कारे तुमने किये हैं, तारका वज से लेकर धनुश भंग और प्रशुरायम के गर्व मर्दन तक, उससे मन में ये विश्वास दिड़ होता जा रहा है, कि तुम इस लोग से परे कोई दैवी शक्ती, कोई अवतारी पुरुष हो, जो इस धर्ती पर धर्मात्माओं की रक्षा के लिए और अधर्म के नाश के लिए अवतरित हुआ है। इस समय मैं अपने पिता की आज्या से अपने अनुज लक्षमन और पत्नी सीता के साथ 14 वर्ष वन में रहने के लिए आया हूँ। मैं किसी ऐसे स्थान पर नहीं रहना चाहता, जहां मेरे रहने से किसी तपस्वी या साधा की साधना में विखन पढ़े। आप विचार करके मुझे कोई ऐसा स्थान बताने के कृपा करें, जहां मैं रहकर अपने वनवास के दिम्यतित कर सको। तुम मुझसे अपने रहने का स्थान पूछ रहे हो, पहले मुझे ये बताओ कि वो कौन सा स्थान है, जहां तुम नहीं हो। प्रभ्य, इन गूर बातों में मुझे न उल्चाएं। सेवक को इस चित्र कूट में एक छोटा सा स्थान प्रदान करने की अनुमति दें, जहां हम रहने के लिए एक छोटी सी कुटिया बना लें। वैसे तुम्हारी कुटिया तो हर भक्त के हिर्दय में हैं। फिर भी सांसारिक रूप से पूछ रहे हो, तो रिश्य और मुणियों से सेवित इस चित्र कूट में मंदाखनी नदी के किनारे अपना स्थान बना लो। पुन्यो सलीलव बंदाकिनी वास्तों में गंगा की ही एक धारा है। जिसे महर्शी अत्री की तेजस्विनी पत्नी सतियन सुया अपने तपोवल से नील परवत पर लेकर आई है। यहां के वनों में रहने वाले कोल की रात बड़ेस नहीं और भक्त हैं। वो अपने राजा की तरह तुम्हारा आदर करेंगे और कुटिया के निरमार में तुम्हारी सहायता करेंगे। जो आद्या। पता पता तिनका तिनका जोडते जाते हैं। महलों के वासी जंगल में कुटी बनाते हैं। महलों के वासी जंगल में कुटी बनाते हैं। पता पता तिनका तिनका जोडते जाते हैं। पता तिनका जोडते हैं। पता जोड़के वासी जोडते हैं। जोडते हैं। राज महल में पाया जीवन, फूलों में हुआ लालन पालन राज महल में पाया जीवन, फूलों में हुआ लालन पालन राज महल के चाग सभी सुख, चाग अयोजा, चाग सिंधासन कर्म निष्ठ हो अपना अपना धर्म निभाते हैं नहलों के वासी जंगर में पुटी बनाते हैं पता पता तिन का तिन का जोड़ते जाते हैं सुनते हैं देवों नी आकर भील की रात का भेश बनाकर सुनते हैं देवों नी आकर भील की रात का भेश बनाकर परण कुटी रहने को प्रभू के रख दी हातों हात सजाकर रामसिया की सेवा कर सब उन्य कमाते हैं रामसिया की सेवा कर सब उन्य कमाते हैं चल माद की रामसिया कर दोड़िए जे रामसिया को याद थोड़िए तरहां निल्ग दी तुट्ट प्रण वाग्ट जी तुट्ट的। ग्रिया प्रवेशां भूतं द्वार साखा दिस्टाद रेवतानं पूज नमहं करिशे दक्षिन शाखायं गंगाये नमस्वा वालम शाखायं नमुनाये नमस्वा उर्दवारिष्ये नमस्वा मद्धे देहल्यम वास्त पुरुचाये नमस्वा दक्षिने शंकनि देये नमस्वा वामे बद्वनि देये नमस्वा द्वारश्य दुस्कोने आगने जाने उद्ध्योद ग्रमे गणपते नमस्वा कि थे सूर्यवंशी रोमणी वास्तो यग्याहूती पून हो गई आज रवीवार रोहणी नचत्र वास्तु शान्ति के लिए सबसे शुप दिन है देवी सीता और लक्षमन के साथ गवरी गणेश और महेश को अस्वरण करके आप पढ़न कुटीर में प्रवेश कीजिए आप गुरुजन की मंगल कामना और आशिरवाद तब आशिए एवन के देवताओं एवरक्ष लताओं एवज पवित्रमंदाकिनी वन के द्रश्य एहवमद्रश्य जीवधारियों तश्रत पुत्र राम अपनी भार्या और अपने भाई के साथ इस पंड़कुटी में प्रवेश करता है आप सब अपने कृपाद सदा बनाए रखना प्रश्य प्रश्य नमाद अमचर चनकल भयों नमा ओम्रां देवतादियों नमा ओम भांश्य भाष्य वाये नमाः O'm Pitre naman, O'm Pundil Tapio naman, O'm Garbati Madil Tapio naman आज तेरी चरन रच से मेरी ये पर्ण कुटी पवित्र हो गई आज से यही मेरी आयोध्या है यही मेरा कौशल देश है माँ मैं जहां भी रहूं मेरे हरदय में सदा तेरा वास रहे तेरा ये शीश सदा तेरे चरनों में जुका रहे मंगल भावन अमंगल हारी रभ हो सुदश रथ अजिर विहारी सीता राम चरीक अतिपावन मधुर सरस अरुपती मन भावन पुनि पुनि कितने हो सुने सुनाए यगी प्यास बुझत न बुझाए युझत विहारी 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 युझत पुझत सीटारामचरित पतिपावन मधुरसरस अरुपति मनपावन पुने पुने कितने हो सुने सुनाए यकी प्यास मुझत न बुचाए अचारित जी गुर्देश्ट न बुचाए अचारि वेवस्था हो गई जी गुर्देव सारी वेवस्था की जा चुकी गुर्देव प्रनाम कल्या नमस्त आप मेरी रक्षा कीजिए आप मेरी साहिता कीजिए मैं आपकी शरन आया हूं क्या बात है आरिय सुमंत्र इतने विभल क्यों हो जो आस जो मनरत मन में संजो कर महराज न मुझे भेजा था मैं उसे पूरा नहीं कर सका हम जानते थे तुम्हें इसी प्रकार लोट कर आना था गुर्देव मैं देवी सीता को भी नहीं ला सका खाली रत लेकर लोटा हूं सुमंत्र तुम रत खाली लेकर नहीं आयो तुम रत में रगुवंच के सत्य धर्म और वचन पालन का गौरों लेकर आयो यदि रत इस प्रकार ना आता तो धर्म चक्र की धूरी रसातल में धर् अब तुम जाओ सुमंत्र महराज से जाकर मिलो नहीं गुर्देव महराज के सामने जाने का मुझ में साहस नहीं है उनकी आँखे राज मार्क के सूने पत पर बिछी होंगी उनके कान रत को धनी सुनने के लिए तरस रही होंगी सुमंत्र को एकेला देखकर उनकी जो दशा हो सकती है इसकी कल्बना भी करके मैं कांप रहाऊं गुर्देव गुर्देव यदि आप साथ होंगे तो आपके ग्यान और आपकी उपदेश की वानी सुनकर महराज का दुख कम हो सकता है यह अध्या पर आपत्ती का समय है गुर्देव आप ही इसे ठीक कर सकते हैं आप ही इसे समाल सकते हैं हम होनी को कोई कब तक टाल सकेगा चलो सुमंत्र हम तुमारे साथ चलते हैं स्वामी स्वामी जैना मुर्दी जी आज पांच दिन बीद गए राम को गए अभी तक सुमंत्र नहीं आया कौशले वो उन्हें पना रहा होगा राम बड़ा द्रढ संकलप वाला है उसकी निर्णे को बदलना कोई सरल कार्य नहीं महराज की जय हो हुआ है महराज गुरुदेव वसिस्ट आर्यों सुमंत्र के साथ पधार रहे हैं वह आ गए उन्हें शीकर ले आओ जो आ गया सुमंत्र अकेले आए हो मेरा राम कहां है मेरी सीता कहां है सुमंत्र क्षमा कीजिए महराज मैं आपकी आग्या का पालन नहीं कर सका सुमंत्र सीता को भी नहीं ला सके हमारी इतनी सी बात भी नहीं लग सके तो हां महराज मैंने खोर अपराद किया है राज आग्या का पालन नहीं किया है मुझे डंड मिलना चाहिए मुझे प्राण डंड मिलना चाहिए महराज नहीं मत को महराज मुझे अब आयोध्या का न कोई राजा है न मंत्री है अरे सुमंत्र आयोध्या पर किसी का आधिपत्य होता तो इतना बड़ा आनाचार होने देता बिना गुरुजनों से विचार विमर्ष किये बिना मंत्री मंदल से मंत्र ना किये एक नीच नारी के हाथ की कट पुतली बनकर अपने कुल का सर्वनाश कर डाला सुवंत्र सुवंत्र यदि तुम मुझे राजा मानते हो तो मेरा आदेश मानो अभी इस इक्षन मुझे रथ पर डालकर वही छोड़ाओ जहां मेरा राम है जहां मेरे प्राण है अवधेश तुम जैसे धीर वीर धर्मग्य को इतनी दुर्बलता उचित नहीं कि इतना बड़ा अनुची तनर्था युद्ध्या में हो चुका है कि अब उचित शब के लिए कहीं स्थान नहीं रहा राजन तुम राम जैसे धर्मात्मा करतव्य निष्ठ पुर्शोत्तम पुत्र के पिता हो वचन पालन के लिए जिस महायग्य का व्रत उस्त्याग्वीर ने लिया है कि उसे छोटा ना बनाओ कि गुरुदेर कि उस महान आत्मा का प्रता होकर भी मैं उसकी महानता तक नहीं पहुंच सकता है कि मैंने राम को राज्य देने का वचन देकर उसे देश निकाला दे दिया तो भी उसी प्रकार मुस्कुराता हुआ चला गया ऐसे पु हुआ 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 है विधाता है यदि मैंने जीवन में कोई भी अच्छा कर्म किया है तो उसके बद्दे मुझे अभी मृत्यु दे दो अब जीवन का दुख सहा नहीं जाता नहीं सहा जाता कि महराज आप तो स्वयम ग्यानी है शूर वीर और धर्यवान है इस तरह विवल होना आपको शोभा नहीं देता कि जीवन मरण हानी लाव प्रियोजनों का मिलना और बिछुडना ये सब काल और कर्म के आधिन है जिस प्रकार दिन और रात्री का आना कोई टाल नहीं सकता उसी प्रकार अपने अपने समय पर सुख और दुख का आना आटल है इसी लिए धीर वीर दुख सहकर भी शोक नहीं करते पर अन्तु कभी कभी दुख सहन की सिमा को लांग जाता है गुरुदेव राजन राम के लिए आपकी ये मनोविथा आपके मोह के कारण है अन्ता ये वो समय है जब आपको अपने राम पर गर्व होना चाहिए किंचित शांत मन से सूचिए राम ने कितना महानकार्य किया है इतने बड़े सामराज्यका त्याग करके हस्ते हस्ते वन को चला गया है क्यों इसलिए कि आपका वचन जूटा नहों इसलिए कि इतिहास में रगवंशियों की किर्थी को कलंग ने लगे कोई ये न कह सके कि रगवंशी नीजी सुख दुख के लिए अपनी बात से फिर जाते थे राम को देखिए उसने लेशमात्र शोक नहीं किया परवीर लक्षमन को देखिए सीता को देखिए जो एक राजा की पुत्रियों और एक चक्रवर्ती समराट की पुत्रवदू होकर भी अपनी खुशी से वन को चली गए सब ने अपना अपना धर्म निभाया राजन तुम्हारा मस्तक इस समय गर्व से उचा होना चाहिए मुनिवर यह कहना बहुत सरल है निभाना बहुत कठिन है कठिन समय में ही तो धैर्य की परिक्षा होती है आपके सुख दुख से सारी प्रजा प्रभावित होती है यह मत भूलिये कि इस समय आप पर बहुत बड़ा उत्तरदाइत्व है राजन आपके लिए श्री राम ने भी बार बार यही संदेश दिया है कि पिता श्री मेरे कारणा आप चिंता मत कीजिए और ना हमें दुख होगा राज छोड़ने का मुझे कोई दुख नहीं है उन्होंने भरत के लिए भी संदेश बेजा है कि वो ऐसा कुछ न करे जो हमारे पिता श्री को दुख पहुँचे महराज अपने राम के खातर ही यह दुख त्याक दीजिए महराज तनिक विचार कीजिए महराज इस समय राम योग के अधास आगर में अएद्या का जहाज टोल रहा है आप उस जहाज के करणधार है महराज आप धिरज रखेंगे तो हम सब उस दुफान से पार हो अन्यता यह जहाज टूप जाएगा तीरज रखेंगे स्वामी रहाम लक्शुमंट सीता आपको अवश्य फिर से मिल जाएगी अगर दीरज रखेंगे महराज दीरज रखेंगे अम् आम् रानी, रानी, सब थीक होगा, सब थीक होगा, सुमंतर लवतार रहाएं राम, सीता, लक्षमन सहीत गंगा पार करके वन में चले गो, कोई संदी नहीं, कोई टर नहीं, परन्तु महराज, ये सब सुनकर महराज ने सुमंत्र से क्या कहा? क्या कहते, विलाप करने लगे, परन्तु गुरु वशिष्ट, उनको ग्यान ध्यान की बाते समझा कर शांत कर गए, तब से वो चुप है, सुना है किसी से कुछ कहते ही नहीं, आकाश किरव देखते रहते हैं, देखते रहते हैं, बस, कोछ ऩर जिए, कोछ गे क्यूल्य, कोछ यूड्य। Swami, कौशले तुम अपनी आखो से देख नहीं पा रहा हूं। मैं आपर के पास हूं स्वामी। मैं आपर के पास हूं स्वामी। मेरा अंध समय आ गया है। शुना है मरने वाले व्यक्ति को कुछ दिखाई नहीं देता ऐसे अशुम बातें मत किजिए स्वामी देरस से काम लीजी सुमंत्र ने क्या कह था अगर आप इस तरह संतप्त रहेंगे तो इससे राम को दुख होगा कुरुद्यों का उपदेश याद किछे मैं मा हूँ परन्तों गुरुद्यों की बाते सुनकर मेरे मन में भी धिरज आ गया है कुरुद्यों ठीक कह गए है राजा को रोना नहीं चाहिए स्वामी नहीं रोना चाहिए राजा को रोना नहीं चाहिए परन्तों ऐसा तो कोई विधान नहीं है कि राजा को मरना भी नहीं चाहिए आप धीरज रखेंगे तो हम लोग भी जी सकेंगे परन्तों मैं तो नहीं जी सकूंगा देवी ऐसी अप्शुकन भात मुझ से मत निकालिये स्वामी में मत निकालिये कर्म फल को कौन बदल सकता है राणी जो जैसा कर्म करेगा उसका फल उसे भोग नहीं पड़ेगा कोई कितना भी बड़ा सम्राठ हो उसकी शक्ति उसका समस सैन्नेबल कर्म फल भोगने से राजा को नहीं बचा सकता है यही विधी का विधान है कर्म ही सब से शक्तिमान है उसके आगे सब को शीष जुकाना पड़ता है उस उस अंधे मुनी ने मुझे ठीकी शाब दिया था उसी की बांती मैं भी पुत्र वियोग में मरूंगा मेरे उस पाप के फ़ली बूथ होने का समय आ गया है ए महात्मन तुम्हारा श्राप जूटा नहीं हुआ आज मैं उसी दुषकर्म का फल पा रहा हूं कौन मुनी किसने श्राप दिया था आपको श्रवन कुमार के अंधे पिता ने है श्रवन कुमार कौन श्रवन कुमार आ हम अपको ब्रह्म हो रहा है इस महाराच नहीं नहीं यह सत्य है को शली यह सत्य है यह उस समय की बात है कि जब हमारा विवाह नहीं हुआ था हुरे हम केवल योवराज थे योवराज और अपने यौवन के मत में बहुत शिकार खेला करते थे चारों दिशाओं में हमारी धनुविद्या की बड़ी ख्यादी थी हम शब्द बेदी बान चलाने में निपुन थे लोग कहा करते थे कि राजकुमार दशरत केवल शब्द सुनकर निशाना लगा सकते हैं उन्हीं दिनों की बात है हम रात्री के समय सर्यू नदी के तट पर शिकार खेलने के लिए गए थे यह सोचकर के जंगली भैसा मत्वाला हाथी या बाग पानी पीने वहां आएगा तो शब्द सुनकर निशाना लगाएंगे इसलिए हम जाडियों के बीच छुपे हुए थे दुपे रजलू वगाएंगे आएगाओ! है बक्रवाएंगे वभगवा बगवान वजय तिरवा रहा है मैंने कुछी का क्या विगा रहा था वभगवन यह क्या हो गया यह नहीं मत निकल निकलने दो यह निकल निकल यह तरह ने नहीं अरे, क्रूर बुरूश कौन हो तो, जिसमें मुझ जैसे निरव प्राद प्राणी की अत्या की मुनिकुमार, मैं निर्दोश हूं निर्दोश? एक निरव प्राद प्राद कुमार का निर्दोश बनता तब श्रीकुमार, मैं तुम्हें किस प्रकार विश्वास दिलंग, यह सब भूल से हुआ है रगुएंशी तो कभी सपने में भी किसी निर्दोश पर प्राहार नहीं करता रगुएंशी? हाँ, दशरत, अयोध्य का युवराज युवराज, दशरत, युवराज होकर तुमने इसा पाप किया? मेरे बाप का क्या प्राश चित होगा? अपने प्राण देकर भी मैं तुम्हारे प्राणों की रक्षा करने को तैयार हूं युवराज, युवराज युवराज, तुमने एक बाण मार कर तीन तीन अत्या कर दी है मेरे माता पिता दोनों अंदे हैं मेहीं उनका एक साहरा हूं वो चल फिर रही सकते मृत्य के बाद, वो हवश्य मर जाएंगे मैं तो उनके लिए जलने आत मेरे प्रतिक्षय में अधिर हो रहे होंगे और बग्वान, मैं उनके सुखे खंठ में ये जल पहुचा सकता मेरे अंतिम से वाहँ एक पहुंच सकती मेरे अंतिम से वाहँं तक पहुंच सकती चमा कर दो, चमा कर दो मुनिकुमार तुम भसमों जाओगे उन्हें ये शीतल जल अवश्य पिला देगा और कहना नहीं तो उनकी क्रोधाग्नी में चल कर तुम भसमों हो जाओगे कि अधिर शीतल जल अवश्य बिला देगा और कहना मेरे भाग्य में बस इतनी सेवा लिखी थी युराज, युराज, मैं हो रहा हूँ, तुम्हे मेरी सपत है, तुम्हे मेरे अगनी संस्कारबाद में करना, मेरे माताव पिता को ये चल अवश्य पिला देना, मेरे माताव पिता को ये चल अवश्य पिला देना, वश्य पिला देना, वश्य पिला देना वे भागनी इक्योंगा झाल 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 श्रवण ने बड़ी देर कर दी जल लेकर आता होगा दो जाल में से अबड़ी देर कर दूदी दूदी के दूदी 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 आता है अग्याष्र बड़ी का फश्रेटाएं शवन बेटा आगए पानी लिया बेटा तुम्हें आने में देर हो गई तो तुम्हारी माता चिंता करने लगई मैंने कहा शर्यू में स्नान कर रहा होगा इसलिए देर हो गई है ना बेटा संकोच न करतात हम दोनों में से कोई तुझे कुछ नि कहेगा अरे इसमें कहने की बाती क्या है देर हो गई तो हो जाने दे तू तो बेटा हम दो निराधार निर्बल जिवों का जीवन आधार है हम अंधों की आंख है मैं इन दुर्बल हाथों की लकूटिया है ला ला बीटा अपने हां से जल पिलाकी हमारे आत्मा को शीतल कर दे ला बेटा पिटा पिला बीटा कौन हो तुम तुम मेरे बेटे श्रवान नहीं बोलो कौन हो तुम आपने सत्य कहा महत्मन मैं आपका पुत्र नहीं हूँ तो कौन हो तुम बोला कौन हो तुम अयोध्या नरेश का पुत्र दश्रत हमारा बेटा श्रवन कहां है बोलो हमारा बेटा कहां है आप आप जल ग्रेंड करें उसी ने भेजा है नहीं हम जल उसी के हाथ से पींगे जाओ पिटा मेरे श्रवन को कहां भी हो ढूंड ला उससे कहो कि तुमारे माता पिता प्यास से तड़प रहे है उसे अपने हातों से पाने पिला दो जाओ बेटा अब ये असंभाव है अब ये असंभाव है माता श्रवन चला गया चला गया लेकिन कहां नहीं नहीं ये जूट है वो सच्चा पित्र भक्त है उसे कोई स्वर्ग भी दे दे तो हम दोनों को असहाय छोड़कर नहीं जाएगा परंतु वो सच्मुशी स्वर्ग में चला गया है है मुनी ये मेरी भूल से हुआ है जल का घड़ा भरने की आवाज को हाथी की आवाज समझ कर मैंने शब बेदी बान चला दिया जो आपके पुत्र को लगा और वो स्वर्ग सिधार गया कि मेरा श्रवन इसा नहीं जा सकता आप आप थोड़ा जल पिले यहीं अंति मिशाधी श्रवन की अरे हत्यारे तू क्या पिलाएगा जल पानी तो केवल पुत्र पिलाता है कि जीवन में मरण में श्रवन में श्रवन मुझा आपके लिए चोड कर मज जा मेरे लाल मज जा मेरे लाल देख मैं भी आ रही हूं तेरे साथ तेर पुत्र मैं हाँ में जा आएगा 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 तू हमारे पुत्र की अंते मिच्छा नहीं हमारे लिए काल बनकर आया है यम्दूत बनकर आया है निर्दई क्या तेरे तरकस में एक ही तीर था निकाल दूसरा बाड बेर दाल मेरा हिदय भी लेले मेरे प्राड तुझे शमा अरे नीच निराधम तुने एक निर्भल निर्दोष मानव को अपने तीर का निशाना बना डाना हाथ त्यारे तुने एक तीर से तीन हत्याई की है मेरा पुत्र मर गया मेरे पत्नी मर गई अब मैं अकेले जी कर क्या करूंगा मैं भी मर रहा हूं पुत्र वियोग में तलब तलब कर मरेगा मेरी तलब पुत्र वियोग में तलब तलब कर मरेगा तलब तलब कर मरेगा तलब तलब कर मरेगा मेरी तलब पुत्र वियोग में तलब तलब कर मरेगा तु भी पत्रवयोग में तरफ तरफ कर मरेगा मेरी तरफ पत्रवयोग में तरफ तरफ कर मरेगा जिस तरह पत्रवयोग में तरफ कर मर रहा हूं तू भी पत्रवयोग में तरफ कर मरेगा पत्रवयोग में तरफ कर मरेगा मेरी तरफ पत्रवयोग में तरफ कर मरेगा तरफ कर मरेगा तरफ कर मरेगा कर दो, कर दो, कर दो दो, तो, प्रोड़। रहत आगा ईास खेव सरदे नहत आगा खेवस सामी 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 स्वामी कुछ तो बोले स्वामी राम राम राम, राम कहे राम कहे राम, राम कहे राम राम तनपरिहरे रग्वर भी रहे राम कहे सुर्धु राम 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 राय राम पर नुष्कान सजई राम अधरम में जोती ऐसी भक्ति मैं मृत्यु जगत में किसी किसी प्राणी की होती किसी किसी प्राणी की होती जाए सुधा है क्या हुआ अब अब्रेब कि आस्मा तैसा लगा कि पिताश्री कर अगाश मार्क से कि युट्री ती वर्गति से जा रहा है जब से हमने आयद्दा छोड़ी है आपका ध्यान प्ताश्री में ही लगा रहता है इसलिए ऐसा आवास हुआ होगा ऐसा ही हो भगवान उने दिरघायो प्रतान करे ओओ मंगल भावन अमंगल हारी रभ हो सुदश रथ अजिर विहारी सीताराम चरित अतिपावन मजुर सरस अरुपती मनभावन पुनि पुनि कितने हो सुने सुनाये यगी प्यास बुझत न बुझाये यगी प्यास बुझत रची हो रच्या यगी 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 सिर्टारामचरित अतिपावन मधुर सरसर अरुखती मनभावन पुनि पुनि कितने हो सुने सुनाए यकी प्यास भुजत न भुजाए चक्रवर्ति पद संपदा गौरव गाथा छोड़ सबका सामी चल दिया सबसे नाता तो अज़ा अज़ा आज़ा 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 अज़ा सुर्य कुल के गवरो जीवन भर तुम वशिष को अर्घ्यारपित करके चरण बंदना करते रहे परन्तु आज वशिष तुम्हारे चरणों में शद्धनजली के पुश्प समर्पित करने आया है तुमने इस चन में अपने संपूर्ण धर्मों का उत्तम रूप से पालन किया अपनी प्रजा से एक पिता के भाती स्नेह करते हुए जनकल्यान के कार्य करके राजा का कर्तव ये पूरा किया देवासूर संग्राम में दानों शक्तियों पर विजय पाकर ये सित कर दिया कि अपने बल और पराकरम से मानओं देवताओं से भी उचास्थान पा सकता है आज तुम्हारे पूरवज बड़े गर्व से देख रहे हैं कि तुमने अपने उज्वल सूर्य वंच की किर्ति को बहाकर अपने पूरवजों का रिंच चुका दिया इतिहास में तुम्हारा नाम भी रगू इक्ष्वाकू और भगिरत के समान ही बड़े आदर से लिया जाएगा माता की ममता संसार में सदा विख्यात थी परंतु पुत्र वियोग में अपने प्रांड देकर तुमने पिता के प्रेम का इस जगत में एक ऐसा उधारन स्थापित किया जिसकी अमर गाथा तिनों लोगों में युगो युगो तक बखान की जाएगी ए महात्मा मेरा प्रणाम स्विखार करो आप के चक्रवद राज्य के सारे राज्य अधिकारियों तो और राजाओं की ओर से आप के चरनों में पुष्पांजली अर्पित करता हूं आपकी आग्या के पालन में जब जब मुझसे कोई तुरुटी हुई तो आपने उदारता से उसे च्छमा कर दिया परन्तु आपकी अंतिम आग्या का जो मैं पालन नकर सका उस अपराद के लिए आप न मुझे डंड दे गए नक्षमा कर गए हिए वाल सका हो सके तो मुझे च्छमा कर देना अब आतम पंशी बिन तन पिंजरा कोई मोल न पावे हो जीया बिन देह जोती बिन दिवरा माटी ही कहला वे हो जीया बिन देह का जर जर पिंजरा पंशी को नहीं भावे हो जिस पिंजरे को छोड़े उसमें लोट बहुरी नहीं आवे हो आतम पंशी बिन तन पिंजरा कोई मोल न पावे हो आतम पंशी बिन तन पिंजरा कोई मोल न पावे हो को जातम प्रॉस पिंजरा साहने मोल न पावे हो कर दो कर दो गुरुदेव इस समय सबसे बड़ा प्रश्टी ये है कि महाराज का दहा संस्कार कौन करेगा शास्त्रोक्त विधान के अनुसार पुत्र को ही पिता के अंतिम संस्कार करने का अधिकार है जिनके चार-चार तेजस्व पुत्र धर्ती पर विध्यमान है ऐसे पुण्यात्मा पिता का दहा संस्कार उनके किसी भी पुत्र के बिना करना उचित नहीं परंतु इन चारों में से यहां कोई भी उपस्चित नहीं है श्री राम और लक्ष्मन वन में है कुमार भरत और शत्रुगन भी बहुत दूर कैकै देश में है संदेश भेज कर बुलाने में समय लगेगा तब तक महराज के शव को रखना उचित होगा क्या अवश्य उचित होगा महराज दश्रत जैसे प्रतापिय और धर्मपरायन राजा को उनके अपने पुत्र द्वाराद दिये गए अग्निदान और पिंड़दान के पुण्य फल से बंचित नहीं करना चाहिए राजवैच से कहा जाए कि वो महराज के शरीर को ऐसे उशदी युक्त तैल के नौका में रखें जिससे किसी प्रकार की ख्षती ना हो जो आग्या गुरुदेव भरत और शत्रुगन को तुरंत बलवाने का प्रबंध किया जाए जो आग्या पुचिवर गुरुदेव दूसरा प्रश्ण ये है कि जब तक नए राजा का राज अभिशेक नहीं होता तब तक राज का शाषन कैसे चलेगा जिस प्रकार पिता की च्छाए सरपरना रहने से पूत्र अनाथ हो निरंकुष हो जाते हैं राजा विहीन अगर की प्रजा में आराजक्ता फैलने लगती है जिस देश में आराजक्ता हो वहां के लोग अपने गरों के किवाड खोल कर नहीं सौ सकते दूर देशों में जाने वाले वैपारी, कुशल पूर्वक जात्रा नहीं कर सकते राजा के बिना साधू और असाधू का बिभाग कौन करेगा न्याय कैसे होगा इसलिए अतिशिक्र ही किसी को शाषन भार सौपने की ब्यवस्था की जाए आप सब का कहना उचित है परन्तु ऐसी आराजक्ता के स्थिती कौशल देश में कभी नहीं आएगी अभी महराज दश्रत की सत्ता समाप नहीं हुई है रगुकुल कैश्री दश्रत के शासन में ऐसी उतल-पुतल आप सब के होते हुए कैसे हो सकती है जब तक राजा दश्रत का शरीर विद्यमान है उनका शासन विद्यमान है महराज ने राज्यका उत्तराधिकारी कुमार भरत को स्विकार किया है भरत के पास संदेश भेज कर उन्हें शीघर से शीघर आयोध्या बुला लिया जाए आर्यसुमंत्र जी गुरुदेव भरत के आने तक सेना ध्यक्ष की साहता से राज्यका कार्यभार आप समालेंगे जो आग्या गुरुदेव श्रीधर आग्या पूजिवर आप वायुवेक से दवडने वाले घोड़े पर सवार होकर तुरन कैकै देश के और प्रस्थान करे आग्या का पालन होगा गुरुदेव सुनिए भरत की ननीहाल में जाकर सामान निभाव से भेट करना अपने मुख पर किसी प्रकार का शोक प्रगट न करते हुए कुमार भरत को संदेश देना कि कुलगुरु वशिष ने कुशलमंगल कहा है तथा आपको तुरंत आवश्चक कार्य से अयोध्या में बुलाया है ऐसा ही होगा गुरुदेव राम सीता वनवास महराज के स्वर्गवास का कोई भी वृत्तान तो उन्हें नहीं बताना आपके किसी भी वेवाहर से उन्हें यहां का अभास नहीं होना चाहिए अन्य था वो सेहन नहीं कर सकेगा और यह सुमंत्र जी गुरुदेव जिस प्रकार कैके देश जाने वाले राजदूत सदा अमूल्य उपहर ले जाते रहे हैं उसी प्रकार आज भी अमूल्य वस्तूएं कैके नरेश को भेट करने के लिए भेजी जाएं चो आग्या गुरुदेव बुझे हुए दीपक में देखो तेल और ओशधी डाल रहे हैं जाने वाला चला गया है माटी लोग संभाल रहे हैं जाने वाला चला गया है माटी लोग संभाल रहे हैं चक्रवर्त कहकर सारा जग जिसको नमन करे यादर से चार तिशा में जिसका गौरव सुर नर्मनी गाते एक स्वर से पुत्र रत्न है चार मगर चारों के चारों दूर हैं घर से सब कुछ होते एक राजा अपने अंतिम संसकार को तरसे अपने अंतिम संसकार को तरसे कि अपने आन तंसकार को तरसे कि अच्छा के सवेरा हो किया अबया के ते हैं यह जए ते यह बोर का सपना सच होता है आज तक आज तक बैभाया राम के लिए दो सुपन देखता रहा है लेकिन आज आज मैंने आज मैंने अपने पिताश्री के लिए दो सुपन देखा क्या सपना देखा पिताश्री के लिए कैसे बता हूं पिताश्री के सर पर मुगट नहीं था उनके बाल खुले हुए थे, एक गोबर से भरे हुए कुंड में वो परवत की चोटी पर से गिर पढ़े, उन्होंने तेल भात खाया, उसके बाद उन्हें मस्तक नीचे करके बार बार तेल में डुबाया गया, फिर फिर दूसरा सपना देखा, सागर सूप गया है, चंद रमा पुरुस्वी पर गिर पढ़ा है, चारे और अंधकार छा गया है, परभद गिर पढ़े हैं, उन्हें से दुआ निकर रहा है, और हमारे पिता श्री, गहले में लाल माला पहने, लाल चंदन लगाए, गधे से जुते वो रत पर, दक्षिन की जो और तेजी सी चले जा रहे हैं, रिपुदमन, पिताश्री के बारे मैं ऐसा सोचकर, मेरा मन भय और आशंगा से कहा प्रहा है, कुछ ने कुछ अनिष्ट अवश्य हुआ है, रिपुदमन, कुमार भरत, एक दूत अयोध्या से कुछ संदेश लाए है, तुरन दर्शन च श्रीधर, श्रीधर बोलो क्या बात है, क्या संदेश लायो, आपको तुरंत अवध्या में बुलाया गया है, सब कुछल तो है न, पिताश्री, मात आए, भाया, राम, लक्ष्मन, किसने बुलाया अचारक, गुर्दे बशी जी का आदेश है, आप शिग अवध्या को चले हाँ, हाँ, चलेंके, शत्रुपली, चलो, नाना जी जी आग्या लेते हैं, अयोध्या से कुलगुरु वशिष्टने आवस्चक संदेश भेजा है, तो हम रुकने का आग्रह कर ही नहीं सकते, युदा जी, बस, कुमारों को ननिहाल से विदा करने का आयोजन करो, जो अग् पिता जी, नाना जी, किसी विशेश आयोजन की आवश्चकता नहीं है, बस, जाने की आग्या दीचे, कल्यान मस्त, सदा सुखीरो, कल्यान मस्त, चिरन जी, अरे, राजकुमार भरत आ रहा है, अरे छोड़ो, ऐसे पापी का तो मोबी देहना नहीं चाहिए, कल्या मस्त, आयोग Normandla मस्त, सितर्विक्त ओ Catholicsonimy झाहिए, अरे, हुँँँः कल्या है, यह कर दMSत, सितर्विक्त कि नदर में सारे लोगा ने हमें देखतर मूँ फेदिये और यहां महल में चारों और उदासी चाहिए आशंका तो मेरे मन में भी आप आओ देखें कि अर्थी सजाव रानी तेरा पुत्र आयोध्यका राजाफरत महल में प्रवेश करना है नियम आनुसार वह पहले अपने पिता से मिलने जाएंगे और आपको दुखी हो जाएंगे इसलिए मैं रास्ते से यह उनको यह ले आती हूं आर्थी तेयार करो आर्थी तेयार करो आर्थी साइटी पिताश्री अपने कख्ष में नहीं है। प्रशाल्ड जी अग जीते रहे जुक्ज़क जीओ मेरे लाज्च चलो तुम्हारी माता नहीं गुलाया है। वो बहुत आधीर हो रहे हैं तुमसे मिलने के लिए। परंतु हम पहले पितास्याषची से मिलेंगे, कहां है वो वो अभी नहीं मिलेंगे। परंतु क्यों? इसलिए तो तुम्हारी माता ने तुम्हें विलाया, बहुत आभशक काम हे। खलonna對不對. तुम्हारी माता तुम्से मिलने के लिए बहुत वची रही है जाओ जाओ चलो चलो आव चलो अब शॉने क्या बात है कर दो कर दो कर दो झाल झाल क्या बात है माता यह आज कैसे वस्तर पहने है आपके आभूशन कहां है आपके मांग में सिंदूर नहीं है क्या हुआ मातेश्वरी महाराज आपके कक्ष में भी नहीं है यह यह पूरा राज महल इतना सूना क्यों हो गया है कहां है महाराज कहां है मेरे पिताश्री पताओ माता कहां है पिताश्री पत्र संसार में जो जन्म लेता है एक न एक दिन उसे संसार का त्याग भी करना पड़ता है प्राण त्याग करने के बाद जो करती धर मात्मा पुर्शों की होती है जो परमताश्री उन्हें मिलता है तुम्हारे पिता भी उसे परमताश्री को सिधार के झाल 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 कि रास्ते भर मेरा रधा भय से कांत नहां था वो मेरे सारे अप्शुकुन सारे दुस्वक्न सच होई गए अन्होनी होई गई अन्होनी होई गई मादा कि अज रखो मेरे लाद तुम तो अपने प्रिता के समान दीर और वीर फुरुश हो संसार में सभी प्राणियों को कभी ने कभी इस नश्वर शरीर को त्याग नहीं पड़ता है यह भावी अतल है तुम जैसे सत्पुरुश भावी के लिए शोप नहीं करते मेरे लाद मा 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 कितना अभागा हुआ अपने माहन पिता क्यांतिम दर्शन भी नहीं कर सका पिता जी पिता जी आपने मेरी प्रतिक्षा भी नहीं की जाने से पहले मुझे भाईया राम के हातों सौप जाते मा उन्होंने जाने से पहले मुझे आवश्य पुकारा होगा उस समय आप सब तो उनके पास थे केवल मैं ही नहीं था उन्होंने मुझे अवस्य याद किया होगा बताौ मा परांड ट्याख करते समय उनके अंतुन शच्च्च क्या थे बताउ मा घखाओं क्यांd शॉच्च वह 21 समय केवल राम को ही buddy केवल राम को ही पुकारा कि पुकारा तो क्या तो यह इसा क्या अकास्मात हो गया था यो जो नहीं पहुंच सके आप तो इनके पास होगी नहीं उन्होंने महाराणी कवशल्या के कख्ष में ही अपने प्रांट्याग दिये थे माता कवशल्या के ही कख्ष में प्रांट्याग दिये उस वक्त महिया राम और लक्षमन कहां थे वन में वन में क्यों महाराज ने स्वर्ग सिधारने से पहले उन्हें 14 वर्ष का वनवास दे दिया था वनवास भाईया राम को वनवास नए ऐसा कभी नहीं हो सकता यह दंड तो भयंकर अपरादियों को दिया जाता है पेरे राम भाईया तो सत्य धर्म और मरियादा की मूर्ती है फिर उन्हें धर्ण किस का रंदिया गया बोलो माता बोलो माता क्या दोश था उनका कि किसी का कोई दोश नहीं था भरत केवल वचन पालने की बात थी और तुम्हारे पिता ने एक सत्यनिष्ठ धर्म पराण की तरह अपने वचन को पालन करने के लिए अपने प्राण निच्छावर कर दिये वचन कांसा वचन किसे दिया था उन्होंने वचन मुझे आपको कि आपको कि वचन दिया था उन्होंने आपको यह एक लंबी कहानी है बाद में सुनना अभी तुम यात्रा से ठके हुए आये हो थोड़ा विश्राम कर लो तुम्हें बहुत सारे कर्तवेने भाने हैं अपने पिता का अंतिम संस्कार करना है अयोध्या का राजिभार सम्हालना है एक राजा को बालकों की भादी बिलखना शोभा नहीं देता यह आंसु बहानी का समय नहीं है तुम्हें अपने कर्तवी के बारे में सोचना चाहिए बिलकुल ठीक कहा आपने माता यह समय आंसु बहाने का नहीं है मुझे तो ऐसा लग रहा है जैसे राजमहल में एक बहुत बड़ा शड़ियंत रचा गया हो किसी दुश्ट ने हमारे बंच का सरवनाश करने के लिए हमारे सुख और शांती से भरे जीवन में विश गोल दिया है मेरा पहला कर्तव यह बनता है कि उस शड़ी अंतर की जड़ तक पहुंच कर उसे दंड दूद जिसने मेरे पिता की अर्थ्या किये है जिसने मेरे भाईया राम को देश निकाला दिया है जिस पापी ने हमारे बंच पर ऐसा क्रूर आगात किया है मैं उसे कभी जीवित नहीं छोड़ सकता कभी जीवित नहीं छोड़ सकता क्या तो उसे प्राण दंड देगा अवश्य चाहे वस्वयम काल ही क्यों नहों तो तुझे वो दंड मुझे देना होगा अतग को हाँ अ मुझे है मेंने ही महाराज से 2 अचंगे कि महाराज ने मुझे मुझे दो दीये थे कहा था जब जी काहे मांग लेना इधर तेरे जाने के पश्चात कौशिल्या के कहने से महाराज ने राम के राज्या अभेशीक के लिए निश्चे कर लिया महाराणी कौशिल्या ने सोचा क्यों केई का पुत्र भरत तो यहां है नहीं अवसर का लाब उठाकर अपने पुत्र को राजा क्यों ने बना दे किन्तु मैंने ऐसा नहीं होने दिया मेरे होते हुए तुझे इस राजी से कोई भी वन्चित नहीं कर सकता था मैंने महराज से अपने दोनों वर्मान लिये तेरे लिए आयोध्या का राज्य और राम के लिए चौदा वर्ष का वन्वास मैंने तुम्हारा रास्ता बिल्कुल साफ कर दिया है विचारी बंथरा ने इस काम में मेरी पूरी सहयता की उसीने ये रास्ता सुझाया उसीने मेरी आखें खोली और मैंने सारी बाते सवाल ली राम के साथ सीता और लक्षमर बिना किसी आपत्ती के बंद चले गए सारा काम बड़ी सुगमता से हो गया था किन्तु विधाता ने बीच में थोड़ी से उथल पुथल कर दी महाराज राम के विच्छों में स्वर्ग सिधार गये मैं जानती हूं पिता के स्वर्गवास से तुम्हें महान दुख हो रहा है वो तो हम सबको है महाराज तो अब लोट कर आएंगे नहीं किन्तु तुम्हें उनके वचन का पालन अवश्य करना है उनके वचना अनुसार तुम्हें इस विशाल सम्राज के एक छत्र सम्राठ हो ये निश्कंटक राश तुम्हारा है इसलिए कहती हूं अब धैर्य धरो और अपना राज्य सिंहासन सम्हालो राजन भरत किसी साधारण मनुशे का इस परिस्तिती में शोका कुल होना तो स्वाभाविक है किन्तु तुम्तो साधारण नहीं हो तुम्तो सत्य प्रग्य हो सदाचारी हो तुम्हारी बुद्धी वेदों का अनुसरण करने वाली है इस समय तुम्हें एक राजागा करते भी निभाना है कि आए तरफ ऐसे क्यों देख रहे हो मैंने जो कुछ भी किया है तुम्हार भले के लिए ही तो किया है ही तुने मेरा भल नहीं किया तुने मेरा सरवनाश कर दिया इस कुकंछ से तुने मुझे रगुकल का सब से कलंग पूरुच मतला दिया हरे पापी नी कुन श है इसлена बेयु इस अच्छा तो यह होता कि जिस दिन मेरा जन्म हुआ उसी दिन अपने हाथों से मेरा गला गोट कर मिल्यों मार दे जिससे आज मैं अपहेश की मौत तो ना मरता कि मेरे भाग्य की विडम्मना को देखो कि मुझे रगुकुल जैसा उजुभल वंज मिला वीर बराक्रमी सत्यनिष्ट और परम धर्मातमह दश्रत जैसा पिताम लोकों में बंदनिय श्रीराम जैसा भाई बिला और तुझ जैसी पापन कुल नाशनी और नीच माता के गर्ब से जन दिया गया कि इससे बड़ा परिहास तो किसी और के साथ क्या कर सकता है करी पापन परम धर्मातमा श्री राम को वन में भेजने की बात कहते हुए तुम्हारे जीवा के टुक्रे टुक्रे क्यों नहीं हो गए तुपावना के आवेग में अपने भले की बात नहीं समझ रहा है मुर्ख अपने भाग्यों को ठुक्राना चाहता है अरे मेरे भाग्यों तो उसी दिन भूट गए जिस दिन मेरे श्री राम भाईया वन को चले गए वो शरी रहाम भाईा gekommen जो तुम्हें अपनी माता से अधिक स्थेन हेखते थी उनके ईकलाते पुत्र को वनमं बेजते हुए तुम्हारे आत्मा नहीं किया तुम्हारा रोधाय घंड घंड नहीं हो गया ऐसा कुरूर वर्दान मांगते हुए तुम्हारे मुझेठे क्यों पुत्र को बड़ा पनाने का लोब होता है लोब ही तो पाप की जड़ है लोब मलुश्य को तेरी तरह अंधा कर देता है जिसे पाप और पुल्ण में कोई भेता ही दिखाई देता है अरे श्री राम से मनुश्य तो क्या पशु पक्षी भी प्यार करते हैं लेकिन तू तू उनसे भी करें वे निकलिजिस प्योंने घर से निकाल दिया तू नारी नहीं माना थासी गिरी कोई राक्षची है राक्षचीजी मैंने जो कुछ भी किया तेरे लिए किया है तू माँं हूँ पर तेरी माँं हूँ कि आज के बाद तू मेरी माता नहीं कि मुझे जन जनमांतर तक नर्क में रहना स्वीकार है लेकिन तुझे अपनी माता कहना स्वीकार नहीं यदि मेरी आवाज इस लोग से परलोग तक पहुंचती हो तो पिताश्री आप भी सुन ले कि आज आज आपके इस अभागे बेटे भरत में कहकाई का त्याग कर दिया है और पिताश्री आप मुझे आशिरवाद दें कि आपकी इच्छा नुसार श्री राम को वन से लाकर आयोध्या के राज सिंगासन पर बिठा सको महारानी कह गई यदि तुम स्त्रीन होती तो तुम्हारे इस दुष्ट कर्म के लिए मैं आज अपने इन हाथों से तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर देता है पाप की ऐसी जीवन्त मुर्ति को जीवत रहना देना भी पाप परंतु ऐसा करने से कहीं मेरे राम भीया मेरा परित्याग न कर दे इसलिए बिश्वी लेकिन आज के बाद आज के बाद बैटुम्हारा यह कलंकित मूद कभी नहीं देखोगा यह कभी नहीं देखोगा यह बेटी और इस कख्ष में जहां मेरा बच्पन मेरे पिताजी की यह को तन ही यह हम्हाँ कर्दक्स कुपर इस कख्ष में भी वापस कभी नहीं आवगा सछी अ कर में आज स्कुपश्य है प्रशचमे भी वापस कभी नहीं आवगा सुनध नहीं तादव hipp ca मुझे इप्षेवा करदे मेरे लाए मंगल भावन अमंगल हारी रभ हो सुदशरत अजिर भिहारी सीता राम चरित अति भावन मधुर सरस अरुपती मन भावन पुनि पुनि कितने हो सुने सुनाए कि यगी प्यास बुझत न बुझाए कि यगी प्यास बुझत कि यगी वी पुझत कि यगी प्यास बुझत वावन था बुझत सीता रामचरित हतिपावन बदुर सरस अरुखती मनभावन पुने पुने कितने हो सुने सुनाए ये की प्यास मुझत न बुचाए आरियो सुमंत्र भरत आ गया है इसलिए महराज के शरीर को तेल से बाहर निकाल कर अंतिम यात्रा के लिए उचित रूप से सजा दिया जाए अच्छा हुआ कि कुमार सीधा माता के कक्ष में गया अन्यथा ये करुणा जनक दृष्ष उससे सहन नहीं होता आप तैयारी कीजिए मैं भरत को जाकर समालता हूँ जो आग ये गुर्देख मैं तुम्हें जीवित नहीं चोड़ूगा तुम्हेरा अंकर के रहूँगा रोग चाओ शाओ शात्रीया कभी इस तरी पर हाथ नहीं उठादें मुझे छोड़ दो भाईया आप नहीं जानते यही इस अनर्थ की जड़ है मुझे सब बातों का पदा चल चुका है यही है इसी के कारण आज गवश की सारी सुक शांतिका नाश हो गया है इसी के कारण हमारे पिता नहीं रहे शिरी राम और सिता भावी वनों में मारे मारे करना चाहता हूं तो क्या करते हैं विवश के पश्याद भाईया राम हमारा परित्याद कर देगी बड़ी से बड़ी उत्तेजनामी भी वह में धरम की मरियादा चोड़नी की आक्या कभी नहीं देंगी तो क्या इसे ऐसे ही छोड़ दे शत्रुक श्री राम ये अब हमारे कि शाथ रुक लिए कि माता को शल्या को मैं क्या मू दिखाऊंगा उनसे क्या कहूंगा उन्हें कैसे समझाऊंगा कि मैं दिद कि मैं मिर्दोश हूँ दिखाऊंगा कमारे यारी युर उनसे की बने इसे बस्ति आके विए कि मैं मा मा मैं हूँ भरत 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 तु आ गया पुतर मैं तेरा ही रास्ता देख रही थी यह मेरी बात कोई नहीं मानता मुझे मेरे राम के पास कोई नहीं ले जाता अब तु तो राजा बनके आई ना मैं प्रात्ना करती हूँ अपनी सेना को आग्या देते जहां राम को छोड़ाए उसे बन में उसके माता को भी छोड़ाए मा अगर आप भी राम के पास बन में चली जाएगी तो यह भरत किसकी गोल में बैटकर रोएगा मा क्या केवल राम ही आपका पुत्र है नहीं भरत भरत नहीं मैं तो इसलिए आपके पास आया था कि आप अपने स्नेर का हाथ मेरे सिर पर रखेंगी मेरी गायल आत्मा को अपने आचल की चाया में शरण्ड देंगी परंतु मेरे भाग्या में मा का प्याका भुवभत नहीं मेरे पाप का यही धंड है माता मेरा एक ही पाप है कि मैंने कहकेई की कोक से जनम लिया बरं तु इसकी लिए वो विधाता दोशी है, मैं नहीं विधाता ने इस संसार में कहकेई क्रूर नारी को जन मेरे जैसा कुल का कलंग पैदा ही ना होता नहीं भरत नहीं माता राम भाया के बंद में जाने से अधिक पीड़ा तो मुझे इस बात की हो रही है कि आज आपको भी अपने भरत पर संदे हो गया मैं आपको कैसे विश्वास दिलाओं मातेश्वरी मैं भगवान की शपत लेकर कहता हूं कि जो कुछ भी हुआ है यदि उसमें मेरी लेश मात्र भी सहमत ही रही है तो मेरा सारा ग्या है गुरू की दीवी सारी विद्या इसी समय नर्ष्ट हो जाए और संसार के समस्पापियो के समस्पापों का दर्ड केवल मुझे मिले मां आप तो ममता की मूर्ती है मां मुझे पूरा भरोसा था कि भले मेरे राम भाया मुझ पर संदेह कर जाए परहल तु आप मुझ पर कभी संदेह नहीं करेंगी मां बच्पन से बच्पन से मैंने आप ही की गोद में अधिक्स नहीं पाया है और आज अगर उसी गोद में मेरे लिए स्थान नहीं है तो ऐसे जीने से तो अच्छा है कि मुझे मुझे मुरुत्यू आ जाए नहीं ऐसे बातों से तुम मुझे और दुखिन मत कर वेते हैं एक बेटा तो बन में चला गया और दूसरा इस प्रकर धर छोड कर मरने के बाद करेगा तो बेचर इमा किससे सारा मांगेगी मैं तो तेरे हाने से समझी थी कि मेरे पास मेरा राम आ गया है मेरे बातों का यह अर्थ कता भी नहीं था मेरे लाल कि मैं तुछ पर संदे करूँ पर तुम मा के आत्मा सदा दुखी पुत्र के और ही जाएगी पिता के आग्या से राज संभा लेगा, तो मा का हिर्दे बन वासी पुत्र के लिए ही तडबेगा ना, यह सिल्वे में तेरी आले के प्रतिक शक्र नहीं थी, मेरा राम, मेरा राम तो मुझे बन में अपने साथ नहीं ले गया, तो मेरी हां के हावश्य माने का, और मुझे बन भेज़ देगा, मुझे, मुझे बन भेज़ देना, मेरे लाल, मुझे बन भेज़ देना, कि मैं आपको बन में नहीं भीजूगा मां परन तु बन में जाने वाले को आपके द्वार पर जरूर लियाऊंगा नहीं ए ऐसे सपने ऐसे सपने मुझे मत दिखा भरत मुझे मत दिखा इस सपने को सच करना ही तो अब मेरा कर्तव यह मां मैं पूछता हूँ आपने उने जाने की आग्या कैसे थी अपने अधिकार से उने रोका क्यों नहीं कैसे रोकती वह तो बड़े क्यानियों के भांती मुझे नारी धर्म का अपदे सुना कर अपनी पिता की आग्या पारन करने चला गया लेश मात्र दुख और विशात नह दोड़ दिये जैसे कोई अपने पुराने वस्रत्याग कर देते हैं सिता अपने पतिवरा धर्म पालन करने उसके साथ चली गई लक्षमर को राम ने बहुत रोका परिंत वो नहीं रोका सब ने सब ने अपने अपने धर्म का पालन किया और मेरा वजन रुदे दे को तो दो पुत्र गए बहु गई तो उन्हे साथ जाते देखर भी मेरे प्राण उनके साथ नहीं कए नहीं कए पुत्रस ने का धर्म तो महाराज ने पालन किया महाराज ने जब तक चिये उसके साथ चिये वो गया तो अपने प्राण भी त्याग दिये अपने प्राण भी त्याग दिये मुझे ऐसे महान पिता मिले ऐसा भाई मिला फिर तेरे जैसी महा की कोक से जनम क्यों नहीं मिला कहके सुथ होने का कलंग क्यों लग ले दिया यदि आज आप मेरी जननी होती तो मुझे ऐसा कलंग कदा पी न लगता जनम मरन अपने इच्छा कर दोछ अगारी तो इसे कंभा की कहते हैं हम सब उसे भागय क्या हाथों की कड़ पुतलिय बंकर नाचते हैं को कही ने चो कुछ किया वह हमारे भाग़े नहीं कर आया उसमिन शारी की कोई दोश नहीं है माता आप जैसी उदारता इस जगत में कहां मिलेगी परंतु परंतु सारा संसार तो मुझी को इस अनर्च की जड़ काएगा काएगा बहुत में राजा बनने की लिए कैसा शड़यंत्र रचा पर सकता है इसीस अक्षि मैं सिछार को दूम गी सुर्य को किसी की आवस्चा नहीं होती ही तो उसका प्रकाशी उसका प्रमान है इसी तरह भरत तुम धर्म के आउतार हो जैसे सूर्य में अंधकार नहीं हो सकता तुम्हारा कर्म कभी धर्म विरुद्ध नहीं हो सकता तुम जो करोगे वही धर्म का प्रमान है गुरुदे गुरुदे आप मेरी रक्षा कीजे गुरुदे गुरुदेव आप मेरी रक्षा कीजिए गुरुदेव गुरुदेव इस विशम स्थिती में अधर्म और अपयश से केवल आप ही मुझे बचा सकते हैं इस समय पिताश्री की मुरुत्यू और भाई के वियोग जनित शोक के कारण मेरी पुद्धी कुंठित हो चुकी है इसल तुम्हारे आगमन की सूचना पाकर हम तुमसे यही कहने आये हैं कि यह समय शोक करने का नहीं है तुम्हारे महान पिता की जीव-ात्मा इस समय प्रतिक्षा कर रही होगी कि मेरा पुत्र आएगा और मेरा अंतिम संस्कार करके मुझे मुझे मृत शरीर के बन्दन से मुत्त करेगा कि तुम्हारे ही लिए उनका शरीर तैल की नौका में सुरक्षित करके रखा है कि तुम्हें एक धैर्यवान पुरुष की तरह उनका अंतिम संस्कार करना चाहिए चलो वच अपने पिता के अंतिम दर्शन करो और उन्हें प्रणाम करो अंतेश्टी की व्यवस्था करो चलो महाराय दशकी जे जे जेकार नहीं है पद की जे जेकार नहीं इस तन की तन से जो सत कर्म किये हैं जे जेकार है उन कर्मन की जैसे रन से जीत के जोधा अपने घर को जाते हैं ऐसे विजयी राजा पर सब श्रद्धा सुमन चड़ाते हैं ऐसे विजयी राजा पर सब श्रद्धा सुमन चड़ाते हैं दाल पने में पिता पुत्र को कांधे ले दुलरावे हो कांधा देकर उस तुलार का बेटा मोल चुकावे हो कांधा देकर उस तुलार का बेटा मोल चुकावे हो रहे पिता को धान पुत्र पर कोई आँच न आवे हो सबसे पहले पुत्र पिता के तन में आँच लगावे हो सबसे पहले पुत्र पिता के तन में आँच लगावे हो माती की यह काया जब मर घट में जलने आवे हो राजा हो या रंक सभी की एक दसा हो जावे हो राजा हो या रंक सभी की एक दसा हो जावे हो राजा हो जीने वाला जाने वाले की सुधियां दोहरवे हो जो हो जितना निकट उसे उतना ही मोह तुलावे हो जो हो जितना निकट उसे उतना ही मोह तुलावे हो भरत इन अस्थियों से मोह कैसा ये तुम्हारे पिता नहीं है वो महात्मा तो इस समय अपने कर्मा नुसार परलोक में बैठे होंगे जीवात्मा को पांच तत्वों से बना हुआ ये शरीर इसलिए प्रदान किया जाता है कि वो अपने जीवन में इसके द्वारा अपने कर्तव्य और धर्म का पालन करे प्राणी के चले जाने पर इस पार्थिव शरीर के पांचों तत्व अगनी वायू आकाश जल और धर्ती मा को वापस दे दिये जाते हैं कि अता इन अस्थियों को सर्यू के पवित्र जल को सौंप दो कि सब के लिए यही विधान है कुमार आज जो तुम अपने पिता के लिए कर रहे हो एक दिन तुम्हारा बेटा तुम्हारे लिए भी यही करेगा कि मोह को त्याग दो कि तुम्हारा आगे का कर्तव्य तुम्हारी प्रतिक्षा कर रहा ह। कुमार भरत अब इन्हें शर्यू नदी के अर्पन कर दो बहते जल की धार में जो डारों बह जाएं जसकी रत सत कर्म ही या जग में रह जाएं कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ कुरुदेज आपके आग्यानुसार हम राज्यसभा में उपस्तित हो गए है कहिए हमारे लिए क्या आग्या है वद्सभरत तुम्हारे पिता धर्म का अच्रन करते हुए अपने वचन का पालन कर ये धनधान यसे समरुद्द राज्यत तुम्हें देकर स्वयम स्वर्क सिधार गया है तुम्हारे जैश्ट प्राता श्री राम चंद्र जी एक महात्मा की तरह अपने पिता का वचन पूरा करने के लिए वन में चले गये हैं तुम्हारे पिता और जैश्ट प्राता दोनों नहीं ये अकंटक राज्य तुम्हें प्रदान किया है अब तुम्हारा ये करतव्य है कि सूर्य वंशियों का ये राज सिहासन तुम ग्रहन करो और अपने प्रजा की रक्षा करो ये आपके आग्या है गुरुदेव यही इस समय तुम्हारा करतव्य है भरत मंद्री मंदल की क्या संवती है जो राज राजा के बिना होता है वो प्रदेश और उस राज की प्रजा दोनों ही सुरक्षित नहीं होते हैं शत्रु ऐसे समय का लाब उटाकर उस प्रदेश पर आखमन करके उसे उजार सकते हैं इसलिए रगवन्शियों के साम राज को समालने के लिए इस समय के वल आप ही हैं जो राजा बनने के योग्ये है यदपी आप जेष्ट नहीं है परंतु बड़े भाई के अनुपस्तित और पिता की आग्या के पालन करने के लिए इस राज का समालना न्याय संगत है राजा बनने के लिए तीन बातों की अवश्यक्ता होती है गुरू का अशिरवाद मंत्रियों साथियों का सहयोग प्रजा जनकस्नेयों और विश्वास आज मुझे ये तीनों प्राप्त हो परंतु मेरे मन में एक शंका है राज सिंगासन पर बैठने से पहले आप सब उस शंका का समाधान कर दे तो अच्छा है क्या शंका है आपको राज कुमार भरत कुछ दिन पहले मेरे स्वर्गवासी पिताश्री महराज दशरत ने ऐसी एक सभा आयूजीत की थी जिसमें वी है उस भरी सभा में महराज दशरत ने अपने पूत्र श्री गान को राज्याभार सुंप्रे का प्रस्थाव रखा थह कि और आप सब ने एक साथ एक आवाज में श्री गॉन के पक्ष में अपना मत दिया था क्यों मैं बैद पूशता हूं क्यों क्यों कि राम जैसा राजा किसी देश को बड़े भागी से मिलता है बिल्कुल ठीक कहा फिर आपका मत लेने के बाद राजा ने अपनी एक राणी के कहने पर सर्वसम्मती से दी गए जन्मत को ठोकर मार कर आपके प्यारे श्री राम को घर से निकाल कर वन में भेज़ दिया और अपनी एक चहेती राणी के पुत्र को राजा बनाने का निर्णए ले दिया अत्ब आप मेंसे कोई उठा था ये पूछने के लिए कि हमारे मत का क्या हुआ क्या आप मेंसे किसी ने राजा के इस अन्याय की विरुदों से ललकारा क्या आप मेंसे किसी ने विद्रों के आवाज उठाई मत का अधिकार होना अच्छी बात है पर उन्तु जो उस अधिकार की रक्षा नहीं कर सकते उस अधिकार के लिए लड़ना नहीं जानते उनका यही हाल होगा महलों के शड़ियंत्र से उन पर इसी तरह राजा थोब दिये जाएंगे जैसे आज आज आप पर मैं थोब दिया जा रहा हूँ क्या आप चाहते हैं कि इतियास में ऐसा ही होता रहे तो फिर उठिये उठिये और उठाइए वो राज मुगत और राज्याभिशेक वो पवित्र सामगरी और चलिए मेरे साथ वन में ताकि जिसका याधिकार है उसका राज्याभिशेक वहीं वन में करके उसे अपना राजा बनाकर अपनी आध्या वापस लेहाएं परन्तु क्या श्री राम ये बात सिकार करेंगे क्यों नहीं करेंगे ये मेरी प्रतिज्या है कि यदि वो ना आए तो मैं भी राजा का नहीं उनकी तरह एक वनवासी का चीवन बिताऊंगा आप लोगों ने कैसे सोच लिया कि जिन महराज दश्रत ने अपने वचन के लिए अपने प्राण दे दिये जिस्री राम ने पिता के अपने मुख से ना कहने पर भी पिता के वचन की आन रखने के लिए एक भरापूरा सामरा जतिनके की तरह छोड़कर वन का रास्ता ले दिया उनी दश्रत का पुत्र होकर उस्ष्री राम का छोटा भाई होकर यह भरत ही ऐसा नीश निकलेगा जो अपने बड़े भाई का राज हड़कर जाएगा राज्य पर केवल बड़े का ही अधिकार है श्री राम मुझ से अवस्था में बड़े और गुणों में भी श्रेश्ट है केवल वही इस राज्य के अधिकारी है जो वस्तु अपनी नहीं उसे लेना पाप है मैं गुरु जोने से प्रार्थना करता हूँ मुझे ये पाप करने की आग्या न दे जिससे मैं रगुकुल का एक कलंग कहला हूँ वैसे वैसे कलंग तो मुझे मेरी माता ने लगा ही दिया है लेकिन लेकिन आप लोग तो मुझे पर दया कीजिए मैं इस राज्य सभा के बीच खड़ा होकर खोशना करता हूँ आयोध्या के राजा केवल राम है वो इस वक जहां भी है उसी दिशा में मैं उन्हें शच्च्च्च प्रणां करता हूँ और इसी समय उनके पास जाने का प्रण करता हूँ आप सब भी मेरे साथ चलने की क्रिपा करें गुरुजन मेरा यह संकल्प सफल हो यही आशिरवाद प्रणां करें धन्या तुम धन्या हो भरत तुम सच मुझ धर्म का अवतार हो तुम्हारे कई पूरवज राजा प्रतापी और पुन्यात्मा हो चुके हैं किन्तु धर्म के सामने इतने विशाल सामरा जो को तुछ समझने वाला तुम जैसा महात्मा आज तक कोई नहीं हुआ तुम बिला जाओ के राजा हो भरत तुम धन्य हो तुम्हारी सदा जय हो सदा जय हो तो ने बड़े कठीम कारे का बिड़ा उठाया है भरत राम बड़ा द्रिड संकल्प है उसके निर्णय को बदलना बड़ा कठीम का इसी लिए तो आपका मेरे साथ चलना आवश्चक है मां वो मेरी अनुनाय विनया को ठुकरा सकते हैं मुझे राज नीती धरम नीती के बातों में उल्जा सकते हैं भरं तो आपकी आज्या को नहीं टाल सकते यदि आप आज्या करेंगी तो उन्हें आना ही पड़ेगा मां आप मेरे साथ चलिए अच्छा चलिए कदाजी तेरे पुर्शाद से ही अउध्या का भाग बदल जाए अवश्य बदल जाएगा मां अवश्य बदल जाएगा भया और भाभी निश्य ही लाटाएंगे मैं मैं उनके राज्याभिशेग के सामगरी साथ ले जा रहा हूं वहीं वन में गुरुदे कि ताहरी करो मैं बाकी व्यवस्ता देंता हूं कि अच्छा मेरे बात तो सुन ले भरत इस तरह मूर कर मचा कहीं है महरानी कहीं क्या कहना चाहती है मैं भी तुम्हारे साथ वन में चलना चाहती हूं क्यों कि चाओदा वर्ष का देश निकाला क्या कम है और बढ़ाना चाहती है भरत भरत परशराम की तरह तुभी अपनी मा का सर काटकर भीग दें कि तो लज्जय से और दर्दी में मतगार तो फिर वन में तुम्हारा क्या काम है सबसे बड़ी पापन मैं हूं यह सारा सर्वनाश मेरे ही कारण हुआ है यह आग जुम्हें लगाई है अपने पश्चत आपके आसमों से मुझे शीतल करने दे तुम सब जिस लक्षी के लिए बनने चा रहे हो मुझे लिए अपनी सह बांगने बना लो वो अधिकार अब तुम खो चुकी है मा का अधिकार उससे कोई नहीं चिन सकता अब भरत यह मत भूल कही कही राम की मा है मा पुत्र को दंड भी दे सकती है और उस पर ममता का हाथ फिरने का अधिकार भी रखती है कई-कई बहन आवश्य जाएगी अरन तुमा यह मेरी आज्या है और मुझे विश्वास है राम के भी यही आज्या होगी जो आज्या मा अज्या मेरी पास तो क्यमा मांगने के लिए भी शब्द नहीं है मैं तो अपने मृत्यों की प्रासना कर रही हूँ ना दर्दी माता स्थान देने को तयार है ना अगनी देव ही मुझ पापनी को सिखा करना चाहते है कदाचित मेरा राम ही मझे क्षिमा करते है मुझे अपने साथ ले चलो दीदी अपने साथ ले चलो हरी पकली वो तो तुझे दोशी ही नहीं मागता देख लेना उसके समय में कोई अंतर नहीं आया होगा नहीं मैं उसके सामने क्या मुझ लेके जोंगी मैं उसे अपना मुझे दिखा सकती आप ही मेरी और से उसे कह देना हो सके तब मुझ पाप इनको शमा कर दे नहीं बैन इसमें तुम्हारा कोई दोश नहीं है हम सब नियती और काल के आधिन उन्हें जो करना होता है उसे और हमारी बुद्धी फेर देते हैं देदी चलने की तयारी कर देदी मंगल भावन अमंगल हारी रग हो सुधशरत अजिर भिहारी सीताराम चरित थति बावन मजुर सरस अरुपती मन भावन पुनि पुनि कितने वो सुने सुनाए कि यकी प्यास बुझत न बुझाए सुनाए स्ट्ट सुनाए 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 उम सुनाए कर दो कर दो कर दो अती मन भावन पुने पुने कितने हो सुने सुनाए यकी प्यास बुझत न बुचाए कि अज राज्य सभा में घोशेद कर दिया है कि वो अजोध्या के राजसिंहासन पर नहीं बैठेंगे उस पर केवर बड़े भाई का अधिकार है अपने स्वामी के इस धर्माचरण और उनके त्याग पर आज मेरा मस्तख गरुसे उचा हो गया है कि आज में तुम्हें अपना मुझ दिखाने योग के हुई कि पुर्मिला इतने दिनों तक इस कलंग का बोच लिए मैं इसलिए तेरे सामने नहीं आई सुर्ण आरे वन जा रहे हैं हां बड़े भावी और लक्ष्मिन भाईया को लाने अच्छा हां सब जाएंगे कि सब जायेंगे तो सब जायेंगे और अपने राजा को मनाकर लोटा लाने के लिए सात चाहती है कि आरे ने नगर में खोशना भी कता है कि जो जाना साथ चल सकता है कि सबस्थ हां हम भी हां पगले हम भी आप साथ जाकर क्या करेंगी हम वन में कोई भ्रमन के लिए नहीं जा रहे हैं राम भाइया को वापस लाने जा रहे हैं मैं अपने लिए नहीं कह रहे ही नाथ पूर्मिला की मौन व्यथा को देखकर रिदे कांप जाता है यदि आप उसे केवल एक बार लक्षमन भाइया के कि दर्शन करा देंगे तौन एक बार दर्शन की बात कर रही हो देवी तौन यहें साथ ला रहा हूं क्या आप लोगों को मेरे लिख्रकी शॉफलता में कोई संदेश है नहीं स्वामी नहीं हमतो क्या सारी अयोद्याया आपकी सफलता के लिए प्रभू chesson तो बस उर्विला से कह दो अपने पती के स्वागत की तैयारी करें अब विरहा के दिन समाप्त हो गया है अब श्रीरान के राज्या भीशेक का उत्सव मनाने की तैयारी करो उस समय हम उनके साथ तमसा नदी तक साथ गए थे तब वो हमारे साथ छल करके हमें सोता हुआ छोड़कर चले गए थे अब हम राजकुमार भरत के साथ जाए रहे हैं अब कहां जाएंगे वो अब हम उनको और राजकुमार लक्षमन और रानी सीता को साथ लेकर ही लोटेंग हाँ तब तक हम तुम्रे लिए सवामन बतासे के परसाथ तयार रखेंगे हाँ तू बतासे के परसाथ तयार रख हम अवज से लेकर लोटेंगे उनको अरे सुना शीरी राम चंदर जी को लेने के लिए भरत सेना लेकर वन को जा रहे हैं हमने भी सुना है बापू बापू रा जाकर उनके चड़नों में शीष न वाना अरे उनके तो दर्शन से भी पुन्य होता है रे बापू भावी राजकुमारों के साथ राजमाता हैं मंत्री गुरुदेव सेनाएं सब जा रहे हैं उनके लिए रास्ता ठीक करने के लिए कारीगर यांतरिक शिल्पी पेव काटने वाले सब दल बना कर जा रहे हैं मुझे भी उस दल के साथ जाने की आग्यों यह तो सबसे पहले तुम्हें राम जी के दर्सन होंगे न हाँ अरे बिट्वया हम से तो चला नहीं जाता नहीं तो तुम्हारे साथ हमों वह से चलते मुझे जाता नहीं जाता नहीं जाता है अपने राजा को मनाने भरत चलारे अपने राजा को मनाने राजा को मनाने राजा को मनाने राजा को मनाने भागत चलारे प्रभू दर्शन पाने कि राम दरश की पुरह भिलाशा बोले नयन प्रेम की भाशा कि राम साती चल भरत पपियरा स्वाती बूंद बिन त्रिप्त नजियरा वियोगी चलारे जी की जरन मिटाने अवधराम को अरपन करने ब्रभुता प्रभु चर्णों में धरने राज दिलक के साज सजा के माताए चली संग प्रजा के राजा का अधिकार राजा को लोटाने भरत चलारे अपने भईया को मनाने राजा को मनाने भईया को मनाने भरत चलारे अपने राजा को मनाने का कहो हाँ जोध्या के राजा भरत बहुत बड़ी सेना लेके चले चले आ रहे हैं अरे ठीक से पता तो लगाए हो ना हाँ राजा जी बहुत बड़ी सेना है हाथी घोडा रत आगे सूर पता का फैरा रहे हैं भरत वनमस सेना लेके कौन विचार से आ रहे हैं विचारत साफ है राजन कहीं के बिटवा है ना माथा चलाए दियो हुई कहीं राम जी राज का अधिकार न मांगे आ जाए इस समय वह अकेले हैं राम लखन दूनों भाइन का जंगल में मारे के आपन इसकंटक राज करेंगे अरे हमरे होते हुए राम जी की ओर कोई तिर्ची नजर से भी देखे तो उकर आख निकाल देंगे हम हम उनिशाद है निशाद हाथी घोड़ा पे बैठके आए वालन को ठठरियों नसीब ना होई भरता रोकर सेना के लिए सिंगेरपूर को हम यंपूर बना देंगे राजन उनकर यतनी बड़ी बेसाल जिना के आगे हमार मुठी बर जोद्र कहां तक तक कर ले सकत हो अरे चप कायर कहीं का ऐसने जान प्यारी है तो चूड़ी पहन के घरमा बैठ जा अरे सामना नहीं कर सकेंगे तो अपने राम जी के लिए मरमिट तो सकेंगे हम निशादो कि लाश पर ही पहे रखकर भरत गंगा पार करेगा जाओ बजा दो युद्ध का नगारा मेरे प्यारे योधाओ आज किरपा निधान श्री राम जी के नाम पे मरमिटे की घड़ी आई है जानत हो क्यों हमरे प्रभु जी तो अजुध्या का राजपाठ एक के छनमा भरत लाल का दान कहीं दिये रहे पर आज उह राजा भरत आपन पूरी सेना लाई के निकर पड़ा है हमरे श्री राम जी और भाईय लक्ष्मन जी का वनमा घेर के मारे के बदे उह समझे होई है कि उह वनमा अकेले हैं अरे उह कहकई का बिटवाई नहीं जानत है कि राम के नाम पे प्रान बलिदान करे वालन से इभूमी भरी पड़ी है आज बहुत बड़ी परीक्षा की घड़ी आई है आज बहुत बड़ी सक्ति से लोहा लेका है हम गंगा मैया की सावगंद उठाए के कहत हैं कि हमरे जीते जी राम जी का सत्रू गंगा पार लाई काई सकेगा गंगा के सारे घाट को गेर लेओ जंगल की जारियों में धनश्वान और खड़क उठाकर मोर्चा जमाई लेओ गंगा मैया की धवलदारा रक्त से लाल कर देंगे बरत की सेना के रंड़ मुझण आज गंगा में बहेंगे वीरो याद रखना युद्ध में मरना और वो गंगा जी के तटपर और वो भी प्रभू श्री राम जी की रक्षा में हरे जीतेंगे तो श्री राम जी की सेवा करेंगे और मरेंगे तो सीधे मोक्ष मिलेगा किन्तु भरत तो क्या स्वैम काल भी राम जी की और आगे बढ़ा तो काल के लिए भी हम निशाद काल बन जाएंगे हाँ हाँ हम काल के लिए काल बन जाएंगे हमरे जीते जी भरत गंगा पार नहीं जा सका था है तो सब बोलो शिरी राम चंद्र की राम चंद्र की निशाद योधाओ आगे वड़ो ठहरो राजन ठहरो जोश में मतवाले होकर कूच कर जाओगे हाँ ही हमसे भूल हो गई कारण समय कम है परंतो विना विचारे कारे में पस्ताना भी पड़ता है हमारा शगुन आपकी विचार से विरोध मी कह रहा है पहले भरत से मिल लिए जान लिए उनके मन का भाव क्या है हमारे विचार से युद्ध की नौबत ना आई आप कई विचार है तो हम उसी अनुसार कारी करेंगे युद्धमा तो कभी कौनों का भला हुआ ही नहीं युद्धाओ तुम सब जाकर गंगा के घाटों में डट जाना और जाडियों में छिपे रहना हम जाए के भरत जी से भेट करेंगे भेट जान लेंगे उनका भाव मित्रता का है या शत्रूता का बहर और प्रेम छिपाए नहीं छिपताएं हमार संकेत होने पर ही घात करना सम युद्धाउ कुम लोग सावधान रहना कहीं राम का मित्र समझ कर पीछे से कस्मात वार न कर दें आप चिंता जिन करो राजा जी अगर किसी ने आप पर आग भी उठाई तो हम आखों निकाल देंगे कुमार यह शर्णवीर पूर यहां के राजा निशात राजगो है वो श्री राम के परमपत है पर श्री राम उन्हें अपना मित्र और सखा मानते हैं क्या कि श्री राम उन्हें अपना मित्र मानते हैं तब तो तब तो वो मेरे लिए भाईया राम के समान है आर्य सुमंद्र मुझे उनकी शीवर दर्शन कराईए अजोध्या के राजा भरत कुमार को निशात गुहु का जुहार राजा हमार जुहार लो वो स्वेम आज़े कि मैं आपकी शरूब करता हूं अजोध्या के राजा आप भी का गए रहे हो भाईया आपको रदय से लगाते हैं आप मुझे अपने गले से लगा लीजिए मुझे ऐसा ही लगिए का चैसे मेरे राम भाईया ने मुझे स्पर्श किया हूँ आप मुझे इस योग यह नहीं मानते ना ठीक है पर पापो का यही दंट है हम नहीं नहीं महर भईया हम से भूल होए गई हम तुम्हारा पराधी हैं भरत भीया हमरे मन में जाने का का विचार उठत रहे तो हो इस बापी है हम पापी हैं अरे स्री राम के भाई के लिए हमरे बन में कैसन विचार उठत रहे हम बहुत बड़े पापी हम रहे हम से पाप हो गया हमका अक्समा कर दियो भाईया हम आपका चाने नहीं आप तो सच मुछ राम है के दूसर रूप है बिल्कुल वही राम भाईया जैसास नहीं है आपके रहे हैं शत्रुप्द इनके चरंच हो यही राम भाईया से कह के हम एक शमा दिला सकते हैं और नहीं कुमार नहीं जोहार मंत्री जी श्री राम जी सचे कहत रहे की अवार भलत बहुत महान है था मूझे यादक आप क을 मैंने इसे बाते हो गरत रहे हैं अखना के जिए गास के बिछाने के हाधि भाईया गास के बिछोने पर स्फो देखोंड जिजोन वह वरिक्ष्ऩ नीचे घाजरा है ना उसी पर भाईया रहा और मैह सिता पूरी रात सो है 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 थाा है भाइन भाइनियोस वह था सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब कि भाईया और भाभी सूखी घास पर स्वेट हां कुमार जी हमार प्रभु श्री राम ही यहीं सोय हुए थे हमार भी छवनाओं नहीं लियें और हमार परोसा हुआ भोजनों नहीं खाएं कंद मूल खाएं और गंगा जी का जल पी के अपन पेट भर लिया और दूसरे ही दिन नंगे पैर ही चित्रकूठ की ओर चल दिये हैं हाए रहे अभागे भरत भाईया सूखी घास पर पड़े रहे और तू महलों के रेश्मी बिच्छोनों पर सोता रहा आर्या सुमंत्र यहां से मैं भी पैदल नंगे पाउ चुत्रकूठ तक जाओंगा जब तक भाईया के दर्शन नहीं हो जाते अन्न ग्रहन नहीं करूंगा स्वामी कंद मूल खाए और सेवक राजभोग खाए धिकार है ऐसे सेवक पर धिकार है वाह भरत वाह तीरे जैसा राम भक्त इस अंसार में दूसरा नहीं होगा हमने भरत जैसे महात्मा पर बेर्थी संदेख किया ऐसा परमत्यागी महात्मा इस धर्ति पर युगों युगों में जनम लेता है इतना विशाल सामराज तिनके के समान त्याग दिया विदी के खेल निराले हैं कैकेई जैसी विशेली बेल पर अम्रिज जैसा फल कैसे पैदा हुआ कैकेई के तो कलंक लगना ही था जो उसने कुबड़ी के बहकावे में आकर के इतने बड़े अनर्थ का कारण बन गई नहीं जाने विधाता ने कौन से अपनी स्वार सिद्धी के लिए कैके इसलिए तो कहा गया है जहीं विधिदार उन दुख देहीं ताकि मति पहले हर लेंगी अब कितना पस्ता रही है विजारी तंगा तीर पावरी त्यागी नंगे पाव चलारे बैरागी सिद्भध जाम उचित असमोरा सब दे सेवक धरम कटोरा पुन्य प्रयाग ही कित प्रनामा पहुंचे उभर दाज के धामा जो कुछ भी हुआ उसमें तुम्हारा कोई दोश नहीं सब विधी का खेल है तुम अपने मन से गलानी को निकाल दो बेरे कारण इतना बड़ा अनर्थ हो उसकी गलानी मन से कैसे जा सकती है मुनिवर आयोध्य के राजवंश पर ऐसी विपत्ती का समय पहले कभी नहीं आया विपत्ती के समय ही किसी जाती या वंश की सभ्यता और संस्कृति की परीक्षा होती है भरत तुम दोनों भाईयों के त्याग ने इन विपत्ती के दर्शनों को रगुकुल की कीर्ती का अफसर बना दिया है है महरशी भरद्वाज आप मुझे आशिरवाद दीजिए भाईया राम मेरे रेद्रय के भाव को पहचाने और मेरा ये प्रहा सफल हो जिंता ना करो वत्स जो कुछ भी होगा उसी में जगत का कल्यान निहित है दर्शिष्ट की पूजा वंदना समाप्त हुई हम उनके दर्शनों को जाना चाहते हैं आज मैंने बहुत बिचित्र सा स्वपना देखा है क्या सिते मैंने देखा जैसे भरत जी समाच सहित यहां आये थे सबके मुख मलीन और मन दुखी लग रहे थे यह सब्म तो शुब नहीं दिखाए देता मुझे भरत की चिंता है वो हमारे विरह में रोगी भी हो सकता है भावी मैं जंगल से लकड़ी लेकर आता हूं लक्षमन शेगर वापस आना हमको चिंतित हैं सीता ने एक दोस्वपन देखा है कैसा सवपन भावी यही कि भरत दुखी है उसे कहे का दुख उसका तब तक राज अभिशेख हो गया होगा राजा बनकर आनंद से रह रहा होगा तो मुझे नहीं जानते लक्षमन वो मुझे इतना अधिक स्नेह करता है कि उस पगले ने राज्या भिशेख भी रो रोकर कराया होगा माता और पिताची की आग्या से विवश होकर भाईया आप सब को अपने जैसा सीधा और सरल समस्ते हैं यह लक्षमन बच्पन से भरत से लड़ाई करता रहता है उन दोनों में आपके स्नेह के लिए स्पड़ता है ना कि क्या यहीं चित्रकूट है जी तो जाने भाईया राम के गुटियां कहा होगी आप चिंता मत करें कुमार हम मनाई भेजे कुमार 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 मैंने श्री राम की कुटिया ढूंड ली है उनकी कुटिया इसी अस्थान पर है वो पेड़ों का जुर्मट दिखाई देता है ना ठीक उसकी दूसरी तरफ वो इस समय राजकुमार लक्षमन और देवी सीता सहित वहां विराजमान है क्या विराजमान है चलिए गुरुदे आप ये चड़ाई शिग्रत असे चड़ने ही पाएंगे आप माताओ को लेकर धीरे धेरे आईए बाकी सब लोग यहीं विश्राम करेंगे आईए चलिए प्रिया र्या रिया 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 क्या हो अलक्षमेन? थे यह पत्या है अब में सास्ने भी लाया इन फूलों को छोड़िये घीर शेष्ट अठाएक समय अगया अच्छा इना वो खुद चलकर आगया है आज में उसे जीता नहीं छोनगा क्या बात है लक्षमन कौन आगया कि आपको चहेता भरत क्या भरत आया है कहां है चित्रकूट तो का गया है मुझे वन में भील और कॉलमित्रों ने आकर कहा अयोद्धगर राजा भरत अबनी चत्रोंगी सेना के साथ चित्रकूट आ रहा है मैंने सवें पेड़ पर चलकर देखा तो मुझे सच सेना दिखाई अपनी सूरी पतकाई लहरा रही थी साथ में खोड़ा और हाथी भी इसका आथ है को अपने पूरी शक्ति के साथ आक्रमन करने आ रहा है आक्रमन किस पर आप पर और किस पर राज जी पाकर उससे राज कमत समहला नहीं किया किसी ने बुद्धी दी होगी कि मुरक इस राज पर तो असलिया दिकाश शीराम का है और शीराम प्रजा को प्यारे भी है एक ना एक दिन यह प्रजा दुस्ते राज चीनकर शीराम को दे देगी पस उसने सोचा होगा इस समय दोनों भाई वनमे निस हाय अवस्ता में अकेले हैं दोनों को सवाब कर अपना राज निस कंट कर लूँ उसे नहीं पता था कि अभी तक लाक्षमिन नहीं हो सकती क्यों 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 कुटिल नहीं हो सकती जिसकी मां की बुद्धी कुटिल हो तो उसके पुत्र की बुद्धी कुटिल तो नहीं हो सकती यदि उसके हिर्दे में कपट नहीं होता तो अपने साथ हाथी खो लेकिन राज मत पाने के बाद राज कमत किसी से सहा नहीं जाता है अरे मानव तो क्या इंडर जैसे देवता भी राज मत के नशे में चूरोकर उची तोरह नुचित भूल जाते हैं आज राज शक्ति के नशे ने भरत को अंधा कर दिया है वो वो आपको निस्खाय बेसाहरा समझकर आपकी हत्ता करने आ रहा है नहीं लक्षमान नहीं आपको मेरी सौगन भाईया आज मुझे मत रो किये गा मैं आपके चल्यों कि शबत खाता हूं यदि मैंने छत्री कुल में जनम लिया है और मैं सच्चा रे गुंची हूं तो आज में दोनों रंचेत में मेरे हाथों मारे जाएंगे जिस तरह एक सिंग हिरनों के जुन को कुचल लेता है उसी तरह मैं उसकी चत्रंगणी सेनका नाश कर दूँगा तभी यह मेरा धरुस्त रंकरना सारता कोगा जीता नहीं चोड़ूँगा जाएंगे लक्षमन सावधा तात प्रताप प्रभाव तुम्हारा को कैसके को जाना निहारा तुमने भारत को मारने की जो प्रतिग्या की है उसे तुम निश्चे ही पूरा कर सकते हो किन्तु वेदों और विद्वानों का कहना है कि मनुष्य को कोई भी ऐसा कठोर कर्म करने से पहले उसके उचित या अनुचित होने पर विचार अवश्य कर लेना चाहिए कोई बड़ा और महत्वपूर्ण कार बिना सोचे समझे अकस्मात नहीं कर देना चाहिए जिससे पीछे पच्छताना पड़े इसलिए उचित अत्वा अनुचित की बात सोच कर और इसका परिणाम क्या हो सकता है इसका विचार करके ही युद्ध के लिए धनुश उठाओ क्यूंकि युद्ध में सरवदा हानी अधिक होती है लाब कम होता है लक्षमन या आकाश्वाणी सुनी तुमने जो उचित और अनुचित का भालिभाती विचार किये बिना किसी काम को जल्दी में करते हैं वो पीछे पच्छता आते हैं मुझे तुम्हारी वीर्ता पर और तुम्हारे पराक्रम पर किंचित भी संदेह नहीं है तुम क्रोद के आवेश में भरत को अवश्य मार सकते हो परंतु जब तुम्हें पता लगेगा कि भरत पर तुम्हारा संदेह मित्या था तो क्या फिर उसे जीवित भी कर सकोगे? परंतु भाईया, जो आँखों से दिख रहा है, उसे आप संदे कर रहे हैं? कभी कभी आँखों से देखा हुआ भी सक्ते नहीं होता राजपत का प्रमाद साधारन मानव को हो सकता है इंद्र जैसे देवता को भी हो सकता है परंतु भारत का स्थान देवताओं से भी उचा है वो एक माहा मानव के रूप में महांता की परिसीमा है जिस प्रकार खटाई की एक बून से खीर सागर का दूद नहीं भट सकता उसी प्रकार आयोध्या तो क्या तुलोग का राज्य विभरत को दे दिया जाए तो भी उसे राजमत नहीं हो सकता आपके इसी साधूपने में हमने अपने हाथ में आया हुए राज छोड़ दिया सारी प्रजा आपके साथ थी आपका एक संकेत होता तो प्रजा महराज को आपको राज अबिशेख कर दिए और प्रजा की बलपर मैं अपने पिता का वचन जोटा कर देता लक्षमल पिता और पुत्र का नाता रजा के मधा मत से निर्धारित नहीं होता इसी प्रिकार भाई और भाई के बीच वैसले तलवार से नहीं किया जाते भरत को मार कर जिस राज्य के तुम कलपना कर रहे हो तो निक सोचो कि उसका परिणाम क्या होगा यदि अपने भाई ही ना रहें तो राज्य के सुख भूग में क्या आनंग मिलेगा ज़ि मेरे सुख में तुम तीनों भाईयों का भाग ना हो तो वो सुख मेरे लिए विश के समान है और यदी तुम्हें राज्य की लालसा है तो मैं तुम्हारी शपत खाकर कहता हूं इसको प्रहार करने तो वो हमारा राजा है, हम अपने राजा के सामने शस्र नहीं उठाएंगे, हैं याज कि अजया है याज तो याज तो याज तो याज इन आगया है याज की शरण में आगया हूँ भारत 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 परे भाई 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 जिस पापी के करण आपकी ये दशा हुई है उसे भाई मत कहिए मैं अब इसका अधीकारी नहीं भाई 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 मुझे चमादर दीजे भाई मैं एक मिरलोज की भाती आपके सामने आगया हुई आप सब की ये दशा देखने से पहले तो अच्छा होता है कि मुझे मुझे रहा जाती है ऐसे पापी को प्रणा मत करो मुझे माफ करतो भाईया मुझे माफ करतो मेरे मन में आपके लिए दोश आ गया था आप मैंने आपके उपर धनश उठाया तो वो बांड चला क्यों नहीं पगले वो बांड चला देते तो मेरा बहुत बड़ा हुपकार करते फिर मैं भाईया के सामने अपने कलंग की दमू लेकर तो नहीं खड़ा होता मेरी कुल गातीनी माता के पापो का मुझे यही दंड मिलना चाहिए भरत माता के लिए ऐसे अप शब कहना पाप है तुम तो धर्म के अव्तार हो मेरी कहकाई माता के लिए मैं तुमसे ऐसे शब्दों की अपेक्षा नहीं करता भाईया परिस्तिती मेरी बुद्धी मारी गई है मेरे साब दोश्क्षमा करतो मैं अपने पापों का काहिश्चित करने ही तो आपकी शरण में आया हूँ तीर अजिकांदों परत परिया बादी मंगल भावन अमंगल हारी रहो सुधाशरत अजिर भिहारी सीताराम चरित थति भावन मधुर सरस अरुपती मन भावन पुनि पुनि कितने हो सुने सुनाए कि यकी प्यास भुझत न भुझाए आया आया सीताराम चरित थति भावन मधुर सरस अरुपती मन भावन पुनि पुनि कितने हो सुने सुनाए यकी प्यास भुझत न भुझाए प्रणा मरे सुमंत्र चरनजी विवे यकी आति थे कितने कितने अरुझत न भी आति ए ओ आति आति हो ऑप्यादत्याओत्याथत्या न प्रुझत न भी यहीं प्रणाम हरे सुमंत्र चिरन जी भी हो यशस भी हो कैसे हो सका प्रभू आपके दर्शन पाकर सारे संताप मिट गए प्रभू आप हमें तमसा नदी पर छोड़ कर चले आए थे हम यहां भी चले आए बहुत अच्छा की अफ्षी भरत तुम आयद्या छोड़कर बन में क्यों आ गए पिताश्री माताएं सब कुशल से हैं न क्या हुआ बहुत तुम चुप क्यों हो गए बोलो भरत भाईया बोलो भरत पिताश्री काहो भरत पिताश्री कैसे हैं मेरे हिर्दाय में संचय उठ रहे हैं हुआ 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 है आपका संचय सत्य है भाईया हुआ है पिताश्री हम सब को छोड़कर परलोग सिधार गए हुआ हुआ छुआ हुआ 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 है टूर टूर बियुआ हम अ Лक्षौन लक्ष्मिन राम, धीरत से काम दो, गुरुदे और मातायें भी हमारे साथ आए है, मातायें आई हैं, गुरुदे वाए हैं, कहा हैं, हम उन्हें नदी किनारे छोड़कर शीग्रता से आए हैं, वो धीरे-धीरे आते ही होंगे, धीरे-धीरे, लक्ष्मिन, सीटे, माताय, माताय आई है, मैं, आताय अजडियर शाहिए लचीर से शीशुक्ष्माथ, भीरे-धीरे, वलाव्य को वाहिए कर दो कर दो कि मेरे पिताश्री नहीं रहे अब मुझे आप ही की ममता का सहारा है मुझे क्षिमा कर दो इन सारे दुखों की जड़ मैं हूँ नहीं माता इसका कारण है काल धर्म और विधाता इसमें आपका कोई दोश नहीं कुछा सुख नहीं यहांग, हम अनात हो गए रख, हम अनात हो गए नहीं मा, आपके तो चार-चार पुत्र हैं, आप क्यों रोती हैं, अनात तो मैं हो गया कर दो कर दो कर दो कर दो कि अखंड सोब बाग्यो थी पौट अच्छ। झाल झाल कawa्ला कRI वा कर ऐ दो जो κι हoule कर दो कर दो जा इंडर मर जो कर दो और Tanah commissions double कि आख इंडर कर दो कर दो कि आतो कि रहिं configure आई, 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 एंगर, आई रए ए एए, आई, बगर, ए, ए एए एुण ऑई ए एए Ay, उश्मान झूओ लुका लो धा, दो अवाओ मैने वारो बटॉसक लोग ए्सए कर दो कि अपने पिताश्री को आपके चरणों में छोड़ कर आया था कहां चलेगे वो मेरी माताओं को इस वेश पे छोड़ कर राम भावी बड़ी प्रबल है नदी में बहते हुए काट के टुकड़ों की भाती हम जन्व जन्वांदर की धारा में बहते हुए एक दूसरे से मिलते बिछुड़ते और फिर मिरते रहते हैं यह मिलना बिछुड़ करना अनिवारी है इसलिए बुद्धिमान इसका शोक नहीं करते इस समय तुम्हें दिवंगत आत्मा के प्रती एक पुत्र का करतव्य पूरा करना चाहिए पुत्र का धर्म हैं अपने जनक के जीते जी उसकी सेवा और रक्षा करना और मृत्य उपरांद उन्हें सद्गती में पहुंचाना अब तुम दोनों भाई पवित्र मन्दा के नहीं में चलकर अपने पिता के लिए तिल और जल से तरपन करो कि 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 तुम्हें तिलान जली गारा आत्म शांति के लिए दुप्ध की जल में डाली धारा सानुजु शर्था सुमन चड़ा कर नत है राम तुम्हारा हे स्वर्गी या पिता में तरपन हो स्विकार हमारा हे स्वर्गी या पिता में तरपन हो स्विकार हमारा हे पिताश्री आप जिस लोप में हैं मेरा प्रणाम आप तक पहुंचे हे महत्मा मेरे मानसिक संकल्प से आपका कल्यान हो और आपका आशिरवाद हमेत राज हम दो यह इंद्धे था इंद्धा उड्प के घ्ला कि ओंगर इभाद कि जिन्टा करें हम जो आपके सेवक हैं अरे आपको जाके आराम करें सब प्रपन्द होए जाएगा अरे माता दीन अरे तुम लोग कहा मरगилось एह, एक दीरे-धीरे हाथ चला रहे, चला उठाओ उआसे, चला उठाओ जल्दी, चला, चला, एचला, ऊठाओ पंञार दूसरा उठाओ राम, लक्षमन ₹ राजा हो या रणक, सभी मानव अपने-अपने करमानुसार लोड में आते हैं और अपने भग्यानुसा सुख दुख का भोग पूरा करके परलोप में चले जाते हैं यही विधी का विधान है हानी लाव, जीवन मरंड, यश अपयश विधी हाथ सब विधी के हाथ में है, तो मनुष्य के हाथ में क्या है गुरुदेव? कर्म, कर्म ही मनुष्य के हाथ में है, उसी से तो वो अपना भाग्य बनाता है सीता, जी माता जी, भरत ने कहा था, मुझे दंड देने का अधिकार केवल राम को ही है बिधी, तू ही उसे कहना, मुझे पर दया करके, मुझे पाप ने को मित्यों दंड की आग्यां दे, अब और लज्जा मुझे नहीं सेही जाती आप ऐसा क्यूं सोचती है माता जी, वो तो हमेशा आपकी प्रशंसा करते हैं, उन्होंने कभी आपको दोशी नहीं का यही तो सबसे बड़ी यातना है सीता, हिराम ने मुझे पर कभी क्रोद नहीं किया, उसने मुझे कभी क्रेड़ों नहीं की आर्या सुमंत, मैं इस चिंता में हूँ, राम भहिया से आयोध्या चलने की बात कौन करेगा, किस से कौन, कुमार, आप और किसी का साहरा क्यों डून रहें, स्वहम कई ये, वो आपकी बात नहीं टालेंगे, परंतु मैं तो उनका सेवक हूँ, सेवक अपने स्वामी को आज्या कैसे दे सकता है, मेरा आशय ये है, क्या आप नहीं कह सकते हैं? मेरी स्तिथी भी वही है गुमार जो आपकी है, मैं भी सेवक मात्र हूँ, आप माता कौशलया से कहिए, माता कौशलया को तो वो एक उब्देश सुना देंगे और वो मौन हो जाएंगी, तो गुर्देव से कहिए, उनके आज्या श्री राम नहीं टालेंगे, हाँ, ये ठीक है, सीता, जी, लक्षमन तुम दोनों की ठीक प्रकार से सेवा करता है कि नहीं? माता जी, वही तो सब कुछ करते हैं, देवर जी के बिना तो हम सब भूखे रह जाएं, वही वन से लक्टी काट कर लाते हैं, वही कनमूल भी ठून कर लाते हैं, उसी से हमाई रसोई बनती हैं, लक्षमन तुने मेरे दूद की लाच रख ली, भगवान तुझे सदा खुश रखे, परत, मैं तुम्हारे बात से सहमत हूँ, परंतु, परंतु कुछ नहीं गुर्देल, मैं जानता हूँ, राम भाया आपकी आग्या नहीं टाल सकते, इसलिए आपको आग्या देनी ही आपके यहीं चुत्रकूट मैं अपने प्रांट ट्याग दूँगा, नहीं वाच, इसके आवश्यक्ता नहीं पड़ेगी, धन्यवाद गुर्देव, ऐसा लगता है, जैसे अब मेरे भागय का उदाय होने वाला है, सीता, जी माता जी, राम मुझे कभी याद भी करता है, माता जी, अपने ऐसे क्यों पूछा, वो बड़ा निर्वोई है ना, भावना से करतवे कोई उच्छा मानता है, माता जी, आपकी तो वो ऐसे पूजा करते हैं, जैसे माता भवानी की, उन्होंने आते समय, प्रताशी से कुछ नहीं मांगा, किवल इतना ही मांगा था, कि मेरी माता बहुत दुखी है, उन्हों पसने अक्रबा बनाई रखेगा, वो मन से सन्यासी है, फिर भी उसे सब का ध्यान रहता है। भीया, सुना है भरत भीया, अपने साथ राज अभिशेक की सारी सामगरी लाएं। वो यहीं पर आपका राज अभिशेक करना चाहते हैं। अच्छा, परन्तु भरत को ऐसी नीती विरुद बात नहीं सोचनी चाहिए। इसमें नीती विरुद क्या है भीया। देखो लक्षमन। पिताश्री के बचन का पालन करना जितना मेरा धर्म है उतना ही भारत का भी है। गुरुदी, वो नहीं माने, राम भाया नहीं माने। क्या नहीं माने वत्स? उनका भाव जानने के लिए मैंने लक्षमन द्वारा उनको सूचना दी थी कि हम उनका राज्या भिशेक यहीं करना चाहते हैं। परन्त उन्होंने, उन्होंने कह दिया भारत ऐसे नीती दुरद बात कभी सोच ही नहीं सकता। पिता के वचन का पालन करना जितना मेरा धर्म है उतना ही भारत का भी। गुरुदेव, गुरुदेव आप मेरे लिए कुछ कीजिए। मैं मर जाऊंगा। आप राम भाया को आग्या दीजिए। भारत, तुम्हारे प्रेम की पराकाष्टा देखकर वशिष का मन भी विचलित हो रहा है। तो क्या राम पर उसका प्रभाव नहीं पड़ेगा। लगता है तुम्हारे इंडिश्चल प्रेम की धारा में तीनों लोग बहचाएंगे। सच्छ गुरुदेव, मेरे राम भाया भी। हाँ, तेरे राम भाया भी। यदि मानव के हुदय से सच्छ पुकार निकले तो स्वयम भगवान को भी अपने नियम तोड़ देने पड़ते हैं। कल सबरे हम सभा बुलाएंगे। उसमें सब निरने हो जाएगा। गरुदेव अमिट प्रेम की जाएगा। अमर कहानी एक त्याभी दोजा बलीदानी। है राम। तुम धर्म, नीती और ज्ञान के भंडार हो। सब के मन के भाव तुम पर विदित है। और उनमें खरा और खोटा कौन है इसके पहचान भी तुम्हे है। तुम ये भी जानते हो कि भरत तुम्हारे पास एक प्रार्थना लेकर आये हैं। और उनकी प्रार्थना का समर्थन करने के लिए माता हैं, मंत्रिगंड, अयोध्यावासी और हम भी आये हैं। तुम्हारे वियोग में शोक के अथाहा सागर में डूबे हुए इन आत्मिय जनों की दशा बड़ी करुना जनक है। तुम तो करुना निधान हो। अब इनका दुख कैसे दूर हो। उसका कोई उपाय तुम्हें अवश्य करना चाहिए। यही हम सब की तुमसे प्रार्थना है। हे पूजवर। हमारे कुल में गुरू के आज्या का पालन करना परमधर्म माना गया है। उसी में सब का हित ने हित है। इसलिए आप जो भी आज्या देंगे सभी उसका पालन करेंगे। मैं सारी सभा के सामने प्रतिग्या करता हूं। मेरे लिए आपकी जो भी आज्या होगी उसे शिरुधारे करके उसका पालन करूंगा। अब आप ही साधुमत, लोकमत, राजनीती और वेद शास्त्रों में कहे गए धर्म के अनुसार जो सबसे उत्तम उपाय हो उसी के अनुसार आग्या दीजिए राम जो द्वार पर मांगने आता है उसे केवल अपना दुख और अपनी आवश्यक्ता ही दिखाई देती है याचक नीती आनीती को नहीं सोच सकता इसी प्रकार हमें समय याचक बनकर आये हैं भरत की पवित्र भात्रु प्रेम की तीवर धारा में हमारी बुद्धी हमारा विवेक बह गया है इस समय हमें साधुमत लोकमत राजनीती और शास्त्र सम्मत धर्म का आभास नहीं रहा हमें केवल भरत का प्रेम और उसकी विवलता ही दिखाई दे रही है हम इतना ही कह सकते हैं कि भरत का हिद देखकर जो किया जाएगा बही शुब होगा ताद भरत तुम्हारे बड़े भाई कृपयासंदू है अतहा सब संकोच त्याकत तुम उनके सामने अपने हिर्धे की बात कह दो परम पूज्य गुरुदेव भाईया समस्तर इशिगर आयोध्यार राज्य के माननिया मंत्रिगर और प्रजाज़ आप मैं आप सब के सामने इस सभा में खड़ा होकर घोशना करता हूँ कि आयोध्या कि जिस राज्य के असली उत्राधिकारी श्वी राम है मेरी माता ने बड़ी कुटिल लीती द्वारा मेरे पिताश्वी महराज दशरत को उनके दियोए वचन के जाल में फांस कर वो राज मु होता है कि हमारे कुल की रीती और विधान भी यही है इसलिए उसके विरुद जाना अधर्म होगा मैं यह भी जानता हूं कि मुझ जैसे पापी के मुक्स धर्म और अरहन की बाते सुनकर सारा संसार परिहास करेगा परन तो मुझे एक ही आशा है श्री राम जैसा दाता ये नहीं देखेगा कि मांगने वाला पात्र है या कुपात्र इसलिए मेरे अउगुणों को ना देखकर मेरी ये प्रार्थना स्वीकार कीचिए अपने कुल धर्म के अनुसार आयज्या के राज सिंगासन को ग्रहन कर कि मुझे और मेरी कलंकिनी माता को अपने पापों का प्राइश चित करने में सहाया था कीचिए ताहत तुम अपने हर्दय में व्यर्थ गलानी कर रहे हो मैं भगवान शंकर को साक्षी करके कहता हूं कि तीनों काल और तीनों लोकों में तुम जैसा धर्मात्म पुरुष ना हुआ है और ना होगा तुम पर कुटिलता का आरोप लगाना महापाप है भरत तुम्हारे जिसे महात्मा का नाम इसम्रण करने से ही पाप प्रपंच और समस्तमंगल मिठ जाते हैं माता कहकई को भी वही मूर्ख दोश देंगे जिन्हें गुरु से सच्चा ग्यान प्राप्त नहीं हुआ भरत मेरे भाई इन भावनाओं से उपर उठकर केवल इतना सोचो कि हमारे महान पिता ने माता कहकई को दिये हुए जिस वचन के लिए नकेवल मुझे त्याग दिया परन मुझे त्यागने के दुख में अपने प्राण भी त्याग दिये ऐसे सत्यवादी पिता के वचन को हम चारों भाई निभाए या उनके स्वर्गवास के पश्यात उनके वचन का निराधर करके उन्हें जूटा प्रमानित कर दें बताव भरत इस समें हम चारों भाईयों का क्या धर्म है राम मैं इस यूग्यू तु नहीं किन्तो आज सब के सामने मैं तुमसे क्षमा मामती हूं मुझे क्षमा कर दो रहा हूं सर्गिय माहराज ने मुझे वर दिये थे वो मेरे प्रती वचन वद्ध थे अ आज सब गुरुजनों के सामने सर्गिय माहरा से लिये हुए अपने उन वचनों को वापस लेती हूं और तुम सब को अपने उन वचनों से मुक्त करती हूं इसके लिए बहुत देर हो गई माता आपको वचन देने अथो अपना वचन वापस लेने का अधिकार केवल पिताश्री को था मैं तो केवल इतना ही जानता हूं कि पिताश्री के परलोग सिधारने के बाद उनके वचन का पालन करना एक पुत्र के लिए संसार के सब धर्मों से बड़ा धर्म है मुझे विश्वास है अपने अंतिन समय में भी उन्हें इस बात पर गर्व रहा होगा कि उनके पुत्र ने उनके वचन का पालन किया क्या उनकी ब्रत्यू के बाद हम उनका वो गर्व नश्ट कर देंगे भरत हमारे पिता जाने से पहले यह आग्या दे गए हैं कि एक पुत्र वन में रहे तता दूसरा राजा बने उनकी इस आग्या का पालन करना ही हम सब कर धर्म है ठीक है अगर यही धर्म है तो मैं चौदा वर्स वन में रहता हूं परन तो आप आयोध्या लोट जाए धर्म व्यापार नहीं होता भरत जो वस्तूओं का अदल बदल कर लिया जाए धर्मतिक ठोर और व्यक्तिकत होता है यदि हर प्राणी अपने करतब वी एक दूसरे के कंधे पर डाल दे तो इस त्रस्टी में अनाचार फैल जाएगा तुम राजा होकर इसे अनाचार की बात सोच अनुचित कुछ नहीं सूजरा बस मुझे एक ही बात का भरोसा है मेरे भाईया का मुझ पर इतना स्नेय है कि बच्पन में भी जब कभी मैं खेल में हार जाता था तो वो मेरे लिए जूट बोलकर भी मुझे जिता देते थे आज भी आज भी उसी स्नेय को याद करके मैं अपने स्नेय भाईया से ये बात कहने का सास कर रहा हूँ कि आज भी आप उचित अनुचित का विचार त्याक कर मुझे जिता देंगे भाईया भाईया मैं आपका वही छोटा सा भरत हूँ भाईया तुम्हारे लिए तो मैं आ पुत्र तो उसे कहते हैं मेरे भाई जो अपने सतकर्मों का फल अपने पिता को समर्पित करके परलोक में उनका उद्धार करें नकि वो जो पिता की सतकर्म को छूटा करके उनका मस्तक लज्जा से जुगा दें तो ठीक है भाईया आप अपना करतवे निभाईये मैं अपना धर्म निभाता हूँ मैं भी इसी प्रहण कुटी के सामने कुशा बिछा कर अन्य जल ग्रहन किये बिना तब तक बैठा रहूंगा जब तक इसका निर्णा नहीं हो जाता कि श्री राम को भरत प्यारा है या नहीं नहीं तो इनी चलने में प्रहण देदूंगा नहीं नहीं भरत नहीं कि नहीं कि मुझे ऐसे धर्म संकट में डालो कि मुझे तुम्हारा दुख सहन नहीं होगा कुरुदेव गुरुदेव रक्षा किजे गुरुदेव मैं भी किंकर तव्य विमूड हो रहा हूं राम ऐसा लगता है भरत अपने प्रेम की गंगा मैं सब कुछ दुबो देगा कुछ नहीं बचेगा कुल गुरु महारीशी विशिष्ट की जय हो मैं मिथला के महाराजा जनक का दूत समस्त गुरुदेव के श्रीचरणों में प्रणाम करता हूं कल्यान हो कहो क्या समाचा लाया हो महाराजा जनक महाराजी सुनना के साथ चित्रकूट के और पधार रहे अयुद्या के सारे समचा सुनकर कि भरत ने गुरुदेव और माताओं के साथ चित्रकूट के और प्रस्थान किया है वो सुन नहीं दुख सके वो मंदाक्णी के तर तक पहुँच चुके हैं और मुझे आपको सूचना देने के लिए आगे भेजाए महराज जनक के आने से हमारा भार हलका हो गया विदेयर आज निश्पक्ष रूप से हमारी समस्या सुलज़ा देंगे अताहा आज की ये सभा उनके आने तक स्थगित की जाए राम भरत तुम चारो भाई आगे बढ़कर महराज जनक का उचित स्वागत कर जो आग्या गुर्वे मंगल भावन अमंगल हारी रव हो सुदश रथ अजिर भिहारी सीता राम चरीत अति बावन मधुर सरस अरुकती मन भावन पुनि पुनि कितने हो सुने सुनाए कि यकी प्यास भुझत न भुझाए से जो आग्यास बढ़े स्वावन जनक न पुनि न एकपष्ट स्वावन जनक क में भावन सीटारामचरित पतिपावन मधुर सरस अरुखती मनभावन पुने पुने कितने हो सुने सुनाए यकी प्यास बुझत न बुचाए आपका आगमन शुभाव किरन जी हुआ है कि गुरुदेव कि महाराज दर्श्रत के स्वर्ग्वास पर अयद्या के साथ मिधिला भी शोक में डूबी हुई है अब तो आप ही के चरणों का साहरा है विदयराच आपके जैसा ज्यानी बुरुषा अगर शोक करें तुन कुमारों को आश्रे कुन देगा वत्सराम भरत लक्ष्मा शत्रुगन मैं दूतों से सारी बात सुन चुका हूं तुम चारों ने रखुकुल की किर्टी गाथा में आदर स्थापित कर दिया है तुम धन्य हो भाईया आप तो महाराच जनक आए गए हैं देखना कैसे सारी स्थिती संभा लेते हैं आहां भाईया उनकी बात थोड़ा ही कोई काट सकेगा हां उन्हें अपनी बिटिया की चिंता तो होगी ही उथोड़ा चाहेंगे कि उनकी बिटिया बन में भटके इना कहो भाईया जन इस समय तो भाईया एक पलड़े में धर्म है और दूसरे में प्रेम जनक जी को बराबर तॉलना है देखना है कौन सा पलड़ा भारी रहता है वेहर मिधिला नरज के आने से हम सब को बड़ी आशा बन गई इस समय दोनों घर में वो ही सबसे बड़े हैं मन से चिंता निकाल दो महरानी प्रभु साथ का मंगल करें देख दोनों भाईया अपने अपनी बात पर आटल है मेरा तुरुदय का अपना है इतनी अधिर नहों महारानी हर रात्री के बाद प्रभात अवश्य आती है हब पत्वार महाराच चलक के हाथ में रामवन में रहे ही आयोत्या में मुझे कोई अंतर नहीं पड़ता परन्तु मेरे भरत की वैथा जिस प्रकार मिटे वही निर्णे महाराज दे देवी देवी आप उनसे अवश्य करिएगा अच्छी बात है अब आग्या दो राजमाता यदि थोरे समय के लिए सीता को साथ भेज देदी तो आपका बड़ा अनुक्रा होता उसके पिता ने तो उसे अच्छी तरह देखा भी नहीं अवश्य ले जाए देवी अवश्य सीता जी मा के सचा बेटी लेज़ देखा वार देखा लेखा लेटी वाराएब लेखाँ बेची, पुत्री, सीता, मेरी लाटली, तेरा यवेश्ट देखकर, लिदे में करूना का च्वार उमर रहा है, परन्तों पुत्री, मुझे अपार गर्व भी है, कि तुमने नारी धर्म का किर्तिस्थम स्थापित कर दिया, पिता जी, मैंने तो वही किया है, जो आपने, आप बाता जीने सिखाया है, आप बेधी, आप बेधी, तुमने तिरभूत बरागत दोनों को पवित्र कर दिया, तुमने दोनों कुनों की किर्ति बढा दी, तुमने माता पिठा के मस्तक करवसे उंचे कर दिया, देवनदी गंगा केवल तीन पथो पर प्रवाहित होती है, परंतु तेरे चरित्र के निर्मल केर्थी से समस्त आर्यावत पावन स्तेर्थ स्थल हो जाएगा, सुनिए, महारानी कौशल्या कुमार भरत के लिए अतिन्त अधिर हो रही है, सब आप पर आस लगाए बैठे हैं, जहां मुनिवर्शिष्ट जैसे ब्रह्म ज्यानी हार मान गये हैं, उसका समाधन जनक कैसे कर सकेगा, आप अवश्य समाधन कर सकेंगे महराज, राज माता कौशल्या, दोनों रानिया और अयोध्यावासी केवल भरत की चिंता करते हैं, रानी, भरत प्रेम की सीमा है, तो राम, धर्म कर्म की मर्यादा, राज्य की लालसा के लिए तो युद्ध होते हैं, होते रहेंगे, परंतु त्याग और प्रेम का युद्ध, मानों की महानता का प्रतीख है, जिसे देवतापी अवाक होकर देख रहे होंगे, देखना है, कल की सभा में भगवान आसुतोश, कर्तवे और प्रेम का संतुनन रखकर, सब के कल्यान का कौन सा मार्ग निकालते हैं, भगवान ही सब संभाल लेके, मा, आज की सभा में भईया की प्रतिक्रिया देखकर मैं डर गया हूँ, अब आपको ही मेरी साहयता करनी होगी, आप भईया को आग्या दीजिए, उनसे कहिए, जैसे भरत कहता है वैस नहीं करे यदि आप सचमच मुझे अपना पुतरमानती हैं, तो कल की सभा में आपको एक कहना ही पड़ेगा यएही बात यदि राम ने भी कही कि मुझे अपना पुतरमानती हो तो मेरी बात का समर्धन करोVER, तो दो पुत्रों के बीच बटी हुई मा किसका साथ देगी तो ठीक है आप उसका साथ दीजिए जिसकी बात न्याय संगत हो जिसकी बात आपको अच्छी लगी अच्छी लगना एक बात है और न्याय संगत होना दुसरी बात है भरत कई बार जो न्याय संगत होता है उसे मुल को बहुत पिड़ा देता है मुझे शब्दों के जाल में ना उलजाओ माता आप एक बात का निर्णे दीजिए कि आज की सभा में मेरी मांग न्याय संगत नहीं थी जो कुछ मैंने कहा क्या उसमें कोई दोश था मैंने कोई दोश नहीं था तुम्हारे तो निर्मल रधय से निकले हुए पुकार थी तो आप उनसे कहिए कि वो मेरी पुकार सुने उससे क्या कहूं कि वो अपने धर्म का मार्ग चूड़ दे मैं तुम दोनों का धर्म युद्ध देख देखकर आत्मी विभोर हो रही थी एक और भावना दूसरी और कर्तव तुम्हारी भावना का प्रवाव इतना प्रबल था कि साधर मानो तो क्या स्वेल मुनी वशिष्ट भी उसमें एक बार बह गए परंतु राम की कर्तवे निष्टा चटान के उस पत्तर के तरह है जो डूप तो सकता है परंतु लहरों की वेग में बह नहीं सकता है राम पूल्न ग्यानी है भरत और ग्यानी ही सत्य की पहचान जानता है इसलिए जो वो कहता है वही सत्य है अर्थात आप राम भाईया का ही साथ दे रही है मेरा नहीं मैं किसी का भी साथ नहीं दे रही मुझे तुम दोलों पर गर्व है बेटे जो भी जीते मुझे प्रसनता होगी जूट यदि राम भाईया जीत गए और वन में रह गए तो क्या आपको प्रसनता होगी नहीं अपन कि यदि मेरे प्राण डेकर भी संभू हो सके तो उन्हें आयुद्धा ले जाने के लिए मैं अपने प्राण भी देतु और आप ये भी जानती है यदि आप आग्या देते कि राम कोई भी तर्क किये बिना आयुद्धा लोड़ चलो तो उन्हें मानना ही पड़ेगा जांती हुँ तो जो पर क्यों है आग्या नहीं देती है इस लिए कि मा स्वारद़्य नहीं होत्य कि राम के याध्या जाने से मुझे सुख हो गा इसलिए कि या उसके कर्टभ उसके धर्म scholar के आग्या मैं उसे देदू तुम्हारे पेड़ा से मेरा दुख कम नहीं है परंतु मैं अपने मोह को राम के सत्य मार्गा की बाधा नहीं बना सकती प्रहेम स्वार्ति नहीं हुदता पुत्र प्रहेम स्वार्ति नहीं हुदता पुत्र माँ आप मुझे बुला लिया होता है राम तुम मुझे दन्द भी नहीं देते शमा भी नहीं करते मैं तो आपको दोशी ही नहीं मानता तो क्या मानते हो अपनी माँ अगर तुम मुझे सच मुझे अपनी मा मानते हो तो मा किया क्या मालो और लोट चलो मेरे साथ आयोद्या मैया अपने पुत्र से अपनी ममता का मोल मांगने आई हैं माता यदि आपकी ममता का यही मोल है कि मैं जिसे धर्म मानता हूं उसका त्याग कर दूँ आप जिस रगोकुल की शोभा हैं उसके कीर्थी में पिता का बचन भंग करके कलंक लगा दूँ तो कहिए मुझे आपके चरणों की सागवंध है मैं इसी समय आयोध्या लावड जाओंगा परंतु फिर मेरा जीवन रंड से भागे किसी कायर की भाती एक तरसकार पून अस्तित्व एक श्राब बनकर रह जाएगा फिर भी यदि आपकी यही आज्या हो तो कहिए में, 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 में महाराज जनक, जैसा आपको विदित हो चुका है, अयोध्या का राज परिवार इस समय एक धम संकट में फस गया है ऐसे समय में आपका आगमन सर्वताह मंगल सूचक है, इस से हम सब को धहर्य बन गया है कि आप अपने ग्यान और विवेक से हमारा मार्गदर्शन करेंगे एक और राम की मर्यादा है और दूसरी और भरत का प्रेम, इन दोनों में जीत किसकी हो आप इस समय दोनों परिवारों में सब से स्रेष्ट हैं इसलिए हम सब ने एकमत होकर निश्चे कर लिया है कि आप जैसा निर्ने करेंगे, सभी लोग उसका पालन करेंगे नाथ, हमारे लिए अब बिताश्री के स्थान पर आप ही हैं आप धर्म के पूर्ण ग्याता हैं इसलिए मुझे विश्वास है कि आप मेरे धर्म की रक्षा करेंगे मुझे अपना सेवक समझ कर आप जो आग्या देंगे मैं उसे पूरा करूँगा हे धर्म पिता अब मैं आपके भरोसे पर हूँ आप एक पिता के भाति मुझे अधर्म से बचाएंगे आप एक राजा भी है और एक रिशी भी इसलिए निश्पक्ष भाव से आप मेरे रिध्य के प्रेम को जानकर मेरा न्याय करेंगे मैं ने श्रीराम भाया के राज्या भीशेक की पूरी सामगरी आपके सामने रखती है यदि नयाय मेरे पक्ष में है तो इसी समय सब के सामने स्वी राम भाया का राज्या भी शेक किया जाए यही आपेक्षा लेकर मैं अपने आपको आपकी आज्या के आधीन करता श्री राम श्री भरत तुम दोनों में महान कौन है इसका निर्ने तो स्वय म्रम्मा भी नहीं कर सकते फिर मैं तो एक तुछ प्राणी हूं एक और धर्म और मर्यादा की सीमा है तो दूसरी और प्यार और मम्ता की परिसीमा ऐसी दोनों महान विभूतियों के बीच निर्ने देने का साहस अत्यंत दुष्कर कार्या है परंतो इस परिस्थिती में अपना कर्तव्य समझ कर मैं भगवान शंकर के चर्णों में प्रानाम करता हूं पर जैसा उचीत समझें वैसे मुझे प्रेर ना दें है राम अपने धर्म पर तुमारी दिलता देखकर इस समय देवता भी तुमारी वंदना कर रहे हैं धर्म ही सबसे बड़ी शक्ति है जिसके सहरे इधर तिस्थिर है शास्त्रों के अनुसार तीनों लोक में धर्म से बड़ा कुछ भी नहीं जिससे हम सब बंदे हुए हैं परंतु प्रेम येक ऐसी दिव्यनीधी है जिस पर किसी धन का बंधन नहीं प्रेम निश्चल निश्वार्थ प्रेम सब धर्मों के उपर है वही प्रेम अपनी पराकास्टा में जब अनन्य भक्ति का रूप धारन कर लेता है तो स्वयों बगवान भी विधाता के बनाये हुए कर्म के सारे विधान स्रिष्टी के सारे नियम तोड़कर भक्त के आगे हाथ बांद कर खड़े रह जाते हैं और वो अपने भक्त की आन रखने पर विवश हो जाते हैं इसलिए इस समय भरत का परला भारी है राम भरत का प्रेम निश्चल निश्वार्थ है और वो तुमारा अनन्य भक्त है तुमारे प्रेम की जीत हुई भरत परंतु याद रखना प्रेम का भी एक विधान है उसके भी कुछ नियम है प्रेम की असली शक्ती उसके निश्वार्थ होने में है और जब प्रेम निश्वार्थ होता है तब वो कुछ नहीं मांगता अपने प्रेमी को कुछ देना चाहता है उसका सुक उसकी प्रसंदता के लिए वो सब कुछ लुटा देना चाहता है इसलिए इस समय तुम यही निरने करो कि तुम अपने राम के लिए क्या दे सकते हो प्राणों से बड़ी कोई वस्तु नहीं होती महराज मैं श्री राम के लिए अपने प्राण दे सकता हूं प्राण देना सरल काम है किन्तु अपनी प्रेमी के लिए कभी-कभी जीना कठीन होता है यदि तुम सच्चे भक्त हो तो स्री राम के चर्णों में बैठकर उनी से पूछो के उनकी प्रसंदता किसमें है और वो जो कहें वही कार्य प्रेम की पूजा समझ करो कि आपने मेरी आँखों से स्वार्त के सब पर्दे हटा दिया अब तक मैं केवल अपनी कर्तव अपनी कीरती की बात सोचता था और उसे प्रेम समझता था कि फिर भी आपने मुझे चिता कर मुझे भक्ती का दान दिया है मैं जनम जन्मांतर तक आपके इस उपकार करूनी रहूंगा अजया आप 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 भाई यह पर और कि थे एंद एड़े ऐड़ को आड़े अवे अजय कही आ भाई में भाई अजय का इस प्राइड कि अज अजय का करना है जीतने वाले नीचे नहीं बैटते भरत मेरे भाई आज राम तुम्हारे प्रेम के सामने हार गया क्यों राज्य तुम मुझे देने आये हो मैं उसे स्विकार करता हूं परन तु पिताश्री का वचन भी जूटा नहो इसलिए मेरी तुमसे प्रार्थना है चौधा वर्ष तक मेरे इस्थान पर तुम उस राज्य भार को सभालो परन तु भाईया मैं तो अब बहुत बालक हूं मुझसे राज का शासन नहीं किया जाएगा गुरुदेव आरे सुमंत्र और अन्य मंत्रिगण उसमें तुम्हारी साहता करेंगे कुरुदेव की आज्या से सारे कारे करोगे तो कठिनाई नहीं होगी सारे कारे सुगंता से होते रहेंगे और चौदा वर्शमाद आकर मैं अपना राज्य तुमसे ले लूगा भड़े निर्मोई हो भया प्रेम का कोई मोल नहीं आका प्रेम किया है तो बिन मोल बिक जाओ अच्छा तुम एक जाता हूं शायद 14 वर्श का बिजोई मेरे पापों का प्राश चित कर दे परूं तु एक बात याद रखना भाई है जादा वर्श के बाद यदि आपने आने में एक दिन की बिदेरी की तो इन चर्णों की कसम खाकर कहता हूं आप अपने भरत की चिता जलती देखेंगे नहीं भरत नहीं भाईया मैं तुझे बचन देता हूं मेरे आने में एक दिन की भी देरी नहीं होगी भाईया कुछ मांगू तो दोगे पगले तु मेरे प्राण मांग ले तो इसी खशन दे दूगा बोल क्या चाहिए तुझे मुझे अपनी चरण पादुखा देदो चरण पादुखा हाँ भाईया आपका राज्य तो आपके इस सेवक के पास आपकी धरोहर के रूप में होगा जब आप नहीं होंगे तो सिंगासन पर कौन बैठेगा मैं आपकी पादुखाओं को आपका राज चिन बनाकर सिंगासन पर रब्दूँगा और नित्ति प्रति उनका आशिरवाद लेकर ही आपका राज कार्य करूँगा लेकर में हो जएत भादवा राद्पाद में अख़ाद लेकर है तोसक्ति आपका मैं ≽ महात्मा भरत तुम धन्य धन्य हो तुम्हारी सदा जय हो भाईया एक बार अपने चरण इन पर रखतीची प्रभुकर क्रिपा पाउरी दी कि सादर भरत शीष धरी लीड़ी राम भक्त ले चला रे राम की निशान राम भक्त ले चला रे राम की निशानी शीष पर खड़ाओं अक्कियों में पानी राम भक्त ले चला रे राम की निशानी राम भक्त ले चला रे राम की निशानी शीष खड़ाओं ले चला ऐसे राम सिया जी संग हो जैसे अब इनकी च्छाओं में रहे गी राजधानी राम भक्त ले चला रे राम की निशानी राम भक्त ले चला रे राम की निशानी एक दिन तुम मुझे छोड़कर चली गई थी आज मैं तुझे छोड़कर जा रहा हूं पल चिन लागे सत्यों जैसे चोड़ बर्श कचिंगे कैसे जाने समय क्या खेल रचेगा कौन मरेगा कौन बचेगा कबर मिलन के फूल खिलेंगे नदिया के दो फूल मिलेंगे जी करता है यही बस जाएं फिल मिल जादा पर्श बिताएं राम बिन कच्छिन है एक घड़ी बितानी राम भक ले चला रे राम की निशानी राम भक ले चला रे राम की निशानी तनमन बचन उमगी अनूरागा धीर धूरंदर धीर अचुत्यागा भाव ना में बह चले धीर वीर ग्यानी राम भक ले चला रे राम की निशानी शीश पर खड़ाओं अक्षियों में पानी राम भक ले चला रे राम की निशानी राम भक ले चला रे राम की निशानी अर पहाँ बहुत राम परिंग सुन्टरे भी औरिंग आज खूर्णार्णार्णार्णार्णार्णार्त कर दो कर दो कर दो कर दो मंगल भावन अ मंगल हारी रव हो सुदश रथ अजिर विहारी सीटा राम चरित कति बावन मधुर सरस अरुकाती मन भावन पुनि पुनि कितने हो सुने सुनाए कि यगी प्यास बुझत न बुझाए कि यगी यगी य। कर दो कर दो कर दो सीता राम चरित पतिपावन मधुर सरस्त करुपति मनभावन पुने पुने कितने हो सुने सुनाए यह की प्यास मुझत न बुचाए कितने हो νόто कितने इस बुचाए कि अपकता हृस कि प्यास कि आप सब साक्षी हैं मैंने श्री राम से आयुध्या का राज्य नहीं लिया है कि मैंने केवल जेष्ट भ्राता की आग्या से शासन का कार्यभार संभालने का उत्तरदाइत्व स्विकार किया है कि आरी सुमंति सारे राज्य में खोष्णा कर दी जाएं आयुध्या के राजा श्री राम है परंतु वो पिता के दीरोय वचन का पालन करने के कारण चाहदा वर्ष तक आयोध्या नहीं लड़ सकेंगे अता इस अवधी में उनके प्रतीक स्वरूप उनकी चरण पाधुकाएं इस राज सिंगहसन पर विराज मान रहेंगी आज से कौशल राज्य का राज्य चिन्न भी यहीं होंगी इनकी शरण में प्रजा उसी प्रकार निर्भाई रहेगी जैसे श्री राम की चरण छाया में ही हो राज्य के विधान और इस राज्य में रहने वाले हर प्राणी के धर्म की रक्षा उनका प्रथम सेवक भरत इस कौशल सामराज्य की सीमाओं की रक्षा करना मेरा प्रथम धर्म होगा समस्त मंत्रीगर्ण और राज्य के कर्मचारियों से मेरा एक ही कहना है राजा रामचंद्र की अनुपस्तिती में आपका उत्तरदाइत्व दोगुना हो गया है न्याय का पालें धर्म की रक्षा और प्रजा की निस्वार्थ सेवा में कोई त्रूटी ना रहे प्रम्ध बेताओं विद्वानों और विचारों को से मेरा एक ही नियोरा है राज्य और प्रजा के हित्में जो भी परामर्श मुझे देना चाहें छोटा बड़ा जो भी कार्य हो संकोच त्याग करके मुझे वो कार्य करने के आग्या दें मैं उसे शिरोधार्य करूंगा गुरुदेव यदि आप आग्या दें तो अपने मन की एक बात आपके संमुक इस आशा से निवेदन करूं किया आप उसमें सहमती दें कुमार भरत तुम्हारे सद्विचारों को हम बड़े आदर से सुनते हैं अतावत्स तुमने संकोच अपने मन की बात कहो गुरुदेव जिसका स्वामी वन में तिनको की कुटिया में रहे उसके सेवक को राजमहल में रहना नहीं सुहा था इसलिए आग्या दें मैं भी नगर से बाहर सर्यू के किनारे नंदी ग्राम में एक कुटिया बना कर तपस्वियों के भाती रहूंगा मेरे प्रभु धर्ती पर सोते हैं मैं भी वहाँ एक गड़ा खोद कर अपने स्वामी से नीचे के स्थर पर सोऊंगा वहीं एक पादू का मंदिर बना के कि श्री राम की चरण पादूकाओं को सीहासन पर सुसर्जित करके उनकी आज्या से ही राज्य का कारे भार संभालूगा इसके लिए आज्या चाहता तुम धन्य हो भरत धन्य हो तुम्हें अपना कर्तव्य निर्धारित करने के लिए हमारी आज्या क्या आवश्चता नहीं तुम जो सोचोगे जो करोगे जगत में वही धर्म का सार माना जाएगा धर्म पिता महराज जनक और समस्त गुरुजनों से मेरी यही आचना है कि आप मुझे आशिरवाद दीजिए जिससे मेरे कर्तव विपालन में मुझे सफलता मिले कुमार भरत जैसे परवतों से नीचे की और बहता हुआ नदियों का समस्त जल सागर में एकत्रित हो जाता है उसी प्रकार इस महान रगोकुल में उत्पन्न हुए तुम्हारे पुर्वजों के समस्त सुकृत उनके पुण्यफल और सुन्दर संसकार सब तुम में एकत्रित हो गये हैं तुम्हारा नाम इस संसार में अमर रहेगा तुम जैसे महान मानव ही इस धर्ती पर धर्म का आधार है कि तुम्हारे हाथों में आयोत्या सूंप कर अब मैं निश्चिंद होकर मिधिला जा सकूंगा भवाना सुदोश तुम्हारी रक्षा करें कि पुर्मिला बेहन कि मैं तुम्हारा दोशी हूं कि तुम्हें वन में ना ले जाकर मैंने जो भूल की है कि उसके लिए मुझे क्षमा कर देना कि मुझे पूर्ण विश्वास था कि मैं भईया राम और लक्षमन को अपने साथ आयोध्या वापस ले आउंगा कि परन्तु मैं वहां हार गया कि मांडवी ठीक कहती थी तुम्हें एक बार लक्षमन से मिलाने का वही स्वर्ण मौसर था कि परन्तु भावना के आवेश में मनुष्य की बुद्धी काम नहीं करती है कि मुझे एक्षमा कर दो बहन मुझे एक्षमा कर दो भाईया आप ऐसा कहकर मुझे लज्जित कर रहे हैं आपके महांत्याग के आगे तो हमारे इन छोटे मोटे दुखों का कोई मोल ही नहीं है इस समय यदि हंदुख करें तो आपके महांत्याग का परिहास होगा फिर भी मेरी योर से यदि आपको कभी ऐसा अभास हो तो मुझे अंजान बालिका समझ कर शुमा कर देना तुम धन्य हो अर्विला मैं सीता भावी की महांता का प्रतिवें तुमने देखता हूं तुम्हारे माता पिता धन्य है बेहन तुम्हारे माता पिता धन्य है मा मुझे नंदिग्राम जाने की आज्यात हो मैंने शत्रून को आपकी सेवा का भार सौप कर उसे राजमेल में रहने के लिए कहतिया है वो आपकी हर प्रकार सेवा करेगा आपका आज्याकारी रहेगा आपको कोई कष्ट नहीं होगा दो पुत्र तो वन के दुख भोगी रहे अब तुम भी अपना जीवन कष्ट में बनाना चाहते हो अच्छे मुझे वहाँ कोई कष्ट नहीं होगा मा केवल एक बात का दुख होगा मैं अपने हाथों से आपके स्री चर्णों की सेवा नहीं कर पाऊंगा परंग तो मेरा सेवक धर्म मुझे विवश्ट कर रहा है आप तो जानती है सेवक का धर्म सब से कठोर होता है उसके लिए आप से ख्षमा मांगता हूँ तुम रगुवंचे अपनी करतवे परांता में कितने निस्टूर हो जाते हैं ठीक है जो संकल्प तुमने किया है वो सफल करने में भगवान तुम्हारी सायाता करें मां बस यही आशिरवाद दो तुम्हारे भरत के पग अपने करतव व्यापत से कभी न डोले तुम्हारी सदा जय हो सदा जय हो मुझे तुम जैसे पुतरपा गर्व है बरत मा भवानी तुम्हारी रक्षा करें मेरे माली चरण पाद का धरी शिंघासन करी प्रणाम नित आशिश मागत राम विरहत रंग में दूबे राम प्रेम भूरत सेलागत धर काम निर्वान भरत राम प्रेम बस सब कचु त्यागत राम प्रेम बस सब कचु त्यागत भरत सम नहीं दूजा कोई जागी भरत सम नहीं दूजा कोई जागी भरत सम नहीं दूजा कोई जागी भूशन बसन भोग सुख भूरी मन तन बच्चन तजेतन तोरे तेहि पन बसत भरत बिनुदागा जंच देख तोजिनी चंपक बादा यही अनुराज विराज का संगम पैराग है अनुरागी भरत सम नहीं दूजा कोई जागी भरत सम नहीं दूजा कोई जागी नंदिगाओं करे परन खुटीरा किन निवास धरम धर दीरा जता जू तूसरे मौने पतधारे महिखन तूस साथे दे सवारे असन पसन बासन बृतने माँ इन्हे रहू बखलागी भरत सम नहीं दूजा कोई जागी भरत सम नहीं दूजा कोई जागी नित पूजत प्रभु पावरे प्रीत नर रैसमाद मागी मागी आयसु करत राज काज बभु भाति प्राज कोई बभु भाति कर दो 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 कि मार्डवी कि सब्सक्राइब कि तुम सब्सक्राइब कि मैं आपके आग्या के बिना चलिया है इसके लिए ख्षमा चाहती हूं पति-पत्मी के बीच ऐसे आपचारिक था क्यों कि पति और पत्मी का अधिकार को किसी आग्या की आवशक्ता नहीं नहीं कि मैं पत्मी का अधिकार नहीं मनवाने आई नाथ मैं तो केवल इतना पूछने आई हूं कि मेरे किस त्रूटी किस दोश के कारण मेरे स्वामी ने मेरा इत्याग कर दिया है यह तुम्हारा भ्रम है प्रिये मैंने तुम्हारा परित्याग नहीं किया है तुम तो जानती हो मैं मंदीग्राम किस का रणाया हूं जानती हो स्वामी जानती हो परंतो आप के इस कर्थवे पालन में सहयोग देने से आप मुझे क्यों वंचित कर रहे हैं मेरा भी कर्थवे है कि मैं आपकी इस कठोर तपस्या में अपना पूरा साथ दूँ स्वामी जिस प्रकार सीता दीदी कोवन में अपने स्वामी की सेवा का अधिकार बड़े भाईया को देना पड़ा आज उसी प्रकार आपकी सेवा का अधिकार मैं आपसे मांगती हूँ मैं भी आपने की भांदी तपस विवेश बना कर रहूंगी सारे व्रत्नियम निभाऊंगी और आपके प्रत्येक कारे में अपना पूल सहयोग दोंगी नाथ मेरी सेवा मेरे सही अमी आप कभी कोई त्रूठी नहीं पाएंगे स्वामी बस आपके दर्शनों का सुख मिलता रएगा मुझे इतना से सुख तो मुसे मत जीने स्वामी इतना से सुख तो मुसे मत जीने तुम मेरी तपस्या मेरे करतवे में सहयोग देनी की बात केवल मुझ से कह रही हो देवी फरन तु कारे उसके विपरित कर रही हूँ और यह मैं विपरित कर रही हूँ यह कैसे कह दिया आपने हाँ, सहयोगी तो वही होगा, जो मेरा कारे बांट ले, जिस कर्तवे को मैं पूरा न कर सकूँ, उस कर्तवे को पूरा कर दे नाथ, वही तो मैं भी कह रही हूँ, परन्तों आप मुझे उसका अफसर्त देजिये कहिए, आपका कौन सा कर्तवे अधूरा पड़ा है, जिसे माडवी पूरा कर सके माता कौशल्या की सेवा हाँ माडवी, उनका इकलाता पुत्र वनवास काट रहा है, उनकी बहु भी उनके पास नहीं है इस समय उनकी सेवा कौन करेगा, पुत्र वियोग की ज्वाला से जब वो पीडित होंगी, तो उन्हें सांतवना कौन देगा, उन्हें धाड़स कौन बंधाएगा, उनके आशू कौन पोचेगा, ये सारे मेरे करतव वे हैं जो तुम्हें निभाने चाहिए अपने सुक की बात भूल जाओ मांडवी, इस समय हम दोनों को दूसरों के दुख बाटने चाहिए यदि तुम सच मुझे सहयोग देना चाहती हो, तो राज बहल लोड जाओ, और माता कवशल्या की सेवा में डूब जाओ मांडवी, तुम से दूर रहकर पीड़ा तो मुझे भी बहुत होगी, परंतो इस समय हमारी पीड़ा हमारे कर्तवे के आगे बहुत गौन है आप थन्य है आरे, आप थन्य है, मुझे आप पर गर्व है आरे, मुझे आप पर गर्व है आप संथ जनों के सत्संग और प्रेम पूंट साथ व्यभार से हमने बड़े आनंद और शांटी के साथ इतना समय चित्रकूट में व्यतीत किया है आप से बिछुडते हुए हमें भी आत्मी जनों से अलग होने जैसी कसक हो रही है तो चित्रकूट छोड़कर क्यों जा रहे हैं प्रभू? मुझे भय है कि हनारे और यहां रहने से आपकी शांती बार-बार भंग होने की संभाव ना है भरत बड़ा भावुक है नजाने उसकी मन में किस्से में क्या आ जाए और फिर सारा सना जोड़कर यहां चला आए कई अयोध्यवासी भी यहां आना आरंब कर देंगे इसलिए यही उचित होगा कि हम दंड कारणने के भीत्री भाग में चले जाए हमें आग्या दीचे कि हमें आरंब कर देंगे कि हमें आरंब कर देंगे कि महारानिक कह गई कि दास के लिए क्या आज्या है कोई आवश्यक्ता थी कोई समस्या थी तो किसी प्रहरी के हाथ संदेशा भेज देती कि आपकी आज्या का पूर्ण रूप से प्लम किया जाता आपको इस प्रकास स्वैंबि यहां आने का कष्च नहीं करना चाहिए तुम्हारे कहने का अर्थी यह है कि मैं यहां नहीं आ सकती जब आयोत्या की प्रचा का हर प्राणी अपनी समस्या लेकर तुम्हारे पास आ सकता है तो तुम्हारे मां तक क्यों नहीं आ सकती क्यांके आप महारानी हैं और माय राजा राम का एक कर्म चारी महारानीयों का कर्म चारीयों के पास आना शोभा नहीं मुझे महारानी किया एक बार मा कहो इक बार मा कहो कैसे कह दू जिसे माहा कहता था उससे तो महारानी कहके पुर्ड और मुझे मात्रु विहिं ग्याट मेरे रिदे में अपने मां का जो सुन्दर चित रंकित है वो आप से नहीं मिलता महरानी मेरी मा तो एक स्वच निर्मल नदी की तरह थी जिसमें सरवदा स्नेह और मंता की लहरे हिलोरे लेती थी और आप आप तो एक सूखी हुई जील की भाती है जिसमें अपके वल पाप और कपड का कीचर रह गया है कि ख्रपया मुझे मेरी मरी हुवी मा की याद मत दिलाई है मेरे पास रोने का समय नहीं है को आपकी क्या समस्या है मैं मैं भी यहीं नंदी ग्राम में रहना चाहती हूँ यह स्थान तपस्वियों के लिए है यहां राज महल के सुख नहीं मिलेंगे मैं भी तपस्विन के पाद जीवन बितीत करना चाहती हूँ तपस्वियों के जीवन बिताने का अधिकार हर किसी को नहीं हो सकता हर किसी रह चलते कप्टी स्वार्थी और दंभी को तपस्वियों की पद्वी नहीं प्रदान की जाती महारा नहीं ही अना आप अख़ए कि भी कितना करें कि आपने केवल राज मांगा था उसके लिए आपने अपने पती के प्राणों का बलीदान कर दिया अपनी संतान को देश निकाला दे दिया कि आपके इतने बड़े बलीदान को हम विर्थ नहीं जाने देंगे इसलिए हम आपको महरानी के ही स्थान पर रखेंगे आपको राज महल के सुखों से वंचित नहीं किया जा सकता मुझे राज महल का सुख नहीं चाहिए भरत मुझे राज महल का सुख नहीं चाहिए राज म मुझे विश्की समान लगता है। मैं रात को सो नहीं पाती भरत, हिदो में एक कंदन, एक चीतकार सा उभरता रहता है। जीवन एक परस्तल के समान सुना हो गया है। भरत, आशु जब बहते हैं तो ऐसा लगता है जिसे आखों से अगनी के ज्वाला निकल रही है। पढ़त, मुझे दया कर, मुझे दया कर, मुझे पापकर इने को इस कुटिया में एक दासी बनकर एक कोड़ी पढ़ी। कदाशित, मुझे पापनी को थोड़े शांती मिल जा। मुझे राज महल में रहने का गोर दंड मत दे, बरत मत दे जिसे आप गोर दंड समझती हैं, कदाचित उसी में आपका भला हो इस पीड़ा से मत भागो अपने कर्मों के फल स्वरूप पाई वी पीड़ा से भाग कर किसी कुटिया की कौने में छिप जाने से न मन की शांती मिलती है ना ही तपस्या होती है आपकी तपस्या तो इसी में है, कि आप पश्चा ताप की अगनी में निरंतर जलती रहे रेश्मी बिज़ाउनों के विच्छुआ आपको काटते रहे जिससे आपको यह पता चल जाए कि धन, संपत्ति और साम्राज जैसे मन की शांती प्राप्त नहीं होती उसी पीड़ा से आप अपने पापों का मौन चुका सकती है कधाचिक, कधाचिक इसी से आप भाप मुक्त हो जाए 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 माहरानी कहके आपकी तपो भूमी राज महल में है कर दो जाए critical सिसार एर ते जाए जडर श्रार केसे GUY रभाप भूमीं है की ऊज्डार हो जा जाए जाए कि तल्मी खिए जाए जढ जाए मैं हो लाए का ये जाए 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 के जाए जाशवीं कैनो Mाह जाए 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 जा सवामानी मभू तकित आए 가는 की तो मैया तेने काठानी मन में राम सिया थेज दैरी बन में तो मैया थेज दैरी बन में तेरो ही जायो जद पी भरत तेरो ही जायो तेरी करनी देख लजायो अपनौ पत तने आप कवायो भरत की नजरन में राम सिया थेज दैरी बन में हतीली तैने काठानी मन में राम सिया थेज दैरी बन में महल छोड़ वहां नहीं रे मलाईया महल छोड़ महल छोड़ वहां नहीं रे महल छोड़ वहां नहीं रे मलाईया सिया सुक मारी संग दो भाईया काहू पिछ तर्य भी जत होंगे तीरा में हन में राम सिया थेज दैरी बन में दीवानी तेहे काठानी मन में राम सिया थेज दैरी बन में राम सिया थेज दैरी बन में कोसल्या की छिन गई बानी कोसल्या की छिन गई बानी रोए न सकी उर्मिल दीवानी के कई तू बस एक एरानी रह गई महलन में राम सिया थेज दैरी बन में दीवानी तेहने काठानी मन में राम सिया थेज दैरी बन में राम सिया थेज दैरी बन में राम सिया थेज दैरी बन में कर अथ भनाराना पानी हाःगाःगाःगाःगाःगाःगाः ईयू प्लाइगाःगाःगाःगाः वाह वाह महरानी केकी कि अपना नाम इत्हास में अवर कर दिया कि आ अंब कर दिया कि यहां योध्या कांड समाप्त होता है मेरी दृष्टी में यह रामायन का सबसे महत्वपून कांड है जिसमें मानव की महानता और उसका आधर्श रूप अपने उचितम स्तर पर दिखाई देते हैं दूसरी और नीचिता और स्वार्थ प्राइनता की सीमा भी कैकरी के रू कर्मों के फल मैं चाहने पर भी भूगने पड़ते हैं केवल एक बार ये कह देने से कि मुझसे भूल हो गई है मुझे क्षमा कर दो या क्षणिक पश्चात आप से ही कर्म फल नहीं मिट सकता उसे पूर रूप में भूगना पड़ता है जैसे भरत ने काखई से कहा कि आप छी राम का प्रमुख रूप प्रकट होता है एक कर्म निश्ट्यागी का एक सन्यासि का जिसके लिए मुने मुर्यादा पुष्छोतम चैते हैं वो चृत्र भी यहीं लिख रहे है आयोध्या कान में एक सी महान चृत्र एक एक करके उवे औरे हैं सीता जो एक ही नियम जानती है हर हाल में पतिचर्णों में ही रहना और उनकी सेवा करना लक्षमन जो उद्दंड है प्रंतु राम की अनन्य भग्ति उसे अपनी सीमा में बांदे हुए है भरत जिसके लिए स्वयम श्री राम कहते हैं कि तीनों लोखों में आज तक तुमारे जैसा महात्मा ना पैदा हुआ है ना होगा महांदश्रत जिसके लिए श्री राज कुपालाचारी ने लिखा है कि वो वेदूं और शास्त्रों का ग्याता था वीर और प्राकरमी ऐसा कि देवास और संग्राम में देवताओं को भी उसकी सहायता की आवश्यक्ता पड़ी प्रंतु जो एक असाब धानी के क्षण में एक नारी को दिये हुए अपने ही वचन के जाल में फंस गया कौशल्या का चित्र इतना महान कि भरत ने जब कहा कि यदि आप कह देंगी तो राम वापस योध्या चले जाएंगे तोनों ने कहा कि माँ अपने सुख के लिए अपने पुत्र को उसके धर्म मार्ग से हटाने की बात कभी नहीं कर सकी चित्र कूट में जैसा महाराज जनक ने कहा सामराज पाने की लालसा में कई युद्ध हुए हैं और होते रहेंगे प्रंतु सामराज छोड़ने के लिए उस त्याग और बलिदान के लिए दो भाईयों का ऐसा युद्ध इतिहास में कभी नहीं हुगा अब यहां से हम देखेंगे वो कांड जहां से श्री राम के जीवन का मुख्य उदेश्य हो जाता है आतताई और आसुरी शक्तियों का विनाश इस कांड में श्री राम इसी लक्ष की और अग्रसर होते हैं अच्छा राम राम मंगल भामन अमंगल हारी रव हो सुदश रथ अजिर विहारी सीता राम चरीत पति पावन मधुर सरस अरुकती मन भावन पुनि पुनि कितने हो सुने सुनाए कि अगी प्यास भुझत न भुझाए कि अगी प्यास भुझत राम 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 सीता राम राम पति पावन मधुर सरस अरुकती मन भावन पुनि पुनि कितने हो सुने सुनाए कि अगी प्यास भुझत न भुझाए आगी आगी आगा कि अम्हारी और से महराज को धन्यवाद कि येगा ने ओन्हें आकर अवद्या के राजवन्ष को एक खोर संकड़ से बचा गिया तो मुझे भैता कि भरत भावना के आविश में आकर नजाने क्या कर बैठत हमें आपका भी धन्यवाद करना है यह आयोध्या पर विपत्ति का समय है ऐसी समय में आपके चारों पुत्रियों ने ऐसा आदर्श चरित्र दिखाया जिसके संसार में कोई तुल्ला नहीं हो सकती मेहिं का दुख इनकी पेड़ा समझ सकती परंतो इन्हों ने अपना दुख कभी व्यक्त नहीं होने दिया हमारे सेवा में अपना सर्वस्व लगा दिया जैसे यह पुत्र वधु नहीं हमारे अपने बेटिया को राजमाता इस समय यह सचमुझी आपकी बेटियां हैं मेरी नहीं मेरा नाता तो विवा के दिन ही समाप्थ हो गया यह इनका सवभाग्य है कि जिने आप जैसी महान माताय मिली है आपकी कोख धन्य है राजमाता ऐसे पुत्र रत्न कई जन्मों के पुन्य से प्राप्थ होते हैं एक से एक महान जिनके कारण आज हमारा मस्तक गर्व से उंचा हो गया है महराज में मुझे कहा कि जाने से पहले राजमाता कउशल्या के चरन चुकराना ऐसी वंदनिय माता के पुन्य प्रताप से ही विचा संतान में दिव्य संस्कार आते हैं कि नहीं महारानी नहीं आप हमें लच्जिद ना करें कि पहले से ही हम आपके दूशी है कि हम इन सबको कोई सुख नहीं दे सके अब सिता कोई देखा राज रानी बनाने का वचन देकर महाराज उसे मिधिला से लाये थी पर तो हमें उसे वन के काटों में नंगे पाव भेच दिया राज रानी होना तो एक साधारन बात थी मेरी सिता को आज वह पद प्रप्त हुआ है जहां सारा संसार उसकी बंदना करता है यह आप ही के आशिरवाद का फल है राज माता उसमें मेरा कुछ नहीं मा की शिक्षा ही बेटे को अच्छा या बुरा बना सकती है यह आप ही की शिक्षा का फल है जो आज सिता ने हम सब नार्यों का गवरों पढ़ा दिया है जब भी इतियास महान-पतिव्रताउं का व कि राज माता के मुख से तुम तीनों की प्रसुंसा सुनकर मेरा रजय गद्गद हो गया कि अपने बड़ी दीदी सीता को देखो अपने उत्तम आचरम से कैसे उसने सभी प्राणियों का आधर प्राद किया का उसी की भाति तुम तीनों को भी त्याग और सेवा के करतीमान सापित करने चाहिए अपनी तीनों ता साथो का समान रूप से आधर करना चाहिए और किसी भीध भाव के बीना तीनों की सेवा करना तुम्हारा कि राज माता कईके का विशेष ध्यान रखना चाहिए वो इस समय पस्चाताप की अगनी में जल रही है कि उन्हें विशेष ने और आधर की अविश्यक्ता होगी कि उनसे एक ही सीख्षा सीखनी चाहिए कि किसी मंथ्रा जैसी घर फोड़ी की चिकनी चुपड़ी बातों के बहकावे में आकर अपने कुल की एकता को नहीं तोड़ना चाहिए कि यह तुमारा कर्दव्य है कि अपने अपने पती पर ऐसा प्रभाव डालो जिससे चारों भाईयों का प्रेम परस पर बढ़ता रहे तुम लोग दुखी हो फिर भी इस समय मैं तुमको मिधिला आने के लिए नहीं कहूंगी कि तुम्हारी ससुराल पर यह विपत्ती का समय है इस समय अपने पतियों माताव और समस्त बंदू-बंदोवा का दुख बाटना ही तुमारा घर्म है कि चौदा वर्ष के पस्चाथ जब यह दुख के बादल छट जाएंगे जब तुम्हारी ससुराल में चारो और आनन्द होगा उस समय तुम्हारे मैंके के द्वार कि तुम्हारे स्वागत के लिए खुले होंगे प्रुख आनना जब प्रुख भाटना जब तुम्हारे मैं और टो श्रिमान पहरशी से निवेदन कीजिये कि महाराज दश्रत का पुत्र राम सीता और लक्ष्मन सहिद उनके दर्शनों की आज्या चाहता है अहम ब्रह्म मास्मी स्री राम लक्ष्मन देवी सीता सहिद आपके दर्शनों की आज्या चाहते हैं राम आग है आज कितना शुप दिन है हम सुएम उनका स्वागत करेंगे कि अधरी के आश्रों में तुम्हारा स्वागत है आयूश्मान भव सुभाग्यवति भव कल्यान हो पधारो आजारो टकट एको प्रहांई रसे लिए ट नहिंदा सुनगे लिए और दिए। महादेवी मैं दश्रत पुत्र राम अपने अनुज लक्ष्मन और भार्या जनक सुता सीता सहित आपके श्रीचरणों में प्रणाम करता हूं आयुश्यमान भवा अखंड सौभाग्युवति भव देवी सीता को अपनी कख्ष में ले जाव इनका सत्कार करो तथा विश्रांती प्रदान करो सीते विश्ववंदनिये महासती अनुसुया के दर्शन के लिए देवता भी तरस्ते हैं यह वही परम तपस्विनी हैं जिन्होंने एक समय जब दस वर्ष तक बर्शाना होने के कारण यहां की धर्ती दग्द हो रही थी तो अपनी घोर तपस्चा से गंगा को प्रसंद किया और उसकी एक धारा को यहां चित्रकूर तक ले आई जो पवित्र मंदाकिनी के नाम से प्रसिद हुई इसकी अतिरिक्त इन्होंने कई बार परिहास ही परिहास में बड़े बड़े देवताओं को भी पराजित किया है एक सती के दर्शन से तो पुन्य मिलता ही है परंतु महासती के दर्शन से तो लोग पर लोग दोनों सवर जाते हैं जाओ इनके श्री चर्णों में बैठकर जीवन लाब उठाओं तु मेरी बहुत बड़ाई कर रहे हो राम परंतु तुम तो जानते हो कि ये सब कुछ केवल पती चर्णों की एक निश सेवा का ही फल है और कुछ मैं नहीं जानती बाकि सब कुछ देव जानते हैं आउसी तेस अधारो आसन ग्रहन करो राम हमें बहुत दिनों से तुम्हारी प्रतीक्षा थी तुम्हारे चित्र कूट में आगमन का पता चला तो हम इसी आशा में थे कि तुम इस आश्रम में अवश्य आओगी आज तुम्हारे आने से ये आश्रम धन्य हो गया ये तो आपकी उदारता है भगवन जो आप अपने सेवक का मान बढ़ा रहे हैं मुझे इससे पहले ही आपके दर्शनों को आना चाहिए था इस देरी के लिए ख्षमा करें आज हम इन पावन चरणों में बैठकर धन्य हो गए राम संफून प्रभुता पाकर भी तुम इतने विनम रहो इसी से तुम समस्थ प्राणियों का मन मोह लेते हो नगरस्थो वनस्थो वा शुभोवा यदि वा शुभह या सांग स्तरीणां प्रियोभरता ता सांग लोका महुदया तुह शीला काम वृतोवा धनेर्व परिवर्जितस्तरीणांग आर्या स्वभावनाम पर्मम देवतम पति पुत्री अपना स्वामी ही स्त्री का आराध्य देवता होता है वो राजमहल में रहता हो या कुट्या में वो भाग्य विहीन हो अथ्वा धनहीन ही क्यों नहों उत्तम सुभाव वाली नारियों के लिए वो सर्वश्रेश देवता के समान है अभी जो तुमारे पती ने मेरी शक्ती की इतनी प्रशंसा की उसके लिए मैंने और कुछ नहीं किया केवल मन, वचन और कर्म से अपने पती की एक निष्ट सेवा की है नारी केवल इतना ही कर ले तो बड़े बड़े देवता उसके समक्ष जोग जाते हैं देवता कई प्रकार से नारी की परिक्षा करते हैं, कई प्रकार का प्रलोभन भी देते हैं परन्तु जो नारी अपने धर्म पर अडिग रहती है, तो देवता तो क्या, सारी स्रिष्टी का विधान उसकी आग्या के आधीन हो जाता है। मैंने अपने जीवन में यही अनुभव किया है, पती से बड़ा हितकारी, मित्र और बंधू और कोई नहीं होता, वही नारी को दोनों लोकों में सुक पहुचाने में समर्थ होता है। सीते, मुझे यह जानकर बड़ी प्रसनता हुई, कि तुम अपने बंधू बांधवों को छोड़कर, राजमहल का सोख त्याग कर, वन में जाते हुए अपने पती का आनुसरन कर रही हो। सुक में तो सभी साथ देती हैं, परंतु विपत्ती में जो साथ दे, वही अरदांगनी है। सीते, मित्र और नारी की सच्चे परिक्षा आपतकाल में ही होती है। धीरजधारम मित्र अरुदारे आपतकाल परतिये चाई। एक इधारम एक ब्रत नेमा, काई बचन मन पती पद प्रेमा। माता, मेरी माता ने भी विवा के समय यही सिक्षा दी थी। मेरी पूजय सासुजी ने भी वन जाते समय यही उपदेश दिया था। अब मुझे आशिरवात दीजे कि मैं आपके बता हुए आदर्श का पालन कर सकूँ। सीते, मैं अपनी दिव्य दृष्टी से देख रही हूँ। कि आने वाले समय में नारियां तुम्हारा नाम स्मरन करने से ही पती व्रध धर्म पालन करदे का बल प्राप्ट करेंगी। इससे मुझे अपार संतोश होता है। मैं अपनी प्रसंता कैसे व्यक्त करूं। अपने अनूठे वचनों से नारी आदर्ष की शिक्षा देकर ही आपने मुझे धन्य कर दिया है। पूझे माता जी, आपका आशिरवाध ही मेरे लिए अमुल्य निधी है। सीते, इस मिलन की स्मिती में मैं तुम्हे कुछ उपहार देना चाती हूँ। मेरे पास देव्या भूशन, अंगराग, अनूलेपन और पवित्र परिधान है। जो मुझे देवताओं ने उपहार स्वरूप दिये थे। वो मैं तुम्हें देती हूँ। ये वस्त्राभूशन मैं तुम्हें देती हूँ। जिसे धारन करने से तुम्हारे पती भी ब्रसन होंगे। ये सब देवांगनाओं का दिया हुआ उपहार है। सुहागन स्त्री को अपने पती के सामने सदा सुंदर ही दिखना चाहिए। उससे पती का मन प्रसन होता है। और स्त्री को उसका पिशेश स्नेह मिलता है। ये वस्त्र या भूशन कभी मलीन नहीं होंगे। इस अंगराग और अनुलेपन का प्रयोग करने से तुम सरवदा यूगती ही दिखाई दोगी। सीते, अब तुम ये वस्त्र और आभूशन मेरे सामने धारन करो। जिससे तुम्हें इस दिव्य परिधान में देखकर मुझे भी सुख मिले। हाँ सीते, ये सब कुछ तुम्हारे लिए हैं। तुम इसे धारन करो। जो आगे। यहां से आगे जो वन है, राक्षसों के उत्पात के कारण। उसमें रिश्यों और तपस्यों के लिए कोई सुरक्षा नहीं रही। वो लोग नर्भक्षी हैं। जो तपस्वी और ब्रह्मचारी अपवित्र या असावधान होते हैं। उन्हें वो लोग मार कर खा जाते हैं। तुम्हारे राज्य की सीमा पर रिश्यों को अभय प्रदान करना तुम्हारा करतव्य है। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं महर्शी कि अपने वनवास की समस्त अबधी में इस तंड कारणने के चारो और स्थान स्थान पर बने हुए समस्त रिश्य आश्रमों में एक प्रहरे की भाती घुमता रहूंगा। ताकि वो आश्रम सदा के लिए राक्षसों के भाई से मुक्त हो जाए। अब आप ही मेरा मार्ग दर्शन केजिए कि मैं कहा कहा जाओं और किस मार्ग से जाओं। राम सबसे पहले तुम शर्भंग रिशी के आश्रम पर जाओ। वो बहुत काल से तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहे हैं। उनके पास समय बहुत कम रह गया है। इसलिए तुम पहले उनके दर्शन करो। किंचित सावधानी से जाना। इस मार्ग में विराधनाम का एक नर्वक्षी राक्षस घूटा रहता है। वो तुन्हें शर्भंग राश्रम से पहले या वहां से आगे जाने पर मिलेगा। आप चिंता न करें मुरिनात। मैं आपका आश्र समझ गया। इस तंड कारण्य को राक्षसों के भाई से सदा के लिए निश्कंटक कर दूं। इसके लिए मुझे आशिरवाद दीजिए। मेरा आशिरवाद सदा तुम्हारे साथ रहेगा। माता अंस्या ने इतने सारे अबोशन दिये हैं। में मानी ही नहीं। माता के यहां आकर बेटी को कुछ दिये बिना विदा करना अब शकुन होता है। इन रथनों और आपुशनों से बढ़कर जो नारी धर्म का उप्तेश आपसे प्राप्त हुआ है। इतना महाल और पवित्र उफार है। सदा सुखी रहो बेटी। सीपे, तुम बहुत भागिशानी हूँ। करना महाया हुआ है। झाल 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 मैं विराद राक्षा सूँ तुम जैसे तपस्वियो कमाज खाकर मैं मस्त रहता हूँ इस सुन्दर इस्तिरे को अपनी भार्या बनाऊंगा झाल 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 को झाल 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 को झाल झाल चर्द रूर चकश रघ्ड, चर्द ब कर दो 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 लक्षमन यहीं शर्भंगमुनी का अश्रम है कर दो कर दो कर दो कर दो दो देवलोक से कोई देवता चौर्भंग मुनी से मिलने आए परणाम मारशी शर्भंग शुब आगमन के लिए धन्यवाद दिवराजेंद्र माहत्मन हम आपको सदय अपने लोक में ले जाने के लिए आये हैं सदय जाना तो कोई बड़ी बात नहीं परण तो हम उसके पक्ष में नहीं जब हमारी इच्छा होगी हम स्वयम जाएंगे क्यों होने राज यह प्रतिष्ठा तो किसी विरले को मिलती है परण तो इस से प्रकृति के नूमों का उलंगन होता है देवराज मानुई दे में किसी जीव का दूसरे लोक में जाना प्रकृति विरुद्ध है भी अपनी तपश्या के द्वारा कोई प्रकृति पर विजय प्राप्त कर ले तो भी अकारण उसे तपोभल का प्रदर्शन नहीं करना चाहिए इससे उसके अंदर दंभूत्पन होता है जिससे उस लोक में उसका शीगर पत्न होता है इसलिए हम अपनी इच्छा से हिस दे का त्याग करेंगे उसका समय भी आ गया है मुनिश्रेश्ट हम जानते हैं किम्तु इस समय हमारे आश्रम में एक विशेश अतिति का पदारपन हो चुका है उनका स्वागत सदकार किये बेन जाना हमारे लिए उचित नहीं होगा जैसी आपके इच्छा करेंगे इच्छा आए श्रापन होगा आपके इच्छा करेंगे इच्छा करेंगे इच्छा रुष्ष्छा ऐस्मान भार आए श्मान भार कि सवभाग्य बद्भा कल्यान आगए राम तुम्हारा स्वागत है महरशी अत्री ने तुमसे सत्य कहा था हम तुमारी प्रतीक्षा कर रहे थे इस धर्ती पर हमारा समय समाप्त हो गया है इसलिए देवराज इंद्र हमें सदे अपने लोक में ले जाने के लिए आये थे मैंने आपका बारतालाप सुना है मुनिश्वर देवताओं के राज इंद्र के निमंत्रं को ठुकरा कर आपने ये सिद्ध कर दिया है कि जब मानव पून कर्म योगी और स्वार्थ रहित हो जाए तो उसका इस्थान देवताओं से भी उचा हो जाता है मानव यदि अपना धर्म और मानवी कर्तव पूरा करे तो उसे देवताओं के पीछे भटकने की कोई आवशक्त नहीं रहती देवता स्वयम उसके आगे भीची हाथ बांधे फिरते हैं स्वार्थ से मुक्त कौन है राग्वेंद्र हमें भी स्वार्थ था हम दिव्य द्रश्टी से देख रहे थे महर्शियत्री से मिलकर तुम हमारे पास आ रहे हो तुम्हारे दर्शन की लालसा में हमने इंद्र के निमंत्रान को तुछ्छ समझा आज तुम्हारे दर्शन पाकर हमारे कई जन्मों के पुर्ण में सुखल हो गए पूरुशोत्म भगवन आप मेरे पिता समान पूझे हैं और हर पिता अपने पुत्र के स्नहें में ऐसे ही भाविवोर रहता है हे राम जिस प्रकार किसी सद्ग्रस्थ के द्वार पर कोई सद्ग्रस्थ हुआ जाए तो उसे कुछ दान देना सद्ग्रस्थ का धर्म होता है उसी प्रकार जब किसी सद्ग्रस्थ के द्वार पर कोई सद्ग्रस्थ आ जाए तो उसे आशिरवाद आत्मज्यान की शिक्ष अपने तपबल से हमने कुछ दिव्य लोगों की से ध्यार जित की है आज देहत्याग से पूर्ण अपने वो सारे लोग हम तुम्हें प्रदान कर देना चाहते हैं इन्हें स्विकार करो राम बहामुनी मैं आपके इस अनुग्रह का सदय विर्णी रहूंगा परंतु मेरे लिए आपके दिये हुए इन दिव्य लोकों को ग्रहन करना उचित नहीं होगा ऐसा क्यों कर रहे है विर्ण क्योंकि मैं समझता हूं कि जो लोक किसी सादू महत्मा के पास उनके तपोबल से कमाई हुई शक्ति के सहरे अपने दुख मिटाने या महत्मा के पास सोख और संपत्ति मांगने जाते हैं वो उस लज्जा ही इन चोर की भाती होते हैं जो दूस अचिन के बाद देजिये आपकी भाती ने अपने ही करणों के बल पर यह शक्ति वो ग्यान पोनिस्वार्द भाव प्राप्त करूं जुमानों को देश्ताओं से भी उचा उठाता है कि मुझे अपने ही कर्नों के बल पर वो सब कुछ प्राप्त करने दीजिये पति सुन्दर तुम ने अपनी मर्यादा के अनुकूल वचन कहे हैं राम तुम इस मानवी जीवन में अपने कर्म और पराक्रम से मानवी इतिहास में मर्यादा का आदर स्थापित कर सकोगे यहीं अमारा आशिरुवात है आव हमारा अंतिम प्रणाम स्विकार करो और हमें अनंतपत पर जाने की आज्या दो कर दो कर दो कर दो यह क्या हुआ अभी यह? मुनिवर शर्भंग अपनी योग अग्मी में अपने पार्थिव शरीर और उसके समस्त संसकारों को भस्म करके एक अविनाशी पद्गी उर्चले गए हैं ओओ ओओ मंगल भावन अमंगल हारी त्रव हो सुदशरत अजिर बिहारी सीता राम चरीत अतिपावन मधुर सरस अरुकती मन भावन पुनी पुनी के तरने हो सुने सुनाए कि यकी प्यास मुझत न भुझाए व्यास प्यास प्राव व्यास स्टीटाराम चरित हतिपावन मधुर सरसर अरुखती मनभावन पुने पुने कितने हो सुने सुनाए ये की प्यास बुझत न बुचाए राम लखन सिया भ्रवत अरन्य राम लखन सिया भ्रवत अरन्य। ब्रहमत अरन्य। करत भिरत मुनियन को धन्य। करत भिरत मुनियन को धन्य। राम लखन सिया भ्रहमत अरन्य। देखत बारहत भ्रवत अरन्य। राम लखन सिया भ्रहमत अरन्य। राम लखन सिया भ्रहमत अरन्य। उर्मिला। यह थे भी मंतिर में। क्या कर रही हो मेरे बैंक। कुछ नहीं वीदी। उनकी याद का दीपक जला लिया है। लोग रिदे की अगनी को आसूं से बुझा लेते हैं। पर उन्तु मेरे लिए आसूं बहाना, मना कर गहना। इसलिए अगनी से ही अगनी का उपचार कर रही है। और्मिला। मेरे बैं। श्री राम ये शम्शान नहीं कभी समत्र आश्रम था। और ये उजड़े हुए आश्रम। जानते हैं किन निर्वल पुराणियों के हैं। वान प्रस्त आश्रम में पालन करने वाले महत्माओं के। वीतरागी ब्रामणों के। जन सेवा में जीवन व्यतीत करने का वृत लेकर आए हुए संत जनों के। जिशियों, मुनियों और तापस जीवन व्यतीत करने वाले साधू जनों के। मानवता के ऐसी जगन हत्या करने वाले आतताई कौन है। हे सरवग्य शब कुछ जानकर भी अंजान बनकर पूछ रहे हैं। जिन अत्यताई अत्याचारियों के तराज से उधार पाने के लिए महारशी विश्वामित्र आपको अयुध्या से ले गए थे। उन्ही दुष्ट दानवों और असुर्शक्तियों ने इन निर्दोस प्राणियों का संगार किया। वो नर्भक्षी उन्हें खाकर अस्तियां फेग जाते हैं। है रगुवर इन प्रूर दानवों राक्षसों असरों के अत्याचार से पीडित धर्ती की रक्षा करने के लिए ही आपका आगमन हुआ है। इस भूमंडल पर आप से बढ़कर दूसरा कोई सहरा नहीं है। आप हमारी रख्षा कीजे प्रभू। ए राम। राजा अपनी प्रजा के लिए पिता के समान होता है। प्रजा की र Krank्षा करना उसका प्रभम करतव्य है। इस त्रिष्टी से हमारी रक्षा करना ही आपका धर्म है आप नगर में रहिए यवन में परन्तु है तो हमारे राजा ही इसलिए हम आपकी शरण में आए है कि अगरे आपकी सेवा का साधन बन जाए चे मेरा परम सावभाग्य है आज मैं तश्रत पुत्र राम और मेरा अनुज लक्षमन आप समस्त मुनिजनों तपस्विय के समक्ष ये वचन देते हैं कि हम इन आतताई और आशुरी शक्तियों का नाश करेंगे और इस दंड कारन्य की धर्ति को राक्षासों से विहीन कर देंगे मैं अपने धनुष की श में तीर नई दिशा में पगधरो कर्म वीर रघुबीर जिस कारण आये उस कारज श्री रघुवीर चले महिनिशकन तक करन हरन मुनिजन गी तीर चले जिस कारण आये उस कारज शीर गुवीर चले ओं भूभु वक्ष्वाह तक्सवितुर्वरेह भर्गोदेवस्यधीमः तीयो योना हुप्रचो दयात स्वाह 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 स्वाह, स्वाह, स्वाह राम बान का लक्ष ना चूके धर्म के रच पर कर्म के पत पर बढ़ चले आगे राम धनुर धर बढ़ चले आगे राम धनुर धर अत्याचारी असुरों पर रगुवर देतीर चले जिस कारण आये उस कारज श्री रगुवीर चले भरत राज सिवा में लागे और मिल दीप जला कर जागे मात को शल्या खड़ी जरो के सुत आवन का पत अवलो के पल्चिन गिन गिन रस्ता देखा पर नहीं घटी प्रतीक्षा रेखा पर नहीं घटी प्रतीक्षा रेखा आवन का पत देखत देखत बीत गए दस सान अक्या सुने जीवन सुना श्वेत भय सब बार उधर राम करत ब्यते पच्च पर बढ़ते जाए निरंतर कर्म वीर के लिए नहीं कुछ हर्ष विशाद में अंतर लुग लुशए लुशए लो सीथे लो लक्षमें बेट काल सीथे भाया भाया हाँ लक्षमें बन में हमें घुमते घुमते दस वर्ष हो गए इन वर्षों में हम कई संत महत्माओं को मिलें इन सब के तो नाम भी याद नहीं रहेंगे लक्षमें किवल नामों की सूची याद रखने से क्या लाब है नाम तो केवल एक बाहरी पहचान के लिए होता है उनके आंतरिक गुणों को ही याद रखना चाहिए ये सिद्ध पुरुश जो बाहरी जगत से दूर इन दुर्गम स्थानों पर बैठे साधना कर रहे हैं ये जो नगरों और बस्तियों में अपनी शक्ति का प्रदर्शन नहीं करते ये बड़े दुरलब लोग हैं इनके तो दर्शन मातर से ही लाब होता है केवल दर्शनों से क्या लाब होता है? सीते, जैसे धूप में केवल बैठने मातर से ही सूरी की गर्मी हमारे शरीर में प्रवेश करती है उसी प्रकार उनके निकट बैखने से उनके आत्मग्यान, उनकी शक्तियों, उनकी भावनाओं का सुक्ष्म प्रकाश हमारे सुक्ष्म शरीर में प्रवेश करता है वो बिना कुछ कहे ही बहुत कुछ दे देते हैं पपोवन के जिस भाग में अब हम प्रवेश कर रहे हैं, बहां एक से एक महानुशी होंगे। यदि उनके सत्संक का पूर्णलाव उठाना हो, तो अपने मन और बुद्धी की खिड़कियां और द्वार खोलकर उनके चरणों में बैठ जाना चाहिए। यदि उनके पास जाकर विनम्रता से एक भिक्षुक के भाते मन के जोली भैलाकर चुपचाप बैठ जाओगे। तो अपनी साधना के द्वारा प्राप्त किये हुए ज्यान के अन्मोल रत्न वो तुम्हारी जोली में अनायास ही डालते रहेंगे। लक्ष्मना, जीवन में ऐसे अवसर बड़े भाग्य से मिलते हैं। अन्य था इन महान विभूतियों के दर्शन बड़े दुरलब है। सबसे बड़ी शक्ती मन की है। परंतु मन एक चंचल घोड़े की भाग्य कभी स्थिर नहीं रहता। योग के द्वारा चित्र वृत्यों का विरोध करके जो मन को काबू कर लेता है। उसका मन सरवब्यापी आत्मा के आधीर होने से उस अंसार की समस्त शक्तियों पर अधिकार पालेता है राम। अपने कर्म की अच्छाई और गुराई को हर घड़ी हर ख्षन परक्ते रहना चाहिए। अपने कर्म को परखने के लिए मनुष्य के पास एक ही कसावटी है। वो ये सोचे कि यदि मैं इसी समय मर जाओं तो मेरा ये कर्म किस गिंती में आएगा। इसलिए यदि कोई भूल हो जाए तो उसे ततकाल सुधार लेना चाहिए। ये कभी न सोचे कि आज की भूल को कल सुधार लूगा। कभी कभी काल कल का समय नहीं देता। धर्म के मार्क पर चलने के लिए ज्यान का प्रकाश आवश्यक है। ये ज्यान का प्रकाश न हो तो अंधकार पूर्ण मार्क पर धर्म एक अंधे की भाती भटक सकता है। जहां जीवन है वहीं मिर्ट्य वे। जहां मंगल है वहीं अमंगल भी साथ खड़ा है। केवल सुक को पकड़ने जाओगे तो उसी की छाया में दुख को भी खड़ा पाओगे। आता है जो सुक और दुख दोनों से विरत्थ होकर आत्मा में लीन होता है वही शाच्वत आनन को पाता है। उसी को मुक्ति कहते हैं। जैसे वर्शा का जल सब पेड पाओदों पर एक समान गिरता है। परंतु किसी के लाल फूल निकलते हैं और किसी के पीले पत्ते। इसी प्रकार एक ही विद्या का भिन-भिन प्राणिओं पर उनके संसकार और भाव के अनुसार भिन-भिन प्रभाव पढ़ता है। लेके अक्षर कभी नहीं मिठते परन्तु पानी पर लिखा शन भर भर नहीं रहता मन में क्रोध और शत्रता को उतनी देर रखना चाहिए जितनी देर पानी पर लिखा पह सकता है श्री राम धन के अत्रिक्त भी तुम कुछ दे सकते हो एक मीठा शब्द एक प्यार भरी मुस्कान उसका मोल तो धन से भी अधिक है हरे प्राणी भगवान का उतार है परन्तु अपनी ही माया की जाल में फसकर अपनी आपको नहीं पहचानता इस माया जाल से प्राणी कैसे मुक्त हो सकता है मुनिराज स्वयम को पहचान कर अपने भगवस रूप को जान कर स्वयम ही अपने आपको फसाता है और स्वयम ही मुक्ति का साधन पूस्था फिरता है यही तो माया पती की माया है मुने सुतिक्ष्ण की भक्ति जारी सन्मुकनात परकना उघारी माया पति की देख के माया विकलनेन खोले मुनिराया अध्भुत यह संजोग स्वयम प्यासे तक नीर चले अध्भुत यह संजोग स्वयम प्यासे तक नीर चले मुनिवर्सुतिक्ष्ण मैं दश्रत पुत्र राम आपको प्रणाम करता हूं भगवन आप स्वयम चलकर अपने भक्त के पास आ गए कब से जिन शिरी चरणों को फिर्दय पटल पर बिठाए बाट नहा रहा हूं आज उन्हें साक्षात प्रणाम करने का आउसर आपने देती हैं महत्मन मैं तो मनुष्य महत्र हूं मेरी भगवान कहकर वंदना न करें राम रिगवेद कहता है एकम सत्य विप्रा वहुदम वदन्ति सत्य एक है परंतु ज्यानी जन उसे विभिन्य नामों से पुकारते हैं अर्थात इश्वर ही सत्य है जो विभिन्य रूपों में प्रदर्शित होता है इस अनेक्ता में एक आत्मक्ता के कारण यदि मुझे आपका रूप भी वही दिखता है जो भगवान विश्व या शिव का है तो इसमें आश्चरी क्या है इसलिए मैं आपकी वंदना करता हूं आप उस अवस्था में पहुच चुके हैं जहां आपको प्राणी मात्र में भगवान का ही रूप दिखाई दे रहा है इसलिए आप ऐसा कहते हैं पर इस समय मैं अपने करतब्वे का मार्ग दर्शन और आपका आश्रवात पाने के आकंख्छा से आपके श्रीचरणों में आया हूं ठीक है आप इस समय मानुवी लीला करना चाहते हैं तो ऐसा ही सही भगवन आपने जो अपना लेक्ष निर्धारित किया है वो करतब्व आप कई वर्षों से निभा रहे हैं आपके इस कर्म रूपी यग्ज की पूर्ण सफलता के लिए मेरे गुरुदेव भगवान अगस्त ही आपको आशिरवात दे सकते हैं आप उनके दर्शन करें कई वर्षों से मन में साध है कि महर्शी अगस्ती जी के दर्शन करूं अब आप ही क्रपा करके उन तक पहुंचने का मार्ग बता दें तो हम क्रतार्थ हो जाएं अच्छा अवश्य गुरुदेव ने मुझे आपको ले आने की आग्या दी है चलिए आपकी क्रिपा से मुझे भी गुरु चरणों के दर्शन फिर से प्राप्त हो जाएंगे चले प्रभु यहीं गुरुदेव का अश्रम है अच्छा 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 प्रुदे अच्छा तो देखिए यह कैसा प्रकाश है हां यह आपके सी सीते यह महर्शी अगस्तिक अध्धात्मिक तेजपुंज है हर प्राणी के अध्यात्मिक उन्नति और शक्ति के अनुसार ही उसके शरीर के चारो और एक तेजपुंज एक प्रकाश का ख्षेत्र रहता है जितनी शक्तिया देखोगी प्रकाश का ख्षेत्र भी उतना ही बड़ा होगा महर्शी अगस्ति अपने पराक्रम और अपनी शक्ति में अपने आराध्य और गुरु भगवान शिफ के ही समान है एक बार देवताओं की कारे में सहायता के लिए महर्शी अगस्ति ने प्रत्वी के साथों समुद्र अपनी अंजुली में भरते पी लिए थे भगवान अगस्ति सारे दानव समुद्र में छिपे हुए हैं जहां से वो जब चाहें निकलकर देवलोग पर आकरमन करते रहेंगे जब तक उनका संहार नहीं किया जाएगा देवलोग सुरक्षित नहीं रह सकता जदि आप थोड़ी देर के लिए समुद्र का पानी हाटा सकें तो हम उन दानों का अवश्य ही नाश कर देंगे कि आप यहां साथ करने में समर्थ हैं हम आपकी शरन में आये हैं हमारी सहता कीजिए प्रभू कि तथा अस्तू कि आप कि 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 झाल झाल एक बार परवर्ष शेष्विंद्याचल जब अपने एहम में सूर्ग का मार्ग रोगने के लिए बढ़ा तो महर्षी अगस्ते ने अपने चरड़ों से उसे दबाकर उसकी उद्धन्टता को वहीं रोग दिया था तभी से वो निरंतर उनके आदेश का पालन कर रहा है इसी कारण उन्हें अगस्ते कहते हैं अगम, परवतम, स्तंभ्यती इती अगस्ते हैं जो अग अर्थात परवत को स्तंभ्यत कर दे वहीं अगस्ते हैं अच्छा? हाँ, एक बार भगवान शिव का विवाह देखने के लिए जब सारी शक्तिया और समस्त जीवराशिया उत्तर में चली गई तो कहते हैं भूमी का संतुलन डोल गया तब भगवान शिव के कहने से महरशी अगस्ते विंद्याचल पार करके दक्षन में आये तो अकेले उनकी शक्तियों के प्रभाव से भूमी का संतुलन फिर से ठीक हो गया इसलिए कहा जाता है कि ये उत्तरी भाग का समस्त अध्धात्न बल और ज्ञान एक पलडे में रखा जाए तथा दूसरे पलडे में अकेले महरशी अगस्ते बैठ जाए तो दक्षन का पढला भारी होगा स्वयम भगवान शिव ने महमुनी अगस्ते को परम सुन्दर तमिल भाशा की शिक्षा दिए महमुनी अगस्ते ने अपनी मेधा शक्ती के प्रयोक से तमिल को व्याकरन भद्द करके संसार की श्रेष्ट भाशा बना दिया इस संसार को उनकी उत्तम देन तमिल भाशा है जिसमें उन्होंने समस्त ज्ञान समो दिया इसी प्रकार ये भगवान अगस्ती ही ब्रह्म लोग से कावेरी नदी को कमंडलू में भरकर ले आये थे जो आज समस्त प्राणियों के उद्धार के लिए गंगा समान ही बह रही है हे प्रभू भगवान श्यों ने मुझे इस देश में भीजा है वहां हमें गंगा और यमुना जैसी महान और पवित्र नदी की आवश्यक्ता है आप सदा अपने भक्तों पर अनुग्रा करते हैं इसलिए हमारी प्रार्थना स्वीकार करें तथास्त महात्मा अगस्त लोक कल्यान के निमित तुमने जो प्रार्थना की है उसे हम स्वीकार करते हैं परम पवित्र और तीनों लोकों का कल्यान करने वाली कावेदी हम तुम्हें प्रदान करते हैं प्रणाम पितामा क्या आज्या है कावेदी पुत्री हम तुम्हें महाश अगस्त को प्रदान करते हैं अपने उत्तम जल से दक्षिन को पवित्र और सम्रित बनाओ जहां जहां होकर तुम्हारी निर्मल जलधारा बहेगी वो प्रदेश तीनों काल में सदाहरा भरा और सम्रित बना रहेगा यह हमारा आशीर वाद है माते आप मेरे कमंडल में विराजमान हो जाईए जिस समय आपको धरती पर ले जा सको स्थाओ पर लेघरी जचरा बनाओ जास जाईए खाल में विर आपको धर दुम्हारी ए स्थाओ स्थाओ जिस सम्रित बनाओ जहां जहां झाओ जाओ भाधको दूँचा जहांए स्थाओने जाखको जहाबच्चा लेटीनों काल मीं ड़बच्चा 2 कि माता यहां के समस्त्र प्राणि जल्चन नभचन भूचन समस्त जीव सरवदाब की पूजा करें और किसी भी भेदभाव के बिना उन सब को आपका आशिरवाद प्राप्त हमारे गुरुदेव के आश्रम में कोई जूट बोलने वाला कुरूर शठ अथ्वा पापाचारी मनुष्य जीवित ही नहीं रह सकता उनके पास धर्म की आराध्मय करने के लिए कई देवता यक्ष नाग और पक्षी रहते हैं और महरिशी से आध्यात्मिक महर्ग दर्शन पाते हैं भाईया ऐसी महान आत्मा के दर्शन तो कई जन्मों के पुनिसे ही मिलते होंगे अवश्य तुमने सत्य कहा है लक्षमन सुतीक्षन जी गुरुवर के श्रुचर्णों में निवेदन करने के क्रपा करें कि हम तीनों उनके दर्शनों के आज्या चाहते हैं अवश्य है मंगल भावन अमंगल हारी रव हो सुधाशरत अजिर भिहारी सीता राम चरीत पति पावन मधुर सरस अरुपती मन भावन पुनी पुनी कितने हो सुने सुनाए यदी प्यासत भुझत न भुझाए कितने हो अर्ण अर्ण कि अ मैं आप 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 मतर सरसर अरुखती मन भावन पुने पुने कितने हो सुने सुनाए यकी प्यास बुझत न भुचाए मुनी अगस्त मुनी श्रेष्ठ माहाना धरे शरीर ज्ञान विज्ञाना विनय प्रणाम परस्पर्कीना आशिश लीना आशिश दीना रामलकन सियको आश्रम ले गुरू गंभीर चले अज आर्या वर्त का सूरिय अगस्ति आश्रम में उदे हुआ हमारी चिरकाल की अभिलाशा आज पूर्ण हुई हे मुनीद्र, वनवास काल में, महमुनी भरद्वाज, महर्शी वालमी की, अत्री मुनी, सति शिरोमनी देवी अन्सुया, सिद्ध जितेंद्रिय शर्भंगादी, अनेक मनस्वी, तपस्वी, महान विभूतियों के सत्संग में व्यतीत घड़ियां, जन जन्मांतर की पुन देव से साक्षातकार होने के समान है, अपने सेवक को सदा ही बढ़ाई देना एक अच्छे स्वामी का गुण है, हे राम, तुम तो ये रहस्य जानती ही हो, कि स्वयम भगवान श्यू भी जिनके नाम का सदा जाब करते हैं, उन्हें की किरपा से एक तुछ प्रानी को भी भक्ति, शक्ति, ज्ञान, सब कुछ प्राप्त हो सकता है, ये विन्य भावी तो आपकी शोभा है, अमने था आपकी महत्ता, आपकी महिमा तो देवताओं से बढ़कर है, अपने सूरे तुल्ले तेजस्विता से समुद्र शोषन करने वाले तेजो में तपस्वी हैं आप, हे दीरगायु महत्मन, आपकी सिद्धी के सम्मुक नतमस्तक होकर देवता, गंधर्व, सिद्ध, यती आपकी उपासना करके धन्य होते हैं, आज आपके चरणों में बैठकर जन्म सुफल हुआ हम तीनों का, ये दुरलब पुन्य हमें अपने वनवास के अंतिम चरण में ह सुलब हुआ है, जब तुम्हारे दंडक वन में आने का समचार मिला था, तो हिर्देह में एक आशा जागी थी, कि इस आश्रम में भी तुम्हारा आगमन होगा, और हम तुम्हारे दर्शनों से अपने नेत्रों को कृतार्थ कर लेंगे, आज वो आशा फली भूत हो गई, तुमने दस वर्शों तक दंडक कारण्य में रिश्यों की रक्षा का भार समाला है, अब तुम्हारे बनवास का जो थोड़ा समय शीस रह गया है, उसे तुम्हारे आश्रम में रहकर वितीत करो, ये आश्रम रक्षसों के आतंकों से मुक्त है, यहां कर हिम्शक पशु भी अपनी हिंसा भूल जाते ही, तुम्हें अपनी तपस्या और साधना में यहां के वाता वर्ण से सहायता मिलेगी, यह आपका विशेश अनुग्र है मुरिनात, आपके श्रीचरणों की छाया में रहकर आध्यात्मिक लाप प्राप्त करूं और शांती पाऊं, इस से अधिक सवभाग्य और क्या हो सकता है, परंतु आप तो मेरा उद्देश्य जानते ही है, मैं दंडक वन को राक्षसों और आसुरी शक्तियों के अत्याचारों से मुक्त करने की प्रतिज्या ले चुका हूँ, इसलिए मैं अपने आपको इस परम सुक से वंचित करने पर विवश ह तुम ठीक के रहे हो राम, मैं देख रहा हूँ कि तुम्हारा कार्य और देवताओं का उद्देश अभी पूरा नहीं हुआ, और ये उचित भी है, इस दंडक वन पर तुम्हारे ही एक पूर्वज महाराज दंडक राज करते थे, नर्भक्षी राक्षसों ने उस हरे भरे देश को उजार दिया है, अतह हम तुम्हें करतव से विमुख नहीं करेंगे, नात, मुझे कोई ऐसा अस्थान बताने की कृपा करें, जहां मैं प्रहरे की भाती राक्षसों के आने का रास्ता रोख सको, ऐसा अस्थान पंच्वटी है, पवित्र गोदावरी के किनारे, य वहीं बास करो, उसके आगे जनस्थान में राक्षसों ने अपनी अग्रिम चावनी बना रखी है, तुम वहां से अपने सारे सामराज्य की सीमा की रक्षा कर सकते हो, रांद, मैं दिव्य दृष्टी से देख रहा हूँ, कि आने वाले दिनों में तुम्हें अपने कर्तवे पूर्ती के लिए बहुत परिश्रम करना पड़ेगा, कई संकाट आएंगे तुम्हारे रास्ते में, तुम्हें महार्शी विश्वामित्र ने जो दिव्य अस्त्र प्रदान किये थे, उनका मुझे ग्यान है, परन्तु मेरे पास भी जो अस्त्र हैं, तुम्हें उनकी भी आवर्शक्ता पड़ेगी, इसलिए मैं तुम्हें सब कुछ देना चाहता हूँ, मेरे साथ हाओ, यह महान धनुष शत्रु के किसी भी श्रस्त्र से नहीं कट सकता, इसे विश्व कर्मा ने स्वयम विश्णू के लिए बनाया था, आगे चलकर महाप्राक्रमी और अत्यंत मायावी राक्षसवीरों से तुम्हें टक्कर लेनी होगी, इसलिए तुम्हें धनुस्त गरहन करो, ये दो दिव्वे तुनीर हैं, जो मुझे इंद्र से प्राप्त हुए हैं, ये अक्षे हैं, इनमें बान कभी समाप नहीं होते, ये चारो बान शत्रु का नाश करके विलीन हो जाते हैं, और अपने तुनीर में फिर से प्रकट हो जाते हैं, ये तुम दोनों के लिए है, इन्हें गरहन करो, ये एक दिव्वे खड़क भी है, इसमें तीनों लोकों को विजय करने की शक्ती नहीं थे, लक्षमन, तुम इसे धारण करो, राक्षसों का नाश करने में ये तुम्हारी सहता करेगी, राम, ये वो पान है, इस्था शिव ने मेरू परवत से बनाये हुए महान धनुश पर, अनुसंधान करके तुर्परासुर का अन्त किया था, ये वो द्वान भी मैं तुम्हें प्रदान करता हूँ, इसे सुप्तार करो, अनुस तुम्हार का इसा वो दी ने थलिए शिवान, उसे सुप्तार का वो मैं तुम्हार करता है, तुम्हार् के ये – प्रव्त करताड करता हिए मैं ... दुम्हार क करता हूँ जी हूँ Nonetheless, समस्त्रों की समस्त्र शक्तियां आज से तुम्हारे आधीन रहकर तुम्हारी आज्यां का पालन करेंगी प्रभू, आपके इस विशेश क्रपा से हम धन्य हो गए राम, तुम सरवधा विजयी होगे तीनों काल और समस्त्र लोकों में तुम्हारी जैगाथा गाई जाएगी देवतावी तुम्हारे आगे नतमस्तक होंगे हे कर्मवीर, मैं भी तुम्हें प्रणाम करता हूँ भाईया, नदी के पानी की ध्वनी सुनाई दे रही है लगता हम गोदवरी के पास आ गए हाँ लक्ष्मान, यहीं पंचवटी होगी वो देखो, वो क्या है कोई बहुत बड़ा गिद्ध है, जैसे गिद्धों का राजा हूँ इतना बड़ा गिद्ध आज तक न देखा है न सुना मुझे तो लगता है कोई मया वीराक्षस है भाईया मुझे आग्या दीजे, मैं अपने एक ही बाल से यम्लोग मोचा देता हूँ तही रच से काम लो लक्षमन, तुम्हें चित्रकूर की भविष्यवान याद नहीं? जब तक शत्रु अथ्वा मित्र का बूर्ण निष्चयना हो जाए, तब तक केवल आशंका से प्रेरित होकर किसी पर बार नहीं कर देना चाहिए नहीं तो पीछे पच्टाना बढ़ता है है महापक्षी, मैं आपका परिछे जानने की इच्छा से आपके सम्मुख आया हूँ आप कौन है और किस उत्तम कुल में आपने जन पाया है जदे आप उचित समझें तो हमें बताने की कृपा करें मैं एक शुबाखु वश्ची महराग दश्रत का पुत्र राम अपनी भार्या और अपनी अनुच जहित आपको प्रणाम करता हूँ बत्राम तुमने मेरे स्वर्गवासी मित्र दश्रत का नाम लेकर मुझे रोमांसित कर दिया है महा प्राक्रमी महराय दश्रत के साथ मेरी मित्रता देवसर संग्राम के समय हुई थी जब उन्होंने संब्रसु का संहार किया था उस दिन उन्होंने मुझे गले लगा कर कहा था कि जटाईउ तुम मेरे प्राणों जैसे प्यारे हो तुम उनके पुत्र हो तो जैसे मेरे ही पुत्र हो रगुदंधन महारेशी कश्यक के दो पुत्र हुए थे गरूड और अरुन गरूड सुरी विश्री जी की सेवा में चला गया और अरुन सुर्यो देव की सेवा में लीन हो गया मैं उनी अरुन का पुत्र हूँ हम दो भाई हैं मेरे बड़े भाई संपत्ती गिद्धो के राजा है मेरा नाम जेटाईू है तुम लोग पंचवाटी में पन कुटी बना कर रहो मैं उसके आजबास ही एक प्रहरी की भाती तुम्हारी रक्षा करता रहूँगा पक्षिराज आज कितना भागिशाली दिन है आप से मिलकर जैसे मेरे पिता मुझे फिर से मिल गए अब मैं अपने हाथ को फिर से सनात और सुरक्षित अनुभव करता हूँ यही पर अपनी परणकुटी बना हूँ हावत्ष उदर नदी के किनारे वो स्थान सबसे उत्तम है वाँ लक्षमन वाँ देखा सीते अपने देवर लक्षमन की कारे कुशलता को विश्व कर्मा बड़े बड़े भवान निर्मान कर सकते हैं परंतु राजमहल से बढ़कर पर्णकुटी बात की बात में खड़ी कर देना बस लक्षमन का ही काम है यहां तो विश्व कर्मा को भी हर माननी पड़े आपका प्रोस्था हनी मेरी पेड़ना का शोथ है भाया मैं तो केवल आपका दास हूँ तू मेरे लिए क्या है लक्षमन यह कहने को शब्द नहीं है मेरे पास वनवास में यदि तू मेरे साथ नहोता तो मैं अकिला क्या कर लिता तेरी सेवा और सहयोग से ऐसा अभासी नहीं होता जैसे में वनवास भोग रहा हूं तू मेरा भाई ही नहीं आज्याकारी पुत्र के समान सेवा करने वाला और पिता के समान प्रतिपालन करने वाला भी है कि भाईया मेरा ये जन्द आपके इंचर्णों में समर्पित होने के लिए हुआ है भावी एक बार पूरी तरह निरिक्षन करके बता दीजिए कि कोई कमी तो नहीं रह गई कि सोत मैं देखी रही हुँ कलपना से भी अधिक सुंदर है इस पवित्र कुट्या का कोना कोना तुमने तुम्हेरा स्वपन साकार कर दिया देवर्जी अधिया आप ठीक स्थान पर बैठें यह स्थान मैंने आपके लिए ही बनाया है आपके संध्य वंधन के लिए साथ में फूल भी रखती है कैसा है भाईया आति उत्तम लक्ष्मन इस वटवरक्ष के नीचे कितनी शान्ती है तस्वामी इसी शान्ती भवन में हम अपनी बनवास का शेष समय क्यों ने बिता दें अयोध्या त्याप कर वन में भटकते भटकते बारा वर्ष से भी अधिक व्यतित हो गए है आयोध्या सिती कैसा पवित्र नाम लिया तुमने आयोध्या का नाम इस्पनड करते ही जन्म भूमी की माटी की सोधी सुगंद रोम रोम में समाज आती है और उसके साथ ही आती है माता कौशल्या की याद आपको तो कभी कभी याद आती होगी पर माताजी की व्यत्र कानुमान आप नहीं लगा सकते सब अपने अंदर समेटे हुए पेटे का बनवास पूरा होने का एक एक दिन किंदे किस पिकाल्व अपने दिन बिता रही होगी सिते जब कभी एक आंत में बैठता हूं तो माता कौशल्या की आवाज मेरे कानों में गूजने लगती है उसी प्रकार जैसे वह बच्पन में बुलाया करती थी राम जल्दी आव पुत्र पोजन परोज़ती आए कभी कभी ऐसा लगता है जैसे कि मां अपने महल के जरोके में खड़ी मेरा रास्ता देख रही है तीरच रखो मां हाँ तीरच रखो अब थोड़ा ही समय रह गया है मेरे लट कर आने में मैं आ रहा हूं मां मैं आ रहा हूं मां मैं आ रहा हूं मैं आ रहा हूं मां मैं आ रहा हूं मां मैं आ रहा हूं मैं आ रहा हूं सूबित्र, सूबित्र ... मेरा जाए दी ने थागे दी थागे हाँ जाए मेरे जाए बेग क्या करे यह क्या करे है सुरूत है रम एकाश अगया डिकर लग्षम्न भी अगया है अभियात वह वह न अजेका द技 ही दिन नहीं आपको प्रह्म हुआ है टेखादा वर्ष नहीं बऎटें, अभी तो अभी तो एक वर्ष बाकिये है ज एक वर्ष बाकियें, वो उखंप पीतेगा एक वर्ष गहें के जहाँ शी एक गहाँ जूनल दिर sind दिराज कहा है। तो आप क्यों थीराज खो रही है है जैसे तीरा वर्ष बीद वैसे ये वर्ष भी बेरज़ यह जाएगा दे नहीं सुन्त्रा जेड़ का था पर अब थेक वर्ष बीदाना असर हो गय आप दुरज नहीं रख जाता । से शूवत्रा मश्रा हम परपना यह ओर सभब चाहता एक पाउता तो क्या हुआ यह वर्ष नगीता तो तो क्या करूंगारा यह वर्ष भी बेच जाएगा एक वर्ष से जाएगा बीच जाएगा, हाँ दीदी, अबश्य बीच जाएगा, चलो दीदी, अंधर चलो, अंधर चलीए, चलो, सुमित्रा, जी दीदी, इस समय राम कहा होगा, वो भी हाँ आने की तयारी कर रहा होगा ना, हाँ दीदी, वो आने के लिए दिन दिन ले होंगे, वो हमें याद कर रहे होंगे, हम सब को याद कर रहे होंगे, प्रॉप है, प्रॉप है, भाईया, एक हीन भाउना, मुझे सदा अपने आप में लजजित करती रहती है, ऐसी क्या बात है तात, भाईया, आप जैसे निर्विकार, शान्तकार की शीतल छाया में मेरा प्रतिपल, प्रतिछन गतीत होता है, फिर भी मेरी वृति, इतनी उग्र क्यों है, आप से विप्रीत, क्यों ही मेरी प्रकति भाईया, लक्ष्मन, तुम उग्र के समान हो, उपर से कठोर, परंतु अंदर केवल मिठास ही मिठास, बस यही हो तुम, भाईया, आपने सौही मेरे उग्र सुभाव के लिए कई भार मेरी ताड़ना की है, परंतु आज मुझे बालकों के समान बैला रहे हो, जीवन में अनेक बार मेरी रख में क्रोद का उबाल आया है, उन सब का कुछ न कुछ औचित मैं सिद्ध कर सकता हूँ, परंतु एक क्रोद, एक आवेश के लिए मैं सौह को कभी छमा नहीं कर सकता, वो क्या? देवता समान, भरत भाया पसंदे, उनके प्रती दुर्भावना, उन पुश्यस्त प्रहार के लिए तयार हो गया मैं, इस क्लानी को मैं आपने मन में से कभी नहीं निकाल पाता। भूल चोग, भ्रांत भावना में भटक जाना मानव मात्र का प्राकरतिक स्वभाव है लक्ष्मन। भाया, पर आप से कभी कोई भूल क्यों नहीं होती। तुम्हारी ये भावना अपने राम भाया के प्रती असीम श्रद्ध मात्र है। उसी के आवेश में उस सुमें भी तुम्हारे मन में भरत के प्रती संदेह उत्पन हो गया था। लक्ष्मन, वास्तव में तुम भावना प्रधान हो। तो क्या भावुक होना बुरी बात है भाया। नहीं, भावुक होना तो अती सुन्दर बात है। भावना वेहिन मनुष्य एक हिंसक पशु के समान होता है। परन्तु जब भावना पर ज्ञान का अंकुष्ट न रहे, तो भावना के आवेश में कई बार भूल हो सकती है। परन्तु, जो आपकी भादी ज्ञानी न हो, वो अपनी भूल का प्राश्चित कैसे करे। अपनी भूल कैसे सुधारे। पश्यत आप से। तुम्हारे मन में जो पश्यत आपकी भावना है, उसी से प्राश्चित हो गया समझों। परन्तु, भारत भाईया ने भी मुझे मन से छ्ञा किया होगा कि नहीं। छ्ञा का प्रश्ण तो तब उठता है, जब उसने तुम्हें अपराधी माना हो। भारत को तुमने अभी तक पूरी तरह पहचाना नहीं, लक्षमन। भारत भाईया के गुण तो अनन्थ है, भाईया। उन्हें वही पहचान सकता है, जो सागर की लहरे गिन सकता हूँ। सागर की लहरों से अनन्थ है भूक की लहरे देवर जी। अगर बैंच से लक्डिया काटके नहीं लाओगे, तो तुम्हारी सीता भावी रसोय कैसे बनाएगी। भूलोगे भावी, आप रसोय में चलिये, मैं अभी लक्डिय लेकर आता हूँ। शुर्पन खाव्या कुल भई, खो बैठी चित चैन। राम रूप को देखके, चका चौंध भय नैन। कामा तुर्लो नुप नारी, भई अंध गई मत मारी, भई अंध गई मत मारी। कामा तुर्लो नुप नारी। फैलाने लगे निजमाया, इच्छा कृत रूप बनाया, इच्छा कृत रूप बनाया, फैलाने लगे निजमाया। अंबर से भू पर गिरी, लगा काम का बान, जुलस उठी का माधनी में, बस में रहे नारान। प्रित्वी की परम तेजस्वी सुंदर पुरुष हो। और मैं तुरी लोग सुंदरी नारी। है तुरी लोग सुंदरी, मैं आपके क्या सिवा कर सकता हूँ। मैं तुरी लोग ही चान मारे हैं। परम तु अपनी अनुरूप सुंदर, सचीला और वीर पुरुष आज ही देखा है। इस पुरुष पर न तुम जैसा कोई पुरुष है और न मुझ जैसी नारी। निधातने हम दोनों को एक दूसरे के लिए ही रचा है। इसलिए पती भाव रखकर मैं तुम्हारे पास आई हूँ। मैं इच्छा नुसार रूप धारन करने वाली राक्षी स्कुल की राजकुमारी शूर्पन्खा हूँ। मेरा नाम कामवल्ली भी है। राजकुमारी शूर्पन्खा? हाँ, लंकेश्व त्रिलोग विज़े रावन का नाम तो तुमने सुनाई ही होगा। महरी शूर्पन्खा की पुत्र, महराज महावली, विश्व विज़े तेज़ स्वी रावन मेरी भाई है। महावली कुम्भकर्ण और विभिशुन भी मेरे भाई है। इस विशाल जनस्थान पर जिनका पूर्ण अधिकार है। वो परक्रम में योद्धा, खर और दूशुल भी मेरी भाई है, देवताओं का कोशाध्यक्ष कुबेर भी मेरा भाई है, प्रसन्नता हुई परिचे बाकर, परंदी तुभारा परिचे नहीं मिला, तपस्वी की वेश में चटाधारन किये, और थनुष बांड से सुशोफित तुम साथ हुबी दिखते हो, और योद्धा भी, वास्तों में तुम हो कौन? देवी, देवताओं के समान पराक्रम वाले और परम धर्मात्मा, महराज दशरत का नाम तो सुना होगा, मैं उन्हीं अयोध्या नरेश्ट दशरत का पुत्र हूँ, राम राम? राम साथ किस काम के आशा लेकर असुर सुन्दरे के कोमल चरनिस कोटिया तक आये है? प्रत्म दशन से ही मेरा मन तुम में आ सकत हो गया है तुम्हारी रूप यौवन से आकरशित होकर खिंची चली आई हूँ पती की भावदा रखकर प्रेम वर्पन करने आई हूँ मुझे अपनी भार्या की रूप में स्विकार करो इस प्रत्वी पर तुम जैसे पुरुष नहीं और मुझे ऐसी नारी नहीं हमारा संचोप अर्जोड होगा आदरनिया सुर्बाला, हे भद्रे, क्या तुम मेरी परिछले ने आई हो? नहीं से पुरुष, मैं आत्मे समर्पन करने आई हूँ तुम्हारी सुंदर सजीली रूप में मुझे अपने सपनों का कंत मिल गया है उससे कंधर विवा रजाओ मैं विवाहित हूँ ये मेरी परिनिता धर्मपत्मी सीता है क्या रखा इस सूखी सड़ी काट की पूतली सीक्षूद्रमानस्त्री में इसे तुम अभी खाजाऊंगी उसके बाद तुम दंडक बन के राचा बना और मैं तुम्हारी प्राण प्यारी रानी हाँ यदि तुम्हें इस्पर दयाती हो तो ये भी पड़ी रहेगी हमारी दासी बन कर कि हमारी वन प्रदेश में एक नहीं अनेक भी वाहरा चाह सकते हैं किन्तु मैं एक पत्निवरत ले चुका हूं और फिर तुम जैसी इस्त्री साउध का साथ कैसे सहन करेगे कि भावी जी मैं वन से आपकी रसोई के लिए सुखे सुखे लखड़िया लेया हूं यह कौन है तुम्हारी जैसा सुंदर और सजीला यह मेरा चोटा भाई लक्षमन है अकेला है हाँ बन में तो अकेला ही है तु ठीक है मैं इसके सिन्मुक विवा का प्रस्ताव रखूंगी तुम स्वच्छंदे विच्रांड करने वाली नारी ठहरी तुम्हें मनमानी करने से कौन रोख सकता है प्रयात्म करके देखो क्यों जी लक्षमन जी अकेले हूँ कहीं आपको क्या कस्थ है कस्थ नहीं मैं तुम्हें लें सुख और आनंद का प्रस्ताव लेकर रही हूँ अभी तो आप भाईय से कुछ याचना कर रही थी उस अभागे ने मेरी बात का मोल ही नहीं जाना कहता है मेरी स्ट्री साथ है छोड़ो उसे मैं हर तरह तुम्हारी योग्यों हूँ तुम मेरी योग्यों हो मेरा परिने प्रस्ताव सीकार करो कि अधरे स्वामी को छोड़कर सेवक के पास क्यों चलियाई क्या तुम्हारी दस्टी में स्वामी और सेवक में कोई अंतर नहीं है हे गजगामनी कहां तो तुम सौमनी बनने के सपने देख रही थी मैं तो अपने बड़े भाईया श्री राम चंजी का दास हूँ मेरी संधनी बनकर भाईया भावी की सेवकाई करते-करते थक चाओगी रामी बनते-बनते तासी क्यों बनना चाहती है जाओ वहीं जाकर अपनी मनोकामना की याचना करें मैं यह याचना करने नहीं आई तुम दोनों भाईय मेरे प्रेम प्रस्ताव को ठुकरा रही हो केवल इक शुद्रस्त्री के कारण इसका तुम्हें नाम और निशान मिटा दूंगी तुम्हारे सामने इसे अभी खाजाओंगी लक्षमान अब इस तुमर कक्डी को चबा कर खाजाओंगी तक तो तुम मेरे साथ गुरहा करोगे कहती कहती मिलना तुम यदी बंड कारी में में तुम दोनों की चिताना जला दी तुम मेरा नाम सुप नखा नहीं मैं रावन की बहन नहीं खर्टूशन नहीं भाई नहीं कि बेचारी अबलाद बला कहो भीया फिर भी अच्छा नहीं हुआ बुरा क्या हुआ इस्त्री थी? तुरा चार्मी दुस्ता थी महरेशी उश्वामित्र ने भी ताल का वत का आदेश देते समय यही कहा था ऐसी दुस्ता नारी का वत करने में कोई दोश नहीं हमने तो केवल उसकी नाक काटी है एक लज्जा ही निस्त्री जब कामातुर हो जाए तो उससे भयानक और कोई नहीं होता वो तेरिस्क्रत होकर अपना और दूसरों का सरवनाश कर सकती है शूर्बंखा इसका बदले लेने अवर्षी आएगी हमें सजेत रहना चाहिए हाँ भया मंगल भावन अमंगल हारी रभ हो सुदशरत अजिर भिहारी सीता राम चरित अति बावन मधुर सरस अरुकती मन भावन पुनि पुनि कितने हो सुने सुनाए कि अगी प्यास बुझत न बुझाए आए आए सीता राम चरित अति बावन मधुर सरस अरुकती मन भावन पुनि पुनि कितने हो सुने सुनाए यकी प्यास बुझत न बुझाए दुखाई दुखाई राजा घर की दुखाई है तुम्हारे राज्य में एक अबला के साथ अत्या चाहां किया गया है यह क्या ऐसा खोर कर्म ऐसा अत्याचात किसने किया है इस दंडक वन में किसका साहस है कि हमारी बहन का अपमान करें वो जो भी है देवी आसुर उसने तुम पर हाथ उठाकर अपनी मृत्यों को ललकारा है वो सभागे का नाम बताओ बहन राम और लक्ष्मन राम और लक्ष्मन हां राम और लक्ष्मन दोनों भाई आयोध्या के राजा दश्रत के पूत्र हैं जो मुनी वेश धारे एक सुन्दर इस्त्री के साथ गोदावरी नदी के किनारे बसने आये हैं जिनोंने मुझे एकनी देखकर मेरे साथ ये दुर्वे भार किया है यदि तुम मेरे सच्चे भाई हो तो मेरे अपवान का उनसे बदला लो मेरे इस गाहों को उन दोनों के रच से ध्या जाए तभी मेरे मन को शांती मिलेगी दो मानव कुमारों का ये साहस धरती पर रेंगने वाले मनुष्य होकर एक राक्षस कन्या पर हाथ उठाने की ध्रश्टा महाबट धूशन दंड करने का गुपसा मचार रखने वाले और वीर अकमपन वो कौन है जिने महाबली वीर घर का डर नहीं राजन हो नहो ये वही अयोध्या के दो राजकुमार होंगे जो देश निकाला पाकर वनों में दरदर भटकते फिर रहे हैं दंड कारण के भीत्री भागों से यदा कदा समाचार आते रहे हैं कि दो ख्षत्री कुमार तपवन के रिश्यों की रक्षा कर रहे हैं जो राक्षस उधर आता है वो उसे मार डालते हैं सुना है उनके कारण राक्षसों ने तपवन में रिश्यों का शिकार करना छोड़ दिया है हमें पहले सूचना क्यों नहीं दी गई ये सब कुछ हमारे राक्षस रज्य की सीमा के बाहर हो रहा था इसलिए हमने आरे रिश्यों की सीमा में जाना उचित नहीं समझा सुना है बड़े अध्वुत वीर हैं दोनों कुछ वर्ष पहले विराद राक्षस का जुबद हुआ था वो उन्हों नहीं किया था माव अले विराद को मार डाला बड़े आश्चरी के बाद इसलिए उनकी उद्धंडता बढ़ गई और वो जनास्थान की सीमा पर आकर बस गए अर्थात हमें चनावती दे रहे हैं इसलिए उन्होंने हमारी बेहन का अपमान किया है उन्हें हमारा भी भय नहीं नहीं नही मेरी एक नहीं सुनी और आप तो परिहास किया भया परंतु तुम वहां करने क्या गई थी मैंने देखा उनके साथ जो इस्त्री थी वह अती सुन्दर थी तीनों लोकों में ऐसी सुन्दर इस्त्री और नहीं होगी मैंने सोचा कि बड़े भाई महाराजा रावन के लिए इ यह उनकी अंतिम भडासती बहन हम आज उन्हें यम लोग पहुचाएंगे दूशर्ण हमारा रत मंगवाओ हम अभी जाएंगे महाराग केवल दो मुनुष्यों को मारने के लिए आप स्वेम जाएंगे तो ऐसा लगेगा जैसे कोई हाथी चूटी मारने जा रहा है मैं आज ही अपने चौदा राक्सों को भेज कर उन्हें मार कर आपके दरबार में उपस्तित करता हूं अच्छी बात है कालभट अपने उन चौदा सेनकों से कहो कि वो पंचवटी की उस कुटिया का तिन का तिन का विखेर दें उन दोनों को जीवित या मृत्य किसी भी अ और लो जयां जासा हूं जाओ जाओ झाल झाल मेरा रोमान चेक निकला, वो आब है जनस्थान के राजा, शिरीमान खर ने तुम्हें दन देने के लिए हमें भेजा है और ये आग्यादी है कि जो सुन्दरिष्टरी तुम्हारे साथ आई है उसे उनकी सेवा में उपस्तित किया जाए जी तुम यदि उनकी शर्ण में चले जाओ तो हो सकता है तुम्हें द्या करके छोड़ दे अतिवत्त चोड़े है राक्षेस बान एक मार अनहारा एक देख राम को खलन के गये बल वो धी वी वे प्राइब क्या कहा एक ही बाण से हमारे चौधा योदाओं को माल डाला हां भाई उसने एक ही बाण ऐसा चलाया कि एक ही शन में चौधा के चौधा मस्तफ धर्ट से अलग हो गए लगता है उसने भी थोड़ी बहुत मायावी विद्या सीख ली है हमें स्वयम चलना पड़ेगा दूशन अपने चुने हुए सेनकों को तयार करो हम स्वयम चलेंगे लगता है उस्वयम चलेंगे झाल झाल लक्षमन, लगता है खर्दूशन अब स्वयम सेना लेकर आए है, मैं अकेला ही जाकर उनको रास्ते में रोपता हूँ, तुम यही जारो, भाईया, मैं भी साथ आता हूँ, नहीं लक्षमन, हम दोनों यदी चले जाएंगे, तो वो क्रूर राक्षा सी सीता को अकेली पाकर आ मैं तो यह कह रहा था, उनसे मैं आके नहीं ने पड़ सकता हूँ, अवश्य ने पड़ सकते हो, परन्तो इस समय तुम यही ठारो, झी अожно, क्या है, यही है? वो डंड मानव तुम्हें कुछ मनुष्य होकर हमारे राज्य की सीमा पर उत्पात वचा रहे हो हम तुम्हें प्राण दंड देने आये हैं यह धनुष्बान वहीं धर्ती पर रख दो और आगे बढ़ कर अपने आपको हमारे हवाले कर दो अब इमानी राक्षस यह धनुष्बान हमने रिश्यों की आग्या से उठाया है जिने तुम्हारे राक्षस अकारण ही मार डालते हैं अब यह बान तुम्हारा और तुम्हारी सेना का संखार करके ही तुणीर में वापस जाएगा हम दरकर शत्रू को एक बार भाग जाने का अवसार अवश्य देते हैं क्योंकि रण में पेट दिखा कर भागते हुए शत्रू पर हम प्रहार नहीं करते हैं मुझे तुम्हारी मूफता पर हंसी आती है अकेले ही मेरी सेना का और मेरा सामना एक साथ करना चाहते हो मैं तुम पर दया करके अब तक चुप था परंतु तुम दया के पात्र नहीं हो दूशन अपनी सेना को आग्या दो कैसे जाकर घेरने जो आग्या राम यह सब मायावी और कपट यूद करने वाले हैं इने के शास्त्र से इनका उत्तर दो तुम्हारे पास रिशी विश्व मित्र का दिया हूँ मोहनी आस्त्र है इस समय उसका प्रयोग करो जिस से वे स्वेम उसकी माया से भ्रमित हो जाए और आपस में लड़ जो देखो सो राम को अरे मुर्को यह क्या कर रहे हो आपस में क्यों लड़ रहे हो दूशन यह क्या हो रहा है भाईया हमारे जो दापागल हो गया है आपस में लड़ मर रहे हैं क्या है आपस कया है स्वेम जापस यह राम भी कोई मया भी है इसने मोहनी अस्तर का प्रियोग करके हमारी सेना को ब्रह्म में डाल दिया है अच्छा तो मैं पहले इसकी माय को ही समाप्त कर देता हूँ यह ले अच्छा तो बाचिसे आप कि कि अधूर्ट कि दूशन को मार कर तूने अपनी मृक्तियों को पुगारा है कि कहीं से थोड़ी सी हमारी विद्या सीख आया है तू अपने आपको बड़ा मयावी समयता है थेहरजा मैं तुझे दिखाता हूँ अपनी माया का प्रभाव कि अपने धने दिखाता है कि अपनी माया क्वशन को अपनी यू uranium 怖़श तू़ झाल झाल कि तुम धन्य हो राम महाबले खर और दूशन को इस संसार में तुमारे अतरिक्त कोई नहीं मार सकता था तुमारी सदय जय हो झाल झाल अभिनन्दना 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 अबिनन दना कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो Teil कर दो कर दो लंकेश्वर रादेश्वर हे दशानन लंकेश्वर रादेश्वर हे दशानन लंकेश्वर हे दशानन प्रिशि पुलत्सके वन्षज विश्रवाती आत्रज लंकेश्वर रादेश्वर रादेश्वर हे दशानन लंकेश्वर रादेश्वर हे दशानन लंकेश्वर रादेश्वर हे दशानन लंकेश्वर हे दशानन लंकेश्वर हे दशानन तुम जैसो तप ठारी नहीं कोई भाक्त पोजारी जब म्रवम्हा की त्वारे हाया काट काट सिर्फ पोहु ही चलाया जब म्रवम्हा की त्वारे हाया काट काट सिर्फ पोहु ही चलाया काट सिर्फ पोह था जिस्वाद Кा जा एुम जब म्रवम्हा की तेस झाल झाल जब ब्रम्हा की द्वारी खॉया जब ब्रम्हा जी सो अमर्पद पायो नह केतत दिशी तुम्हरायश चंदर अमिनंदर सादर अमिनंदर देवन सोसंगा मुपचायो जब ब्रम्हा की दुवारी खॉया प्रुब आयो आजेश्वर लाजेश्वर हेदशानन एक दिन शिवह मनावन लागे शिवहिमन आवन लागे एक दिन शिवहिमन आवन लागे शिवहिमन आवन लागे दिन एला शुथावन लागे एला शुथावन लागे देख कभो मसकावन लागे इर पुथार पड़ावन लागे भार पड़ावन लागे धीर धीर नहीं धीर गवायो, शिवस्तोत्र रच शिवह सुनायो यताट वीग लज्जल प्रवाह पावितस्थले, गलेव लंब्य लंबितांभु जंग तुंग मालिकां दमड्ड मड्ड मड्ड मन्नि नाद्र वड्ड मल्वयं, चकारचंड तांडवं, तनोतु नह शिवह शिवं ओम्नमः शिवायो, ओम्नमः शिवायो जटाकटाह संब्रमब्रमनि लिम्प निल्धरि, निलोलवी चिवल्लरी विराजमान मूर्धनी धगधधधधगज्य अल्लालाट पट्ट पावके, किशोर चंद्र शेखरेर तिही प्रतिक्षणम्ममा ओम्नमः शिवायो, ओम्नमः शिवायो अखर्व सर्व मंग लाक लाक दंब मंजरि प्रसप्रवाह माधुरी व्रिजिंभणा मदुब्रतं स्मारांत कम्, पुरांत कम्, भवांत कम्, मखांत कम्, गजांत कांध, कांत कंत, मन्त कांत कंभ जे ओम्नमाः शिवाय, ओम्नमाः शिवाय धीर धीर नही धीर गवायो शिवस्तोत्रणची शिवही सुनायो शिवस्तोत्रणची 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 शिवही सुनायो फेदशानन, फेदशानन स्कत्रणची शिवस्तोत्रणची शिवस्तों कि अच्छार नंकेशर महराजारावण की दोहाई है लुछ पर अच्यार क्या गया है महाराज लुगेशर महराजारावण की दोहाई है क्या हुआ शुर्पंखा क्या हुआ जोहाँ अच्छार मंगल भावन अच्छार मंगल हारी रभ हो सुधा शरहथ अजिर भिहारी सीता राम चरीत अतिपावन मधुर सरस अरुकती मनभावन पुनि पुनि कितने हो सुने सुनाए कि अगी प्यास भुझत न भुझाए कि अगी प्यास भावन